Hi everyone, welcome to CIVILS DECODE. PT 365 environment का ये फोर्थ पार्ट है जिसमें हम थर्ड पार्ट की नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस करेंगे, जो है international treaty on plant genetic resources for food and agriculture. देखिए, नाम से ही क्लियर है कि प्लांट के जो जेनेटिक रिसोर्सेज होते हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए ट्रीटी है। प्लांट के जेनेटिक रिसोर्सेज क्या हो सकते हैं? जैसे हर एक प्लांट की अलग-अलग सीड्स वैरायटी होती है, उसके अलग-अलग जीन्स या प्रॉपर्टी होती हैं, उन सब की इंफॉर्मेशन को स्टोर करना ताकि फ्यूचर जनरेशन के लिए वो बेनिफिशियल हो सके। सो, दरअसल international treaty on plant genetic resources for food के under global symposium on farmers right नाम का एक कॉन्फ्रेंस हुआ था, जहां पे Delhi framework on farmer rights को अडॉप्ट किया गया। तो ये global symposium on farmer right क्या है? ये ऑर्गेनाइज किया गया एक फ्रेमवर्क था जो international treaty on plant genetic resources for food and agriculture organisation ने आयोजित किया था। ये treaty food and agriculture organisation के अंडर काम करती है। Plant genetic resources for food and agriculture क्या होते हैं? वो रॉ मटेरियल जिनसे हर एक तरीके की क्रॉप की वैरायटी बनती है, मतलब क्रॉप की वैरायटीज बनने वाला जो आधार है, बेस मटेरियल, उसी को बोलते हैं हम लोग जेनेटिक रिसोर्सेज, जिसमें सीड्स आता है, हर एक प्लांट का स्पेसिफिक जेनेटिक मटेरियल आता है। तो ये जो दिल्ली फ्रेमवर्क अडॉप्ट किया गया, इसमें क्या-क्या चीजें बोली गई कि एक फंक्शनल साइनर्जी बनाई जाएगी, अलग-अलग यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो इंस्ट्रूमेंट है वो आपस में इस तरीके से काम करेंगे मिलके ताकि फार्मर्स के राइट्स का प्रोटेक्शन हो सके। फार्मर के द्वारा जो सीड सिस्टम मैनेज किया जा रहा है, ट्रेडिशनल वेराइटीज जो मैनेज की जा रही है उनको सपोर्ट किया जाएगा। Farmer centric partnership opportunities buildup की जाएंगी। अब ये जो आपकी इंटरनेशनल ट्रीटी है प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज की, इसको सीड ट्रीटी भी कहते हैं। मेन पर्पस यही है कि इंटरनेशनल लेवल पे या वर्ल्ड लेवल पे अग्रीमेंट तैयार करना ताकि हम सीड्स की वैरायटी को प्रोटेक्ट कर सकें। ये एक लीगली बाइंडिंग अग्रीमेंट है जिसको 2001 में अडॉप्ट किया गया था, 2004 में ये इन्फोर्स हुआ। India is also a party. इसके अलावा प्लांट का जो जेनेटिक रिसोर्सेज है वो इस ट्रीटी के थ्रू अक्रॉस द बॉर्डर यानी कि अलग-अलग कंट्रीज में शेयर किया जा सकता है ताकि सबको बेनिफिट मिल सके। इंटरनेशनल लेवल पे स्वालबार्ड ग्लोबल सीड वॉलेट भी बनाया गया है। वॉलेट माने एक तरीके का तिजोरी बनाया, बनाया गया है जहां पे ग्लोबली जो सीड्स हैं, जो भी हमारे पास सीड्स के वैरायटी है, बीज वगैरह, उनको प्रिजर्व करके रखा जाता है। इस वॉल्ट को बनाए हुए 15 साल हो गए, फिफ्टींथ एनिवर्सरी 2023 में इसकी सेलिब्रेट हुई थी। इसको कंप्लीटली एस्टेब्लिश और कंप्लीटली जो फंडिंग है वो गवर्नमेंट ऑफ नॉर्वे के द्वारा दी जाती है, क्योंकि स्वालबार्ड नाम की जगह नॉर्वे के अंदर है। अब कुछ और इंटरनेशनल कन्वेंशन की बात करेंगे। सबसे पहली है वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन। नई रिसर्च के हिसाब से जितनी भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं जो कि हमारे पूरे अर्थ सरफेस का लेस देन 1% है, वहां पे बहुत सारा, बहुत सारा बायोडाइवर्सिटी जो है वो पाया जाता है, यानी कि मोर देन 20% ऑफ हमारे प्लेनेट की बायोडाइवर्सिटी हमारे यहाँ की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स पे पाई जाती है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो है वो, वो साइट्स होती हैं जिनको वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन 1972 के तहत रिकग्नाइज किया जाता है, क्योंकि उनका एक आउटस्टैंडिंग वैल्यू होता है। ये कल्चरल भी हो सकती है, नेचुरल भी और मिक्स्ड भी। 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंडिया में रिकग्नाइज की गई हैं, 34 कल्चरल है, 7 नेचुरल है, केवल एक ही है जो मिक्स है, जो है आपकी कंचनजंगा वाली, जो कि सिक्किम के अंदर है।
अगर प्रिंसिपल की बात करें तो इसमें ये देखा जाता है कि लोग कैसे नेचर के साथ या फिर फंडामेंटल कल्चर के साथ और प्रिजर्व करने के लिए कैसे इंटरेक्ट करते हैं। पार्टीज की बात करें तो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी जो है वो इसको प्रिजर्व करने में रोल प्ले करती है, इंडिया भी इसका मेंबर है। इसके स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव यही है, क्रेडिबिलिटी इंश्योर करना, साइट्स को लेकर कंजर्वेशन करना, उनमें कैपेसिटी बिल्डिंग करना, कम्युनिकेशन बिल्ड करना अक्रॉस द वर्ल्ड और कम्युनिटीज को ग्रो करना। तो नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो है इंडिया में वो यहाँ हाईलाइट की गई हैं। सबसे पहले है great Himalayan national park conservation area जो कि आपका हिमाचल प्रदेश के अंदर है। फिर नंदा देवी और valley of flowers national park आपका उत्तराखंड के अंदर है। कोयलेदो नेशनल पार्क आपका राजस्थान के अंदर है। वेस्टर्न घाट्स आपका पूरा कहाँ से, महाराष्ट्र से लेकर गुजरात के तट से लेकर पूरा केरला तक फैला हुआ है। सुंदरबन नेशनल पार्क आपका वेस्ट बंगाल में है। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी असम के अंदर है। काजीरंगा नेशनल पार्क भी आपका असम के अंदर है। तो ये कुछ नेचुरल साइट्स हैं, कल्चरल साइट्स आपको अलग से प्रिपेयर करनी है, ये स्टैटिक में ही आप, आप जोड़ के करेंगे, अदरवाइज इस पे एक सेपरेट वीडियो जो है वो आपको मिल जाएगा। अगली बात करेंगे ब्राज़विले समिट और summit of the three basins की। तो दरअसल ये समिट जो है ये ब्राज़विले में कंडक्ट हुआ। ये कैपिटल है किसका? कॉन्गो का। कॉन्गो नाम का कंट्री कहाँ पे है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर। आप मैप में देखेंगे वहां आपको मिल जाएगा। तो ब्राज़विले के अंदर ये जो समिट हुआ इसमें बात की गई कि हमारे वर्ल्ड में जो तीन इकोलॉजिकल लंग्स हैं उनको कैसे हम प्रिजर्व कर सकते हैं। इकोलॉजिकल लंग्स मतलब जो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। तो तीन बेसिन है ऐसे। सबसे पहले अमेज़न बेसिन के बारे में तो आपको पता ही होगा कि सबसे बड़ा लार्जेस्ट फॉरेस्ट एरिया है पूरे वर्ल्ड का और ये साउथ अमेरिका की नौ कंट्रीज में है। इसके अलावा कॉन्गो बेसिन भी लंग्स बोला जाता है क्योंकि ये बहुत सारे अफ्रीका कॉन्टिनेंट के कंट्रीज को कवर करता है, ऑक्सीजन सप्लाई करता है। फिर बोर्नियो में कॉन्ग साउथ ईस्ट एशिया के बेसिन में भी बहुत सारे पेड़ पौधे पाए जाते हैं। ये तीनों ग्लोबल इकोसिस्टम को हम कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ बात की गई, क्योंकि अगर हम तीनों की बात करें तो ये तीनों मिलकर अस्सी परसेंट हमारे वर्ल्ड के ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं और हमारे अर्थ की बायोडाइवर्सिटी के टू थर्ड हिस्से को कवर। नेक्स्ट बात करेंगे safety across Asia for global environment के बारे में, जिसको सेफ कहते हैं। ये यूनाइटेड नेशन के द्वारा निकाला गया प्रोग्राम है जिसमें United Nation office on drugs and crime ने कोऑर्डिनेट भी किया है। इसका मेन पर्पस है जो वाइल्ड लाइफ ट्रैफिकिंग होती है पूरे वर्ल्ड में और उसका जूनोटिक डिजीज से कैसे तालमेल है उसको स्टडी करना, ताकि फ्यूचर में पेंडेमिक को रोका जा सके। चाइना, थाईलैंड, वियतनाम, लाओस ये सब इनिशियल कंट्री हैं जिसमें सर्वे करेंगे। फिर बेलम डिक्लेरेशन की बात करें तो अमेजन कॉपरेशन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर कंट्रीज ने बेलम डिक्लेरेशन साइन किया। ये ब्राजीलियन सिटी बेलम के अंदर साइन हुआ है। एटीसीओ यानी कि अमेजन कॉपरेशन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन एक inter governmental social environmental block है जो अमेजन कॉपरेशन ट्रीटी पे काम करता है, जिसका मेन पर्पस यही है कि किस तरीके से हम अमेजन फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, डिफॉरेस्टेशन रोक सकते हैं। सो बेलम डिक्लेरेशन लोकल लोगों के पार्टिसिपेशन की बात करता है, इंडिजिनस लोगों के, ताकि वो डिसीजन मेकिंग में फॉरेस्ट कंजर्वेशन में हेल्प कर सकें। World organisation for animal health की बात की जाए तो इसका थर्टी थर्ड कॉन्फ्रेंस कंडक्ट किया गया, ये दिल्ली के अंदर हुआ। इसको कंडक्ट करवाया world organisation for animal health ने। कॉन्फ्रेंस का नाम था आपका thirty third conference on world animal health. ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है।
जो एनिमल हेल्थ के इंप्रूवमेंट के लिए काम करती है पूरे वर्ल्ड में। इसको 1924 में तब बनाया गया था जब रिंडरपेस्ट कैटल प्लेग फैला था। इसका हेडक्वार्टर पेरिस के अंदर है। एनिमल डिजीज के ऊपर स्टडी करना, हेल्थ के ऊपर स्टडी करना, ये सब ये करते हैं। इंडिया इसका मेंबर है। इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन की बात करें तो इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन ने अपनी सबसे पहली एक्सटिंक्शन अलर्ट को जारी किया है। इन्होंने ये कहा है कि वैक्यूटा पर्पोज नाम की जो वेल्स हैं वो आने वाले समय में एक्सटिंक्ट हो सकती हैं। दरअसल अभी ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये नॉर्दर्न गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में पाई जाती हैं। इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो international convention for the regulation of whaling को इंप्लीमेंट करती है। इसका मेन पर्पस है वेलिंग को या फिर वेल्स के कंजर्वेशन पे काम करना, उनकी डेवलपमेंट डेवलपमेंट के ऊपर काम करना। इंडिया भी इसका मेंबर है। बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की, वाइल्ड लाइफ एंड कंजर्वेशन, जिसमें सबसे पहले है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट एक्ट 2023। देखिए बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 को अमेंड करके ये एक्ट बनाया गया है। जो 2002 वाला एक्ट है वो इसलिए बनाया गया था ताकि इंडिया अपना United Nation convention on biological diversity का जो गोल है उसको इंप्लीमेंट कर सके। ये जो सीबीडी की कन्वेंशन है 1992 में आई थी, इसके तहत बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए तीन तरीके का मैकेनिज्म इंडिया में डेवलप किया गया है। नेशनल बायोडाइवर्सिटी की जो अथॉरिटी है वो नेशनल लेवल पे काम करती है, state biodiversity board state level पे, biodiversity management committee local body के लेवल पे बनाए गए हैं। मेन पर्पस यही है बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करना, उसके जो भी बेनिफिट आते हैं उसको आपस में अच्छे से शेयर करना, मॉनेटरी कॉम्पेंसेशन प्रोवाइड करना। अगर आप कहीं पे ट्राइब्स को हटा रहे हो उनके एरिया से तो उनको पैसा देना ताकि हटा भी रहे हो तो भी उनको मतलब बेनिफिट हो सके उस एरिया का, क्योंकि वो उससे बिलोंग करते थे। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो है बायोडाइवर्सिटी रीजन के, उनको हाईलाइट करना, उनको प्रिजर्व करना, ये इस एक्ट का पर्पस है। एक्ट का सिग्निफिकेंस क्या होगा, तो इससे वाइल्ड मेडिसिनल जो प्लांट है, जंगलों के अंदर जो पाए जाते हैं पेड़ पौधे जो हमें मेडिसिनल वैल्यू देते हैं, हम उनका अंधाधुंध तरीके से यूज ना करके उनको थोड़ा अच्छे तरीके से सेफ्टी से यूज करें, उनको कल्टिवेट भी करें। ऐसा ना हो कोई भी कंपनी आए उन मेडिसिनल प्लांट को तोड़ के उसका यूज करना शुरू कर दे। इसके अलावा रिसर्च वगैरह अगर करनी है बायोडाइवर्सिटी के एरिया में, पेटेंट अप्लाई करना है, तो ये सब इस बायोडाइवर्सिटी एक्ट के तहत किया जाएगा। इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन इससे इंकरेज होगा जो कि ट्रेडिशनल है, जंगलों से निकला हुआ है। बहुत सारा फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज के एनरिचमेंट के लिए इस एक्ट के तहत आ सकता है। अब 2002 के एक्ट को अमेंड किया गया तो नया वाला बिल क्या कहता है ये देखते हैं। देखिए सबसे पहले तो एक्सटेंशन ऑफ एग्जम्पशन, जो कि पहले एग्जम्पशन दी गई थी पहले वाले एक्ट में, उससे ज्यादा एग्जम्पशन अभी वाले में है। जैसे पहले वाले एक्ट में ये था कि अगर आप किसी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को जंगल में जाके एक्सेस करना चाहते हो तो आपको पहले अप्रूवल लेना पड़ता था, लेकिन अगर अब आप आयुष रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर हो, यानी कि आयुर्वेदा, यूनानी, योगा, सिद्धा ऐसा कुछ प्रैक्टिस कर रहे हो, उस कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, तो आपको पहले प्रायोरिटी का वो जो है अप्रूवल वो लेने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के लिए अप्रूवल की अगर बात करें तो पहले ये कहा गया था कि नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी को आपको पहले ही बताना होगा कि आप किसी आईपीआर के लिए अप्लाई कर रहे हो, अगर वो आईपीआर बायोलॉजिकल रिसोर्सेज से बिलोंग करता है जो कि आपने इंडिया से ऑब्टेन किया है। लेकिन अब क्या है कि आपको आईपीआर अप्लाई करने से पहले नहीं बताना है, जब आपको आईपीआर मिलने वाला होगा उससे पहले, अप्रूवल से पहले ग्रांटिंग से पहले आपको मतलब ये बताना होगा जाके एनबीए को, लेकिन अप्लाई करने से पहले बताने की जरूरत नहीं है। पर अगर आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया, आपको ग्रांट मिलने वाला है आईपीआर का, तो बताना होगा। बेनिफिट शेयरिंग की बात करें तो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज और जो उसकी एसोसिएटेड नॉलेज है उसके जो बेनिफिट है उनको लोकल कम्युनिटीज के साथ पहले शेयर करना था, लेकिन अब ये है कि जो कॉडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज है उसके जो यूजर्स रहेंगे उनके लिए आपको शेयरिंग करने की जरूरत नहीं है लोकल्स के साथ। कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज मतलब कि जो बिल्कुल स्टोर करके इनरिच कर, करने के लिए रखी गई है उसके लिए शेयरिंग करने की जरूरत नहीं है। ऑफेंसेस की बात करें तो पहले ये होता था कि अगर आप अप्रूवल लिए बिना ही बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को यूज करते तो पांच साल तक की सजा होती थी और फाइन भी होता था, लेकिन अब क्या है कि सजा नहीं होगी, एक लाख से पचास लाख रुपए तक का ये फाइन होगा। इसके अलावा अगर आप और ज्यादा कोई दिक्कत कर देते हो तो एक करोड़ रुपए तक की मैक्सिमम आपको फाइन होगी। NBA नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी जो है उसके रोल को भी एक्सपेंड किया गया है। पहले इसमें दस एक्स ऑफिशियल मेंबर और पांच नॉन ऑफिशियल मेंबर होते थे, लेकिन अब सोलह एक्स ऑफिशियल मेंबर है और फिर चार रिप्रेजेंटेटिव है एसएसबी के, चार नॉन ऑफिशियल मेंबर हैं और एक मेंबर सेक्रेटरी भी है। United Nation Convention on Biological Diversity को इंप्लीमेंट करने के लिए ही आपका ये बायोडाइवर्सिटी एक्ट बनाया गया था। तो ये कन्वेंशन जो है ये इंटरनेशनली एक लीगल बाइंडिंग ट्रीटी है जो उन्नीस सौ बानवे में बनाई गई थी। इसके तीन गोल थे। पहला गोल था बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कंजर्व करना, दूसरा था इसके कंपोनेंट को सस्टेनेबली यूज करना ताकि फ्यूचर जनरेशन के लिए भी वो प्रिजर्व हो सके। उसके बाद था जेनेटिक रिसोर्सेज जितने भी हैं उनको आपस में अच्छे से बांटना, यूज करने के बाद उसका बराबरी से इक्वल जस्टिफाइड शेयरिंग करना। ऐसा ना हो कि केवल बड़ी कंपनीज फायदा ले ले, लोकल्स जहां पे वो चीज उगी हुई है उनको कोई फायदा ना हो। मेंबरशिप इसकी इंडिया के पास भी है, एक सौ छियानवे इसकी पार्टीज हैं, इसके अग्रीमेंट भी बनाए गए हैं। इंडिया ने इसके तीनों प्रोटोकॉल जो है उनको साइन किया है और रेटिफाई भी किया है। इसका सबसे पहला प्रोटोकॉल है नगोया प्रोटोकॉल जो बेनिफिट शेयरिंग की बात करता है, कार्टाजीना प्रोटोकॉल जो बायोसेफ्टी की बात करता है, Nagoya Kuala Lumpur supplementary protocol on liability ये बात करता है कि अगर जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म को यूज किया जाता है तो उनको यूज करने के बाद क्या क्या लायबिलिटी रहेगी उस कंट्री की जिसने उनको यूज किया। बायोसेफ्टी वाला भी यही बात करता है कि जब भी आप किसी ऑर्गेनिज्म को मॉडिफाई करेंगे तो उसमें क्या क्या प्रिकॉशन आपको लेनी पड़ेगी। सीबीडी की जो गवर्निंग बॉडी है उसको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कहते हैं, इसके नीचे कन्वेंशन भी होती है। कुछ रिलेटेड न्यूज है इसकी, जैसे people biodiversity register, national campaign for updation and verification जो कि verification of people biodiversity register was launched by environment minister. देखिए इसके लिए कैंपेन लॉन्च किया गया है, ये गोवा के अंदर कैंपेन लॉन्च हुआ जिसमें क्या करना था, लोगों के द्वारा मतलब आसपास के एरिया का जो बायोडाइवर्सिटी है लोगों से उसकी जानकारी लेकर उसका एक रजिस्टर मेंटेन करना है। लोकली अवेलेबल बायो रिसोर्सेज का डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया जाएगा। इसके प्रोविजन के लिए बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट दो हज़ार दो को इंप्लीमेंट किया जाएगा। National biodiversity authority, state biodiversity board जो है वो गाइड गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे और लोकल लेवल पे बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी जो है वो टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी ताकि रजिस्टर प्रिपेयर हो सके। बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी में कौन कौन होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, छह पर्सन होते हैं लोकली जो लोकल बॉडी से नॉमिनेट होते हैं, जिसमें वन थर्ड वुमेन होती हैं, eighteen percent S C S T होते, होते हैं। बीएमसी का मेन पर्पस यही है जो कि आपका सीबीडी का है कि बेनिफिट शेयरिंग करना, अगर आप बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को यूज कर रहे हो उसका प्रोटेक्शन करना, लोकल लेवल पे फीस वगैरह अगर लगानी है कोई आपको बायोलॉजिकल रिसोर्सेज की यूटिलाइजेशन के लिए तो वो फीस वगैरह लगाना। अगली बात करेंगे wild life protection amendment act 2022 की। मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT ने इसके अंदर कुछ रूल्स जो हैं वो अभी एप्लीकेबल बनाए हैं, ये अमेंडमेंट किया गया है एक्ट के अंदर। रूल्स कौन कौन से निकाले हैं? Wild life disposal of wild animal article rule 2023, मतलब इसमें बताया गया है कि वाइल्ड एनिमल के जो आर्टिकल है, कभी ऐसा होता है ना किसी के घर में मतलब आपको बारह सिंगा का सर लटका हुआ मिलेगा, वो मतलब उनको मान, मारने के बाद वो आर्टिकल है उनके बचे हुए अवशेष हैं जिनको कई बार यूज किया जाता है ट्रॉफी के तौर पे। तो इसमें बताया गया है साफ साफ रूल में कि कैसे आप वाइल्ड एनिमल के आर्टिकल्स और ट्रॉफीज को डिस्पोज करेंगे और वो स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी मानी जाएगी। इसके अलावा डायरेक्टर वाइल्ड लाइफ प्रिजर्वेशन जो है या फिर चीफ लाइफ वार्डन जो है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के, वो इस प्रॉपर्टी के लिए ऑर्डर को जारी करेंगे। फिर इसके बाद अगला रूल है breeders of species licence rule, जिसमें अगर आप कोई स्पेसिफाई ब्रीडिंग स्पेसिफाई वैरायटी की जानवर की ब्रीडिंग करना चाहते हो, कैप्टिविटी में उसको रखना चाहते हो जू वगैरह में, तो उसके तहत आपको कहाँ से परमिशन लेनी है, उसकी लाइसेंसिंग का क्या रूल रहेगा, वो इस एक्ट में मेंशन किया गया है। एप्लीकेशन जो है लाइसेंस की वो 90 दिन के अंदर आपको चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन के पास पहुंचानी पड़ेगी और वहां से आपको उसका ग्रांट वगैरह मिल जाएगा। कुछ और प्रोविजन है इस नए एक्ट के, जैसे कि पहले वाला जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट था उसके अंदर छह शेड्यूल हुआ करते थे, लेकिन अब सिर्फ चार ही शेड्यूल है, बाकी वाले शेड्यूल को रिमूव कर दिया गया। जैसे एक शेड्यूल था वर्मिन स्पीशीज का, उसको अब हटा दिया गया, इसकी जगह एक नया शेड्यूल डाला गया जिसमें वो स्पीशीज जो कि साइट्स कन्वेंशन के अंदर एक्सटिंक्शन के लिए मेंशन किए गए हैं उनको हाईलाइट किया जाएगा। ये चार नए शेड्यूल आपको ध्यान रखने हैं। पहले शेड्यूल में उन एनिमल स्पीशीज की बात की गई है जिनको सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन है। सेकंड शेड्यूल उनकी बात करता है जिनको लेस लेवल ऑफ प्रोटेक्शन है। थर्ड शेड्यूल बात करता है प्रोटेक्टेड प्लांट स्पीशीज की, पेड़ पौधों की। चौथा शेड्यूल बात करता है कि साइट्स कन्वेंशन के तहत जो भी अपेंडिक्स है उनमें जिन जानवरों के प्रोटेक्शन की बात की गई है जो फ्यूचर में एक्सटिंक्ट हो सकते हैं उनको यहाँ पे लिस्ट किया जाएगा। वाइल्ड एनिमल तब आपके वाइल्ड एनिमल जो है उनको वर्मिन अगर डिक्लेयर कर दिया जाता है तो इसका मतलब होता है कि उनको आप हंट वगैरह कर सकते हो। तो वाइल्ड एनिमल को वर्मिन डिक्लेयर करने का जो नोटिफिकेशन होता है वो केवल सेंट्रल गवर्नमेंट ही निकाल सकती है, ये किसी पर्टिकुलर एरिया या पर्टिकुलर पीरियड के लिए ही निकाला जाता है। इसके अलावा नया चैप्टर जो है साइट्स के लिए वो नए वाले एक्ट में ऐड कर दिया गया, नई वाली लिस्टिंग में। उसके अलावा जो एलिफेंट का यूज होता है रिलीजियस पर्पज के लिए उसको परमिट कर दिया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट एक साइंटिफिक अथॉरिटी बनाएगी जिससे कुछ स्पीशीज को अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो उसका रेगुलेशन किया जाएगा। चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं कि वो हर एक राज्य में सेंचुरीज को मेंटेन करेंगे, मैनेज करेंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को। अगली बात करेंगे टाइगर कंजर्वेशन के बारे में। प्रोजेक्ट टाइगर को देखिए पचास साल पूरे हो गए हैं, तो इसके लिए प्राइम मिनिस्टर के द्वारा commemoration of fifty year of project tiger नाम का प्रोग्राम मैसूरू के अंदर इंप्लीमेंट किया गया। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस जो है ये भी इंडिया के द्वारा इस इवेंट में लॉन्च किया गया।
अब इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस है क्या? देखिए कैट नाम का प्रजाति है जिसमें आपका टाइगर आता है, स्नो आता, स्नो लेपर्ड आता है, लायन आता है, चीता आता है, जैगुआर आता है, प्यूमा आता है। ये सब आपके बिग कैट्स हैं, बड़े बड़े कैट्स, ठीक है, बड़ी बिल्लियां जिनको कह सकते हैं। इनको प्रोटेक्ट करने के लिए इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस जो है वो एक इंटरनेशनल ग्रुप के तौर पे बनाया गया है। 2019 में इंडिया ने इसको प्रपोज किया था, जिसका मेन पर्पस था बड़े बड़े कैट स्पीशीज की पोचिंग को रोकना, उनकी हंटिंग को रोकना और उनके इलीगल ट्रेड को रोकना। इसके तहत पांच साल का सपोर्ट दिया जाएगा और आठ सौ करोड़ रुपए का फंडिंग प्रोवाइड किया जाएगा बिग कैट्स के प्रोटेक्शन के लिए। प्रोजेक्ट टाइगर की अगर बात करें तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, उन्नीस सौ तिहत्तर में आई थी। इसमें नौ टाइगर रिजर्व हैं, डिफरेंट मतलब इनिशियली नौ टाइगर रिजर्व को अलग अलग राज्यों में स्थापित किया गया था और सेंटर के द्वारा टाइगर रेंज के स्टेट, स्टेट्स जो हैं जहां पे टाइगर्स पाए जाते हैं उनको असिस्टेंस भी दिया गया था ताकि टाइगर्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। इन सितु कंजर्वेशन मतलब वहीं पे टाइगर्स को उसी एरिया में रख के प्रोटेक्ट करना, एक्स सितु मतलब वहां से उठा के टाइगर को कहीं और ले जाके प्रोटेक्ट करना। इसकी इंप्लीमेंटिंग मिनिस्ट्री ENVIRONMENT मिनिस्ट्री है। इसमें हम लोग टाइगर की वायबल पॉपुलेशन को मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है। फंडिंग की बात की जाए तो सेंटर के द्वारा राज्यों को कुछ ना कुछ पैसा दिया जाता है, असिस्टेंस दी जाती है परसेंटेज के हिसाब से। नॉर्थ ईस्टर्न राज्यों को नब्बे प्रतिशत तक मदद जो है वो दी जाती है। सेंटर के द्वारा अभी हाल फिलहाल प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट को मर्ज करके एक नई डिवीजन बनाई गई है। डिवीजन का नाम है प्रोजेक्ट टाइगर एलिफेंट डिवीजन, जो मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT के तहत स्टैब्लिश की गई है, जिसका मेन पर्पस है प्रोजेक्ट एलिफेंट और टाइगर को एक साथ चलाते हुए उनको प्रोटेक्शन देना। प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर बहुत सारे नए प्रोग्राम चलाए गए, जैसे नए नए टाइगर रिजर्व सेटअप किए गए। अभी हमारे पास फिफ्टी फिफ्थ टाइगर रिजर्व है। कोर बफर स्ट्रेटजी बनाई गई। जो टाइगर रिजर्व का एरिया है उसके सबसे सेंटर में होगा कोर एरिया, जहां पे सिर्फ टाइगर रहेंगे, कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होगा। इसके आसपास में होगा बफर एरिया, जिसको फ्रिंज एरिया भी कहेंगे, यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज इन्वॉल्व हो सकती हैं। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन नाम की अथॉरिटी है जो नए नए टाइगर रिजर्व के कोर एरियाज के कंस्ट्रक्शन के लिए परमिशन देती है। इसके अलावा एम स्ट्राइप नाम का प्रोग्राम निकाला गया था, एप्लीकेशन निकाली गई थी, जिसके तहत टाइगर की स्ट्राइप्स को कैलकुलेट करके उनका असेसमेंट, उनकी नंबरिंग की जाती थी। फिर एक इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग निकाली गई थी टाइगर रिजर्व के लिए, जिसमें टाइगर रिजर्व कैसे काम कर रहे हैं, उनमें एफिशिएंसी कितनी है, उसके फ्रेमवर्क को मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन फ्रेमवर्क के तहत स्कोर दिया जाता था। स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स बनाई गई थी, जो कि टाइगर के खिलाफ जो हंटिंग होती है उसके लिए काम करती थी। ई बर्ड प्रोजेक्ट निकाला गया था, जिसमें यूएवी या फिर कह लीजिए ड्रोन्स को यूज किया जाता था टाइगर की सर्विलेंस और मॉनिटरिंग के लिए। इंडियन टाइगर या फिर रॉयल बंगाल टाइगर को पैंथेरा टाइग्रेस कहते हैं। ध्यान रखेंगे ये हमारा नेशनल एनिमल है। इसका अगर हैबिटेट पूछा जाए तो केवल इंडिया में नहीं बल्कि बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, चाइना सब जगह ये मिलता है। और इसकी डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो बड़े बड़े माउंटेन्स में, मैंग्रोव स्वैम्प में, ड्राई और मॉइस्ट फॉरेस्ट में, एवरग्रीन फॉरेस्ट में, हर जगह ये पाया जाता है। इकोलॉजिकली ये अम्ब्रेला स्पीशीज है, मतलब ज्योग्राफिकल स्पीशीज रेंज के हिसाब से अम्ब्रेला स्पीशीज वो होते हैं जो कि पूरे एरिया के जो स्पीशीज होते हैं उनसे सबसे ऊंची पोजीशन पे होते हैं। फिर कीस्टोन स्पीशीज वो होते हैं अगर उनको हटा दिया जाए तो पूरा इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है, तो ये दोनों ही हैं। इसके अलावा इको टूरिज्म रिलेटेड इंडस्ट्री है, लोग बहुत सारे टाइगर को देखने के लिए कॉर्बेट टाइगर रिजर्व, अलग अलग टाइगर रिजर्व में जाते हैं। कल्चरल और स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस भी है इनका। कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो ये सॉलिटरी होते हैं या फिर टेरिटोरियल, मतलब अकेले रहना ज्यादा पसंद करते हैं और टेरिटोरियल एनिमल होते हैं, अपना इन, इनका इलाका होता है जहाँ पे ये रहते हैं। दो या सात फीमेल जो है वो एक साथ मिलकर एक मेल के साथ रहती हैं। इनके ऊपर स्ट्राइप्स यानी कि धारियां होती हैं और हर किसी की अलग अलग धारियां होती है, जैसे ह्यूमन की फिंगरप्रिंट अलग है वैसे हर टाइगर की धारियों का जो स्ट्रक्चर है वो अलग है। इसके अलावा इनको कंजर्व करने के लिए T into two programme Saint Petersburg declaration भी लाई गई थी जो कि 2010 में आई थी, जिसको आगे अभी हम करेंगे। अगर बात की जाए इसके प्रोटेक्शन स्टेटस की तो आईयूसीएन में इसका स्टेटस है इंडेंजर्ड, साइट्स के अंडर इसको अपेंडिक्स वन में रखा गया है, डब्ल्यूपीए के अंदर ये शेड्यूल वन में है और 1972 के एक्ट के तहत अब ये शेड्यूल फोर में भी है। शेड्यूल फोर क्या था? साइट्स वाले स्पीशीज जो है वो इसमें आएंगे शेड्यूल फोर में। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की अगर बात की जाए तो इनके द्वारा स्टेटस ऑफ टाइगर नाम का रिपोर्ट जो है 2022 का वो जारी किया गया। इसके अलावा जो एमईई है टाइगर रिजर्व की, मतलब इफेक्टिवनेस कितना है टाइगर रिजर्व का, उसकी रिपोर्ट भी जारी की गई। ये फिफ्थ साइकिल की रिपोर्ट है। एनटीसी एक स्टेट्यूटरी बॉडी है जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत स्टैब्लिश की गई थी। अमेंड किया गया था इसको 2006 में इस बॉडी को सेटअप करने के लिए। इसको 2005 में लॉन्च किया गया। इसका मेन पर्पज क्या था कि टाइगर टास्क फोर्स जो है उसकी रिकमेंडेशन को फॉलो करना। इसमें एनवायरमेंट मिनिस्टर जो है वो चेयरपर्सन होते हैं और जो राज्य लेवल के एनवायरमेंट मिनिस्टर हैं वो वाइस चेयरपर्सन होते हैं। तीन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी होते हैं इसके अंदर। इसके अलावा सेक्रेटरी जो है एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के वो भी होते हैं। इसकी जो नोडल मिनिस्ट्री है वो एनवायरमेंट मिनिस्ट्री है। इसका मेन पर्पस क्या है? टाइगर प्रोजेक्ट जो है उसके तहत स्टैट्यूटरी अथॉरिटी स्टैब्लिश करना, प्रोजेक्ट टाइगर के तहत कोर एरिया स्टैब्लिश करना, पार्लियामेंट की निगरानी, पार्लियामेंट की जो इंस्ट्रक्शन है टाइगर्स के प्रोटेक्शन के रिलेटेड उनको फॉलो करना। इसके अलावा इनके नाम पे गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी दर्ज है क्योंकि इन्होंने 2019 में सर्वे किया था टाइगर्स का, जो कि सबसे बड़ा camera trap wild life survey था, कैमरा से कैप्चर किया हुआ सर्वे। एनटीसी की कुछ रिपोर्ट्स हैं। सबसे पहले status of tigers, co predators and prey in India report, जिसमें बताया गया कि अभी हाल फिलहाल पूरे विश्व में जितनी वाइल्ड टाइगर पॉपुलेशन पाई जाती है उसका 75% हिस्सा इंडिया के अंदर है। सबसे ज्यादा टाइगर पॉपुलेशन का इंक्रीज सेंट्रल इंडिया और शिवालिक हिल्स के पास देखने को मिला है। कौन सी टेक्निक से ये सर्वे करते हैं? सबसे पहले मैंने बोला जैसे पीछे दिखाया एम स्ट्राइप, स्ट्राइप यानी कि धारियां कैलकुलेट करना। फुल फॉर्म है monitoring system for tiger intensive protection and ecological status, जिसमें हम ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम और रिमोट सेंसिंग की टेक्निक को यूज कर, करके टाइगर्स को कैप्चर करते हैं, उनको लोकेट करते हैं। कैमरा ट्रैप बेस्ड कैप्चर क्या है? इसमें कैमरा को यूज करके टाइगर की डेंसिटी और पॉपुलेशन को कैलकुलेट किया जाता है। कैमरा टैपिंग जो है वो उस जगह पे पॉसिबल नहीं होती है जहां पे बहुत ज्यादा टाइट एरिया होता है, कैमरा अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाता चीजों को, तो वहां पे हम क्या करते हैं, कैट्स यानी कि टाइगर्स का dna वगैरह उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। अगर इनकी 2022 की रिपोर्ट देखी जाए तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट नंबर जो ऑफ टाइगर्स जो है वो मध्य प्रदेश के अंदर है, सेकंड कर्नाटका के अंदर है। सबसे ज्यादा रिजर्व जो है मतलब टाइगर रिजर्व जहां पे टाइगर पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है, तो हाईएस्ट टाइगर रिजर्व पॉपुलेशन आपकी जिम कॉर्बेट में है, सेकंड आपकी बंदीपुर कर्नाटका के अंदर है।
सबसे कम टाइगर का नंबर अगर पूछा जाए तो ध्यान रखेंगे नागालैंड और मिजोरम में बिल्कुल भी टाइगर नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और big cat numbers in the country अगर देखा जाए तो 2018 से 22 यानी कि पिछले चार सालों में ये चीज बढ़ी ही है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा वहां कुछ और रिजर्व हैं जहां पे टाइगर बिल्कुल भी नहीं है, जैसे कि आपका डंपा रिजर्व मिजोरम के अंदर, कामलांग आपका सेंचुरी अरुणाचल प्रदेश में, कवल तेलंगाना के अंदर, सतकोसिया टाइगर रिजर्व ओडिशा में और आपका सह्याद्री टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में। बाकी यहाँ जो टाइगर रिजर्व है नगरहोल कर्नाटका, बांधवगढ़ एमपी, दुधवा यूपी, इनका लोकेशन आपको ध्यान रखना है। अब बात करेंगे MEE of tiger reserve in India. जैसे इसकी फिफ्थ रिपोर्ट निकाली है एमईई की, तो एमईई दरअसल क्या है, 2006 से ही जितने भी टाइगर रिजर्व स्टैब्लिश किए गए हैं उनको असेस करने वाला एक प्रोग्राम है जिसका फुल फॉर्म है मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवेल्युएशन, जिसमें हम देखते हैं कितनी इफेक्टिवली आप लोग टाइगर रिजर्व को मेंटेन कर रहे हैं, वहां पे टाइगर्स को प्रोटेक्शन दे रहे हैं, जिसमें वहां का डिजाइन चेक किया जाता है, वहां की एडिक्वेसी, इनपुट और प्रोसेसिंग चेक की जाती है, डिलीवरी कैसी है, आउटकम क्या निकला, वहां पे सारा पैसा खर्च करने का वो देखा जाता है। इसको NTCA wild life institute of India के साथ मिलकर कंस्ट्रक्ट करता है, सॉरी कंडक्ट करता है। इसके अलावा international union for conservation of nature और natural resources wild commission world commission on protected area, ये दोनों जो है इनके द्वारा फ्रेमवर्क डिसाइड किया गया है जो इवैल्यूएशन में काम आता है। पांचवें साइकिल की अगर रिपोर्ट देखी जाए तो अभी 51 टाइगर रिजर्व हैं जिसको इवैल्यूएट किया गया और ये पाया गया कि सबसे best maintain tiger reserve India के अंदर कहाँ पे है, केरला के अंदर, जिसका नाम है पेरियार टाइगर रिजर्व। एमईई का जो अभी स्कोर है वो अठहत्तर प्रतिशत तक पहुंच चुका है, मतलब लगभग हमारे यहाँ के टाइगर रिजर्व को अच्छे से मेंटेन किया जा रहा है, कोई भी टाइगर रिजर्व यहाँ पे अब पुअर नहीं है। इसके अलावा कार्बन कैप्चर और क्लाइमेट चेंज का पैरामीटर भी देखा जाता है टाइगर रिजर्व के अंदर। अब कुछ और न्यूज इससे रिलेटेड, टाइगर कंजर्वेशन से रिलेटेड अगर देखनी हो तो धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व ये एनटीसी के द्वारा अब फाइनल अप्रूवल कंडीशन में है, मतलब इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया जाएगा। इसके अलावा वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो कि मध्य प्रदेश के अंदर है, इसको अप्रूव कर दिया गया है, जो कि नया टाइगर रिजर्व बना है। अगर टाइगर रिजर्व की बात की जाए तो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इनको नोटिफाई किया जाता है। सलाह कौन देता है, national tiger conservation authority. Wild life protection act उन्नीस सौ बहत्तर के तहत आपके टाइगर रिजर्व डिक्लेयर होते हैं। This is very very important point. इसके अलावा एनटीसीए जो है वो अप्रूवल देता है, इन प्रिंसिपल अप्रूवल कई बार सीधा सीधा मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT को भी दे देता है कि इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दो। जैसे कि कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है राजस्थान के अंदर, उसको टाइगर रिजर्व सीधा सीधा डिक्लेयर कर दिया गया था एनटीसीए के द्वारा रिकमेंडेशन देके ENVIRONMENT मिनिस्ट्री को। धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व की बात करें तो इसकी जो लोकेशन है वो दरअसल राजस्थान के अंदर है, मध्य प्रदेश के साथ इसका बॉर्डर शेयर होता है। यहाँ पे देखिए ये आपका राजस्थान है, यहाँ पे बगल में मध्य प्रदेश है। पांच टाइगर रिजर्व अब राजस्थान में हो जाएंगे, चार ऑलरेडी हैं, रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल और रामगढ़ विषधारी। चंबल नदी जो है वो इस धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व से गुजरती है। यहाँ पे ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट पाया जाता है, जहाँ पे पत्तियां झड़ती रहती है पतझड़ के टाइम पे। फौना की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे जानवर जैसे सांबर हो गया, wild boar, sloth bear, hyena, leopard भी पाया जाता है।
अगली बात करेंगे टाइगर ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट की, मतलब टाइगर को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसलोकेट करना। इंडिया का सबसे पहला जो इंटरस्टेट टाइगर ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट था वो फेल हो गया, मतलब एक राज्य से दूसरे राज्य में जहां लेके जा रहे थे हम लोग टाइगर्स को, वो चीज सफल नहीं हो पाई। ये प्रोजेक्ट 2018 में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा निकाला गया था, जिसके तहत एक मेल टाइगर महावीर नाम का टाइगर कान्हा टाइगर रिजर्व से और फीमेल टाइगर सुंदरी नाम की बांधवगढ़ मध्य प्रदेश से उठाकर सतकोसिया टाइगर रिजर्व उड़ीसा में भेजी गई थी। फेलियर इसलिए हो गया क्योंकि वहां पे उनको अच्छे से शिकार नहीं मिल पाए टाइगर्स को, इसके अलावा स्टाफ ने अच्छे से वहां पे डेवलपमेंट नहीं किया था उनके रहने के लिए और टाइगर ह्यूमन कंफ्लिक्ट वहां देखने को मिला। अब बात करेंगे IUCN integrated tiger habitat conservation programme के बारे में, या सिंपली इनका एक टाइगर प्रोग्राम है उसके बारे में। तो आईटीसीएचपी प्रोग्राम जो है ये दरअसल आईयूसीएन के द्वारा चलाया गया है। इसका चौथा फेज अब इंप्लीमेंट हो रहा है, जिसमें हम फोकस करेंगे क्लाउडेड लेपर्ड्स पे और स्नो पर्टिकुलर जो लेपर्ड चीते की वैरायटी होती है उसके ऊपर। इसको 2014 में लॉन्च किया गया था। ये एक फंडिंग मैकेनिज्म है जिसमें जर्मन फेडरल मिनिस्ट्री जो है वो पैसा देती है ताकि हम लोग टाइगर की रिकवरी कर सके। इसके अलावा बात करेंगे ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम के बारे में। देखिए ओवरऑल 60% टाइगर की पॉपुलेशन में वृद्धि देखने को मिली है ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम के तहत, मतलब पूरे विश्व में टाइगर की रिकवरी का ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। इसमें तेरह कंट्रीज इन्वॉल्व हैं, जिनका मेन पर्पस था 2022 तक टाइगर की संख्या को डबल करना। 2010 का मेन जो सेंट पीटर्सबर्ग डिक्लेरेशन था वहीं से आपका global tiger programme recovery programme निकाला गया था। 2010 में रशिया के अंदर सेंट पीटर्सबर्ग डिक्लेरेशन हुई थी, जिसमें यही तेरह कंट्रीज थे। इन्होंने बाद में बोला कि हम ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम जो है वो निकालेंगे। अब देखिए अब 2022 तक तो डेडलाइन खत्म हो गया, तो इसका सेकंड फेज निकाला गया है। सेकंड फेज इसका कब तक चलेगा? 2034 तक चलेगा। अगली बात करेंगे प्रोजेक्ट चीता की। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा चीता प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई है, जो कि चीता प्रोजेक्ट की टेक केयर करेगी। अगर चीता प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी की बात करें तो इसमें ग्यारह मेंबर हैं, जिसका मेन पर्पस है प्रोजेक्ट चीता के कंजर्वेशन और इंप्लीमेंटेशन को दो साल के लिए देखना, उसकी देखरेख करना। ये कमेटी जो है ये कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में जो चीताज लाए गए हैं, कहाँ से? नामीबिया नाम के देश से, उसकी टेक केयर के लिए बनाई गई है। नामीबिया कहाँ पे है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर आपका एक देश है। अब प्रोजेक्ट चीता की बात करें तो एटलीस्ट 50 चीता है जो हम सदर्न अफ्रीका से लेकर आएंगे। कहाँ पे? अगले पांच सालों में हमारे यहाँ के अलग अलग नेशनल पार्क्स में। इसको इंप्लीमेंट करेगा national tiger conservation authority. Project tiger का जो पैसा है वही इसमें यूज किया जाएगा। प्रोजेक्ट टाइगर में जो पैसा आता है, इसके अलावा कॉम्पा नाम के फंड में, कॉम्पेंसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड मैनेजमेंट में जो पैसा आता है उसको भी यहाँ यूज करेंगे। दरअसल कोई भी इंडस्ट्री अगर मतलब किसी जंगल को काटती है तो उस जंगल को काटने का उनको पैसा देना पड़ता है जो कैंपा के अंदर जाता है। अब बात करें तो इसमें अफ्रीकन चीता को इंडिया में इंट्रोड्यूस करेंगे। चीता 1952 में इंडिया से एक्सटिंक्ट हो गया था, खत्म हो गया था, और ये इकलौता सबसे बड़ा वाइल्ड मैमेलियन स्पीशीज है जो कि हमारे आजादी के बाद से एक्सटिंक्ट हो गया था। अगर बात करें कि कैसे हम लेके आएंगे यहाँ पे अफ्रीका से चीतों को, तो ये शॉर्ट टर्म सक्सेस के क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए कुछ चीजों को, कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए किया जाएगा। जिसे देखा जाएगा कि 50% सर्वाइवल होना चाहिए उन चीतास का यहाँ पे, उनके लिए होम रेंजेस बनाए जाएंगे, उनके बच्चे देने के लिए कूनो के एरिया में अलग से बच्चा देने वाला, मतलब बर्थ कब के बच्चों के लिए टेक केयर के लिए अलग से आप बोल दीजिए गुफाएं बनाई जाएंगी। लोकल कम्युनिटीज जो हैं उनको भी इसमें रिवेन्यू दिया जाएगा अगर वो उसका प्रोटेक्शन करते हैं, यानी कि चीतों के साथ जाके भिड़ते नहीं है, कंफ्लिक्ट नहीं करते हैं। इसके अलावा रिस्टोरेटिव इन्वेस्टमेंट किया जाएगा कुछ और सेलेक्टेड एरियाज में। मध्य प्रदेश के नौरे मध्य प्रदेश के नौरादेही और गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में भी चीतास को लाया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो cheetah breeding and conservation centre लाएगी। कहाँ पे? बनी ग्रासलैंड के अंदर। बनी ग्रासलैंड कहाँ है? गुजरात के अंदर। This is very important, ठीक है। इसके अलावा ट्वेंटी चीतास जो है उनको ट्रांसलोकेट किया गया था नामीबिया से और साउथ अफ्रीका से। कहाँ लाया गया था? कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के अंदर। अभी प्रेजेंट में इनमें से उन्नीस चीता इंडिया के अंदर है। अफ्रीकन चीता की बात करें तो साइट्स के अपेंडिक्स वन में ये आता है। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? अफ्रीकन चीता वल्नरेबल है, एशियाटिक चीता हमारा क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। दोनों ही फ्लैगशिप स्पीशीज हैं, मतलब दोनों ही स्पीशीज एक सिंबल के तौर पे, पूरी इकोसिस्टम के सिंबल के तौर पे काम करते हैं। इनको अम्ब्रेला स्पीशीज भी कहते हैं। ये वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट लैंड मैमल है, सबसे तेजी से दौड़ने वाला लैंड का मैमल है और ये दिन में हंट करते हैं, दिन में शिकार करते हैं। जैसे बाकी बड़े कैट होते हैं ना, लॉयंस, टाइगर, ये उनकी तरह दहाड़ते नहीं है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा अगर डिफरेंस की बात करें तो अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता का डिफरेंस क्या है, यहाँ देखिए आईयूसीएन स्टेटस अफ्रीकन चीता का वल्नरेबल है, एशियाटिक चीता का क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। इसके अलावा कैट्स में ये अपेंडिक्स वन में आते हैं दोनों। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो अफ्रीका के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन है अफ्रीकन चीता का, लेकिन एशियाटिक चीता पूरे एशिया में नहीं है, केवल ईरान के अंदर ही पाए जाते हैं। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो अफ्रीकन चीता थोड़े बड़े होते हैं, थोड़े मोटे और हेल्दी होते हैं। फूड इनटेक की बात करें तो अफ्रीकन चीता काफी डाइवर्स वेरायटी ऑफ खाना खाते हैं क्योंकि अफ्रीका के खुले एरिया में घूमते फिरते रहते हैं, लेकिन एशियाटिक चीता लिमिटेड रिसोर्सेज या लिमिटेड खाने पे ही निर्भर रहते हैं। जेस्टेशन पीरियड की बात करें तो तिरानवे दिन का होता है, मतलब प्रेगनेंसी से लेकर डिलीवरी तक का, जब जब बच्चा कंसीव किया तब से लेकर डिलीवरी तक का इनका पीरियड 93 डेज का है। इसमें ये सोशल ग्रुप में रहते हैं, या तो फीमेल्स अपने बच्चों के साथ रहती हैं या फिर सारे मेल्स एक साथ रहते हैं या फिर कोई मेल अकेला ही रहता है। इसमें फीमेल होती हैं जो शिकार के लिए जाती हैं अपने आसपास के होम रेंजेस में। इसके अलावा लार्ज कार्निवर में अगर देखा जाए तो ह्यूमंस के साथ इनका कंफ्लिक्ट काफी ज्यादा देखने को मिलता है, लेकिन टाइगर के कंपेरिजन में कम है, ये चीज आपको ध्यान। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रोजेक्ट एलिफेंट के बारे में। प्रेसिडेंट के द्वारा गज उत्सव काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व में जो सेलिब्रेट किया गया असम के अंदर, उसमें पार्टिसिपेट किया गया। प्रोजेक्ट एलिफेंट को तीस साल हो चुके हैं। यहाँ देखिए काजीरंगा नेशनल पार्क असम के अंदर है। इसके अलावा असम में और भी बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, जैसे Manas national park, Orang national park, Nameri national park, फिर काजीरंगा, फिर डिब्रू साइखोवा। इन सब का ईस्ट टू वेस्ट का जो डायरेक्शन है या फिर वेस्ट टू ईस्ट, उसको याद रखिएगा। UPSC can ask the question. Kaziranga national park की अगर बात करें तो ये आपका ईस्टर्न हिमालय में एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के तौर पे गोलाघाट और नगांव डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम में लोकेटेड है। ब्रह्मपुत्रा नदी इसके नॉर्थ से गुजरती है और इसके अलावा कार्बी आंगलोंग हिल जो है वो इसके साउथ में है। ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। यहाँ से बहुत सारी और नदियां गुजरती है ब्रह्मपुत्रा के अलावा, जैसे दिफ्लू हो गया, मोरा धनसिरी होगी। यहाँ पे मॉइस्ट ब्रॉड लीफ, चौड़ी पत्ती वाले फॉरेस्ट पाए जाते हैं। Great Indian rhino, leopard, elephant सब यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुंभी, Indian Indian gooseberry, cotton tree, ये सारे पेड़ पौधे पाए जाते हैं। प्रोजेक्ट एलिफेंट नाइनटीन में मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT के द्वारा चलाई गई एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम थी जिसमें एलिफेंट को कंजर्व करने के लिए हर एक राज्य में फाइनेंशियल और टेक्निकल सपोर्ट दिया जाता था। प्रेजेंटली ये 22 राज्यों में और यूटी में चल रहा है, हर एक राज्य यूटी में नहीं चल रहा है, जबकि प्रोजेक्ट टाइगर लगभग सब जगह पे चल रहा है। अगर स्टीयरिंग कमेटी की बात की जाए तो इसमें बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट के और नॉन गवर्नमेंट के हैं। एलिफेंट रिजर्व्स की अगर इंडिया में बात की जाए तो एलिफेंट रिजर्व जो है वो एलिफेंट के मूवमेंट्स को कंट्रोल करने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए बनाए गए हैं। 33 एलिफेंट रिजर्व है हमारे पास। सबसे ज्यादा number of elephant reserve Tamil Nadu और असम के अंदर है, दोनों में पांच पांच है। उसके बाद केरला और उड़ीसा आएगा। Elephant corridor is different from the reserve. Elephant corridor का मतलब होता है हाथियों के मूवमेंट के लिए जंगल में ही एक कॉरिडोर के तौर पे बना देना ताकि उनको सड़कों से क्रॉस करने की जरूरत ना पड़े। तो वेस्ट बंगाल में सबसे highest number of elephant corridor है। अगर ट्रांस नेशनल कॉरिडोर की बात की जाए तो दो देशों के बीच में इंडिया और नेपाल है जिनके पास छह ट्रांस नेशनल कॉरिडोर है एलिफेंट के मूवमेंट के लिए। इंडियन एलिफेंट की बात की जाए तो ये हाईली इंटेलिजेंट एनिमल माने जाते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड ऑफ कम्युनिकेशन होता है, फैमिली में भी काफी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है इनका। इनकी जो लीड होती है फैमिली में वो ओल्डेस्ट फीमेल होती है जिनको मैट्रियार्क कहते हैं। सबसे लॉन्गेस्ट जेस्टेशन पीरियड होता है सभी मैमल्स में से इनका, 18 से 22 महीने बाद बच्चा पैदा होता है। एशियन एलिफेंट कम सोशल होते हैं अपनी फीमेल्स के कंपैरिजन में। अगर देखा जाए तो ये मेटिंग की कैटेगरी में ही 30 साल की उम्र के आसपास आप कह सकते हैं मेटिंग करते हैं। कुमकी एलिफेंट की बात की जाए तो ये टर्म इंडिया में यूज की जाती है कैप्टिव एशियन एलिफेंट्स के लिए, जिनको कैप्टिविटी में रखा जाता है और इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है जो कि आपको सर्कस वगैरह में देखने को मिलते हैं। हैबिटेट इनका सेंट्रल और सदर्न घाट में, नॉर्दर्न ईस्ट इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया में पाया जाता है। इंडिया में लगभग 60% से ज्यादा आपको वाइल्ड एशियन एलिफेंट देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा highest number of elephant Karnataka में है, सेकंड आपका असम है, देन आपका केरला। थ्रेट की बात की जाए तो सबसे ज्यादा जो थ्रेट है वो ह्यूमन और एलिफेंट के कंफ्लिक्ट का है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगह जहाँ पे जंगल हुआ करता था वहां पर ह्यूमन ने अब कब्जा कर लिया तो इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है। इनको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ और चीजें चलाई गई हैं, जैसे कि एक artificial intelligence based sensor system है जिसका नाम है गजराज, जिसमें एलिफेंट की जो डेथ होती है रेल एक्सीडेंट के कारण वो रोकी जा सकती है। इसके अलावा हर 5 साल में इनका सेंसस कंडक्ट किया जाता है और नेटिव स्पीशीज जो है ट्रीज के जिनको ये खाते हैं, जैसे कि जामुन हो गया, बेर हो गया, ये सब अर्जुन का पेड़, इन सबको असम में उगाया गया है। एशियन एलिफेंट अफ्रीकन एलिफेंट से थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट होता है। आईयूसीएन में एशियन एलिफेंट का स्टेटस इंडेंजर्ड है, साइट्स में अपेंडिक्स 1 में है, डब्ल्यूपीए में ये शेड्यूल 1 और 4 में आता है। इसके अलावा डिफरेंस देखा जाए तो एशियन एलिफेंट और अफ्रीकन एलिफेंट, अफ्रीकन चीता और एशियन चीता जैसा ही डिफरेंस है कि अफ्रीकन एलिफेंट जो है वो थोड़े से ज्यादा आपको डॉम शेप के नजर आएंगे या कह लीजिए थोड़े ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, बड़े होते हैं, वेट इनका ज्यादा होता है एशियन के कंपेरिजन में। इनके कान बहुत बड़े बड़े होते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं। इनकी स्किन में ज्यादा धारियां आपको देखने को मिलती हैं और मेल और फीमेल दोनों अफ्रीकन एलिफेंट में टस्क आपको देखने को मिलेगी, लेकिन टस्क जो है वो एशियन एलिफेंट में कई बार फीमेल्स में नहीं होती है। अब बात करेंगे state of the rhino report 2023 की। इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन के द्वारा ये रिपोर्ट निकाली गई है। राइनो की डिफरेंट वेराइटीज यहाँ नजर आ रही होंगी आपको, इनका आईयूसीएन स्टेटस भी दिया गया है। व्हाइट राइनो नियर थ्रेटेंड है। ग्रेटर वन हॉर्न राइनो जो असम के इलाके में सबसे ज्यादा पाया जाता है, ये वल्नरेबल है। Black rhino critically endangered, Java rhino critically endangered, Sumatra में पाया जाने वाला rhino critically endangered. International rhino foundation एक इंटरनेशनल लेवल की 1991 में एस्टेब्लिश की गई ऑर्गेनाइजेशन है। इसको इंटरनेशनल ब्लैक राइनो फाउंडेशन भी कहा जाता है। इसका मेन पर्पस है राइनो के जितने पांच लिविंग स्पीशीज हैं उनको कंजर्व करना। ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, इसको इंडियन राइनो भी कहते हैं। इसकी पॉपुलेशन इंडिया और नेपाल दोनों में पाई जाती है और ग्रो हो रही है। ब्लैक राइनो की अगर बात की जाए तो इनकी भी पॉपुलेशन बढ़ रही है, लेकिन व्हाइट राइनो, सुमात्रा राइनो, इनकी पॉपुलेशन जो है वो डिक्रीज हो रही है। राइनो की बात की जाए तो तीन राइनो आपके एशिया में मिलते हैं, दो अफ्रीका में। अफ्रीका में मिलता है व्हाइट राइनो और ब्लैक राइनो। इसके अलावा great, greater one horn rhino India में पर्टिकुलरली मिलता है और नेपाल में भी पाया जाता है। ये कंपेरेटिवली पुअर विजन के होते हैं, साफ साफ इनको दिखाई नहीं देता, ज्यादातर ये सूंघ के ही चीजों को आइडेंटिफाई करते हैं। इनके जो सींग होते हैं उनसे कैरेटिन बनता है। कैरेटिन अगर आपको पता हो तो एक ऐसा प्रोटीन है जो हमारे बालों और नाखूनों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है, तो इनका बहुत ज्यादा इलीगल ट्रेड भी किया जाता है इनके जो सींग होते हैं उनका। एशियन राइनो काफी अच्छे स्विमर होते हैं, नदियों में तैर सकते हैं। अगर बात की जाए तो सबसे बड़ा लार्जेस्ट ऑफ राइनो स्पीशीज कौन सा है? इंडियन राइनो, जिसको ग्रेटर वन हॉर्न राइनो भी कहा जाता है। इसमें जो मेल राइनो होते हैं वो काफी वायलेंट होते हैं। फीमेल्स जो है वो दरअसल एक साथ झुंड में रहती हैं, लेकिन मेल हमेशा अकेले रहते हैं। ये बहुत तेजी से भाग सकते हैं। अगर थ्रेट की बात की जाए तो इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है, मेडिकल पर्पस के लिए इनको पोचिंग हंटिंग की जाती है। इनका जो हैबिटेट है, घर है, वो ग्रासलैंड के एरिया में, रिवराइन फॉरेस्ट के एरिया में पाया जाता है। नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, इंडिया में ये मिलते हैं। इंडिया में ये उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल और असम में मिलते हैं। और असम में पूरी दुनिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन इनकी पाई जाती है, लगभग इकहत्तर प्रतिशत ये आपको काजीरंगा नेशनल पार्क में देखने को मिलेंगे। इनके कंजर्वेशन के लिए नेशनल राइनो कंजर्वेशन स्ट्रेटेजी 2019 में निकाली गई थी। इसके अलावा न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन निकाला गया था इसके लिए। इंडियन राइनो विजन 2020 निकाला गया था, जो असम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का world wild life fund for India का मिलकर निकाला गया प्रोग्राम था इनके कंजर्वेशन के लिए। इसके अलावा इंडियन राइनो प्रोटेक्शन स्टेटस की अगर बात की जाए तो ये वल्नरेबल है। साइट्स के अपेंडिक्स ये वन में आते हैं। World wild life protection act के केवल शेड्यूल वन में आते हैं, शेड्यूल फोर में नहीं आते हैं। और ये 22 स्पीशीज का हिस्सा है। दरअसल स्पीशीज रिकवरी प्रोग्राम के तहत 22 स्पीशीज को कंजर्व करने के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया है जिसमें ये भी आते हैं, आपके इंडियन राइनो भी आते हैं। इसके अलावा बात करेंगे ban on drugs harmful for vultures. देखिए वल्चर्स यानी कि गिद्ध, इनकी बहुत ज्यादा डेथ होती है जब हम कुछ ऐसा केमिकल यूज करते हैं जो इनके लिए नुकसानदायक होता है। देखिए वल्चर्स दरअसल क्या करते हैं, जैसे कि काउज, कैटल्स, इन सब की बॉडीज पे फीड करते हैं, इनको खाते हैं। तो किसी कैटल ने अगर वो ड्रग कंज्यूम किया हो जो वल्चर्स के लिए हानिकारक होगा तो उसकी वजह से वल्चर्स की डेथ हो जाती है। तो ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड के द्वारा दो नए ऐसे ड्रग निकाले गए हैं जिनको कि बैन कर दिया गया जो कि वल्चर्स के लिए हार्मफुल है। तो इन्होंने बोला है कि ड्रग कैट्रोप्रोफिन और एक्लोफेनेक ये दोनों ही लाइव स्टॉक यानी कि कैटल्स के अंदर यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि बाद में जब वल्चर्स इनको खाएंगे तो उनकी डेथ हो जाएगी।
अगर बात की जाए ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड की, तो ये central drug standard control organisation का पार्ट है और ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर आती है। ड्रग बैन की बात करें तो क्रेटोफिन, एक्लोफेनेक, डिक्लोफेनेक और नाइमसोलाइड, ये ऐसे ड्रग हैं जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं, आपकी बॉडी की या फिर जानवरों की बॉडी की सूजन को कम करते हैं, पर ये टॉक्सिक होते हैं वल्चर्स के लिए। डिक्लोफेनेक को ऑलरेडी इंडिया में बैन कर दिया गया है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे ड्रग जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी हैं और स्टेरॉइड भी नहीं है उनके अंदर, तो उनको जब वल्चर्स खाते हैं तो उनका नेक ड्रॉप हो जाता है या आप कह लीजिए उनकी किडनीज भी डैमेज हो जाती हैं। नौ स्पीशीज हैं वल्चर के जो इंडिया में पाए जाते हैं। White back vulture, slender billed vulture, long billed, ये सब आपके डिक्रीज हो रहे हैं, इनका पॉपुलेशन जो है वो कम होता जा रहा है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, हर एक वल्चर की स्पीशीज के साथ उसका स्टेटस बताया गया है। तो सबसे पहले क्रिटिकली इंडेंजर्ड में अगर आप देखें तो व्हाइट रम्प, जिनको जिप्स, जिप्स बेंगलेनिस कहा जाता है, इनका ये साइंटिफिक नेम है, ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। फिर स्लेंडर बिल्ड हो गया, फिर इंडियन वल्चर हो गया, रेड हेडेड वल्चर हो गया, ये सब है क्रिटिकली इंडेंजर्ड। उसके बाद बाकी अगर नियर थ्रेटन देखे जाए तो आपका beard vulture, cinereous vulture, griffon vulture, ये सब और साथ में हिमालयन ग्रिफन, ये है आपके नियर थ्रेटन। उसके बाद इजिप्शियन वल्चर जो है ये आपका इंडेंजर्ड है, ये आपको स्टेटस ध्यान रखना है। अगली बात करेंगे फंगा की, यानी कि आपकी जो फंगी होती है जो कि जंगलों में या फिर मतलब ऐसे गीले गीले एरिया में उगती है, उनको रिकॉग्नाइज और कंजर्व कैसे किया जा सकता है। फंगी फाउंडेशन ने यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी के साथ लोगों को मिलकर ये कहा है कि फंगा नाम का जो वर्ड है तब आपको यूज करना है जब आप कहीं पे फ्लोरा और फौना को कंबाइनली बता रहे हैं। फ्लोरा क्या होता है? फूल, पेड़, पत्ती। फौना क्या होता है? जानवर। तो फ्लोरा और फौना जब कंबाइनली आप कहीं यूज कर रहे हैं तो आप यूज करेंगे वर्ड फंगा। तो फंगा और फंगी इस वर्ड के बारे में अगर बात की जाए तो ये डाइवर्सिटी ऑफ फंगी है। किसी भी एक जगह पे जितने फंगी पाए जाते हैं उनकी कितनी डाइवर्सिटी है उसी को हम बोलेंगे फंगा। ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं और कई बार ये मल्टी सेल डबल काफी ज्यादा नंबर ऑफ सेल्स में भी पाए जाते हैं। इनका डिस्ट्रीब्यूशन ट्रॉपिकल, टेम्परेट और आर्कटिक के इलाकों में भी पाया जाता है। ये एक्वेटिक इकोसिस्टम में भी सर्वाइव करते हैं, पानी वाले एरिया में भी और जमीन पे भी। इसके अलावा लॉस ऑफ हैबिटेट सबसे मेजर रीजन है जिसके कारण ये खत्म हो रहे हैं। क्लाइमेट चेंज और पॉल्यूशन में इनको इंपैक्ट करता है। अगर इनकी सिग्निफिकेंस की बात की जाए तो ये मेडिसिन में यूज होते हैं, कार्बन रिजर्वायर के तौर पे काम करते हैं, डिकम्पोजिशन में मदद करते हैं। अब देखिए फ्लोरा, फौना और फंगा, ये तीन टर्म अब आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि fungi is the new term which is being introduced. देखिए फ्लोरा क्या होता है? पेड़ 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 पौधे वगैरह। फौना होता है आपका एनिमल्स, यहाँ पे यही लिखा है ये कौन से किंगडम से आते हैं। और फंगा आपका फंगी किंगडम से आएगा। एग्जांपल्स की बात करें तो फ्लोरा में एल्गा आएगा, फ्लावर्स आएंगे, ट्रीज आएगा। फौना के अंदर इंसेक्ट, रेप्टाइल, मैमल। और फंगा, फंगा में आपका मशरूम आएगा, मोल्ड आएगा, यीस्ट आएगा। यीस्ट तो हम यूज भी करते हैं ना ब्रेड वगैरह बनाने के लिए घर के अंदर। मोबिलिटी की बात करें तो फ्लोरा आपका इमोबाइल होता है, पेड़ पौधे हिल नहीं सकते और फंगा भी आपका हिल नहीं सकता, लेकिन जानवर तो मूव कर सकते हैं। Fauna is capable of movement. Reproduction की बात करें तो फ्लोरा आपका सीड्स के थ्रू और वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के थ्रू रिप्रोडक्शन करता है। फंगा जो है ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, लेकिन फौना में दोनों तरीके का सेक्सुअल और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। इकोसिस्टम में बात करें तो पेड़ पौधे जो है वो प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं क्योंकि वो फूड को प्रोड्यूस करते हैं। फौना जो है वो उनको कंज्यूम करते हैं या फिर वो शिकार करते हैं या फिर प्रीडेटर होते हैं। फंगा जो है ये डीकम्पोजर होते हैं, जो भी चीजें गली सड़ी होती है उनको डीकम्पोज करने में मदद करते हैं।
अब बात करेंगे export policy of red sandalwood. देखिए directorate general of foreign trade जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर आते हैं, इन्होंने रेड सैंडल्स वुड जो होती हैं, रेड सैंडल की जो लकड़ियां जो पुष्पा मूवी में यूज की गई हैं, उनके एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग एक नई पॉलिसी निकाली है और ये कहा है कि अगर किसी प्राइवेटली कल्टीवेबल लैंड से, मतलब किसी प्राइवेट लैंड पे रेड सैंडर को उगाया गया है तो आप उसको एक्सपोर्ट कर सकते हो। ये अमेंडमेंट का डायरेक्शन जो है ये foreign trade development regulation act 1992 के तहत तहत निकाला गया है। फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के अंतर्गत ये बोला गया है कि जो इंपोर्ट है रेड सैंडर का वो हमें नहीं करना है, वो प्रोहिबिटेड है। अगर आप इंडिया से एक्सपोर्ट करना चाहते हैं रेड सैंडलवुड को तो रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ है, कुछ रेगुलेशन फॉलो करनी पड़ती है। Directorate general of foreign trade के द्वारा 2019 में बोला गया था कि जो एक्सपोर्ट किया जाएगा रेड सैंडर का उसके लिए परमिशन लेना पड़ेगा और ये तभी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं जब कंप्लीटली आपका पर्सनल लैंड है, प्राइवेट लैंड है, वहां आपने रेड सैंडर उगाया है, इंक्लूडिंग द पत्ता लैंड। लेकिन अब क्या है, आप प्राइवेट लैंड अगर कंप्लीटली आपका नहीं भी है तब भी आप इसका एक्सपोर्ट कर सकते हैं। हाल फिलहाल के अमेंडमेंट में बोला गया कि एनुअल एक्सपोर्ट का एक कोटा रहेगा, उस कोटे की लिमिट के तहत ही आप उतना जो रेड सैंडर है उसको एक्सपोर्ट कर पाएंगे। इसके अलावा जीरो एक्सपोर्ट कोटा है wild variety of red sanders के लिए, उसके लिए कोई कोटा की लिमिट नहीं लगी हुई, ठीक है। अबाउट रेड सैंडर्स अगर देखा जाए तो रेड सैंडर एक तरीके की लकड़ी होती है, इसका आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 4 में आती है, मतलब साइट्स की कन्वेंशन में भी इसको रिकॉग्नाइज किया गया है। साइट्स की ये अपेंडिक्स 2 में आती है, साइट्स की कन्वेंशन पे you will get the separate video, ठीक है। हैबिटेट की बात करें तो ये इंडिया के ईस्टर्न घाट में पाई जाती है और ये बहुत रिस्ट्रिक्टेड सा एरिया यहाँ पे मिलते हैं। अगर आपने पुष्पा मूवी देखी होगी तो वहां पे शीशालाम नाम की हिल पहाड़ियां थी जहां पे वो रेड जो सैंडर था उसको इलीगली एक्सपोर्ट करते थे। तो दरअसल ये आंध्र प्रदेश के फॉरेस्ट ट्रैक में मिलती हैं। अगर कैरेक्टरिस्टिक की बात की जाए तो 25 से 40 साल इनकी उम्र होती है, बहुत ही कम स्पीड में ग्रो करने वाले ये ट्री का एक स्पीशीज है। ड्राउट यानी कि सूखे को रेजिस्ट करता है। इसके अलावा इसको अमलुक, सौंदर wood, red sandal, red sandal wood, red सौंदर, यारा चंदनम, रक्त चंदनम, लाल चंदन, रगत चंदन, रुक्तो चंदन, उन्नम, ये सब कहा जाता है। ये नाम आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा इनकी डिमांड एशिया में, पर्टिकुलरली चाइना में बहुत है, क्योंकि चाइना के लोग इसको मेडिसिन में और थेरेपीज में यूज करते हैं। इसके अलावा कॉस्मेटिक में, फर्नीचर बनाने में भी जापान वगैरह में इसका यूज होता है। अब बात करेंगे साइट्स की। देखिए साइट्स की सेवेंटी सेवंथ मीटिंग हुई थी जिसमें उन्होंने रेड सैंडर को रिव्यू ऑफ सिग्निफिकेंट ट्रेड की लिस्ट से निकाल दिया। अब ये क्या है, रिव्यू ऑफ सिग्निफिकेंट ट्रेड में अगर किसी भी प्रोडक्ट को रखा हुआ है तो आप उसका ट्रेड तभी कर सकते हैं जब आपको इंटरनेशनल लेवल की परमिशन मिलेगी साइट्स के थ्रू, अदरवाइज आप ट्रेड नहीं कर सकते। क्योंकि अब रेड सैंडर को रिव्यू ऑफ सिग्निफिकेंट ट्रेड से निकाल दिया गया तो which means it can be exported very easily, इसको एक्सपोर्ट किया जा सकता है। तो दरअसल साइट्स का आरएसटी का जो प्रोसेस है ये कंट्रीज को ये बोलता है कि अगर आप हमारी पर्टिकुलर कंडीशन नहीं पूरी करते हो तो आरएसटी के अंदर जो भी प्रोडक्ट है उसका ट्रेड मना है। लेकिन अब ऐसा कुछ अप्लाई नहीं होगा रेड सैंडर के केस में। साइट्स के अलग अलग अपेंडिक्स होते हैं, उससे पहले समझिए साइट्स क्या है। Convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, ये इसका फुल फॉर्म है। कोई भी स्पीशीज वाइल्ड फौना और फ्लोरा, मतलब चाहे पेड़ पौधे हो चाहे आपके जानवर हो, अगर वो थ्रेटेंड है तो उनका ट्रेड करने के लिए कन्वेंशन है जो कि रेगुलेट करेगी उनके ट्रेड को। तो इंटरनेशनल अग्रीमेंट डिफरेंट गवर्नमेंट्स के बीच में ये किया गया है। 1963 के तहत एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया था international union for conservation nature के द्वारा, जिसके तहत इसको अडॉप्ट करने की साइट्स की बात, साइट्स को अडॉप्ट करने की बात की गई थी। उसके बाद 1963 के बाद 1973 में इस टेक्स्ट को पेपर पे उतारा गया, 1975 में इसको इन्फोर्स किया गया। इसके तहत अलग अलग अपेंडिक्स या कह लीजिए लिस्ट है जिसमें बताया गया है कैसे कैसे कंजर्वेशन करना है ट्रेड के रिगार्डिंग। सबसे पहले अपेंडिक्स वन में बात की गई है कौन से स्पीशीज कवर किए जाएंगे। देखिए अपेंडिक्स वन बोलता है जो सबसे इंडेंजर्ड एनिमल्स या प्लांट्स हैं वो इसमें आएंगे, तो उनका ट्रेड तो मान के चलिए होगा ही नहीं, ट्रेड है प्रोहिबिटेड। उसके बाद अपेंडिक्स टू वाले हैं वो वो स्पीशीज हैं जो फ्यूचर में थ्रेटेंड हो सकते हैं लेकिन अभी खत्म नहीं हुए हैं, तो इनके लिए आपको परमिशन लेना पड़ेगा अगर एक्सपोर्ट करना है साइट्स का। अपेंडिक्स थ्री में वो आएंगे जिनको कि किसी कंट्री ने रिक्वेस्ट कर दिया साइट्स को जाके कि हमारे यहाँ ये वाला जानवर जो है वो थ्रेटेंड है, तो इंटरनेशनल लेवल पे साइट्स उस कंट्री को सपोर्ट करने के लिए उस जानवर को उस लिस्ट में लाएगा ताकि उसका ट्रेड ना हो पाए। इसमें तभी आप ट्रेड कर सकते हैं जब सर्टिफिकेट मिलेगा या परमिशन मिलेगा। उसके अलावा साइट्स का सेक्रेटेरिएट जो है ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके अलावा इसको यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम के द्वारा एडमिनिस्टर किया जाता है। इंडिया इसका मेंबर है। मेन पर्पस है वाइल्ड एनिमल और प्लांट के ट्रेड को ढंग से मतलब करवाने की कोशिश करना ताकि स्पीशीज जो है उनको थ्रेट ना हो पाए। मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है इंडिया के अंदर वो इसकी government of India directorate of wild preservation है। इसके अलावा माइक नाम का एक प्रोग्राम जो कि एलिफेंट की किलिंग को रोकने के लिए बनाया गया था, उसके इलीगल किलिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया था, ये प्रोग्राम भी इनके तहत चलाया गया है। इसका फुल फॉर्म है monitoring the illegal killing of elephant. ये इंटरनेशनल कोलेबोरेशन है। इंडिया ने माइक प्रोग्राम के तहत दस साइट्स रिकॉग्नाइज की हैं जहां पे उनका इलीगल किलिंग नहीं होगा और उस पर एक्शन लिया जाएगा अगर इलीगल तरीके से एलिफेंट्स को मारा जाएगा। अच्छा, एलिफेंट को मारा क्यों जाएगा? एलिफेंट का टस्क, उस टस्क का बहुत सारा व्यापार होता है। देखिए ये लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है, लेकिन ऐसा मतलब नहीं है कि इंटरनेशनल लेवल पे जो भी रूल बुक में लिखा है सेम वैसा ही आपको एक नेशनल लॉ बनाना पड़ेगा। ये नेशनल लॉ को रिप्लेस नहीं करती, उसका जगह नहीं लेती है। हर एक पार्टी को अपना खुद का डोमेस्टिक लेजिस्लेशन बनाना पड़ेगा जो कि so and so international level के रूल से मिलता जुलता होना चाहिए। इसके अलावा वन एटी फोर पार्टीज हैं जो कि क्या करती हैं, अलग अलग प्रपोजल पे काम करती हैं, इंटरनेशनल ट्रेड में कौन से स्पीशीज को लाना है, कौन से को रिस्ट्रिक्ट करना है, वो सब करती हैं। इसके तहत तीन अपेंडिक्स हैं जो हम देख चुके हैं। अगली बात करेंगे इन्वेजिव एलियन स्पीशीज के बारे में। Intergovernmental platform on biodiversity and ecosystem service के द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई जिसका नाम है assessment report on invasive alien species and their control. Invasive alien species मतलब एलियन माने किसी और जगह से आया हुआ स्पीशीज, इन्वेजिव माने वो यहाँ पे आ भी गया और हमारे यहाँ के लोकल स्पीशीज को नुकसान कर रहा है। इन्वेज होता है हमला करना, है ना, इन्वेड का मतलब हमला करना। तो ये वो एलियन स्पीशीज है जो दरअसल हमारे यहाँ के लोकल इकोसिस्टम पे नेगेटिव इंपैक्ट डालने की कोशिश कर रहा है। एलियन स्पीशीज जो है या तो ह्यूमन एक्टिविटी के थ्रू आते हैं और हर एक एलियन स्पीशीज जरूरी नहीं है इन्वेजिव हो, पर वो अगर इन्वेजिव बन गया तो हमें नुकसान पहुंचाएगा। इन्वेजिव एलियन स्पीशीज जो है वो दरअसल बायोडाइवर्सिटी को लॉस देते हैं ग्लोबली अगर देखा जाए। इन्वेजिव स्पीशीज स्पेशलिस्ट ग्रुप के द्वारा 1994 में एक ग्लोबल नेटवर्क सेटअप किया गया था जो कि स्पीशीज सर्वाइवल कमीशन के अंदर काम करता है और species survival commission international union for conservation का, का, ही, का ही हिस्सा है। सो ये सब काम करते हैं किस चीज के लिए, इन्वेजिव स्पीशीज के ग्रुपिंग के लिए, ताकि उनको आइडेंटिफाई करके अलग अलग देशों में लिस्ट भेज के उनको रोका जा सके। Intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem service एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, ये यूनाइटेड नेशन की बॉडी नहीं है। इसको दो हज़ार बारह में सेटअप किया गया था।
इसका मेन पर्पस क्या है? बायोडाइवर्सिटी और इकोसिस्टम सर्विस से रिलेटेड जो भी रिसर्च होता है, उसका जो भी साइंस डॉक्यूमेंट होता है, उसको तैयार करना। यूनाइटेड नेशन ENVIRONMENT प्रोग्राम जो है वो इसको सेक्रेटेरिएट की सर्विस देता है। इंडिया डेफिनेटली इसका मेंबर है। अब कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक होते हैं इन्वेजिव एलियन स्पीशीज के। सबसे पहले ये बहुत तेजी से बढ़ते हैं, दूसरा ये बहुत तेजी से फैलते हैं, तीसरा ये साइकोलॉजिकली और फिजियोलॉजिकली ये किसी जगह पे भी एडजस्ट हो जाते हैं, नई कंडीशन पे एडजस्ट हो जाते हैं और ये उसी खाने को खाते हैं जहाँ पे लोकल जो मतलब स्पीशीज है जो वो खाना खा रहे हैं उसी को खा के उन्हीं के सर्वाइवल के थ्रेट बन जाते हैं। तो ये इनकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक है। इसके अलावा बात करेंगे Asia Pacific plant protection commission के बारे में। So Asia Pacific plant protection commission ने यूनानिमसली इंडिया को अपनी स्टैंडिंग कमेटी की चेयर के तौर पे सिलेक्ट किया है। थर्टी सेकंड सेशन इसका बैंकॉक में हुआ था, यहाँ पे ये डिसीजन लिया गया। इसका मेन पर्पस है एशिया और पैसिफिक के रीजन में प्लांट्स की हेल्थ और प्रोटेक्शन को प्रमोट करना। 1956 में इसको स्टैब्लिश किया गया था एक रीजनल बॉडी के तौर पर और ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अंडर काम करती है, जो कि यूएन की बॉडी है। अब बात करेंगे कुछ इन्वेजिव स्पीशीज जो कि न्यूज में चल रहे हैं। सबसे पहले आपका प्रोसोपिस चिलेनेसिस। देखिए ये एक तरीके का थ्रेट है Gulf of Mannar biosphere reserve के अंदर और ये आइलैंड आइलैंड के एरियाज के आसपास पाया जाता है। ये एक ड्राउट रेजिस्टेंट प्लांट है, पौधा है और ये इंडिया का सबसे पहला मैरीन बायोस्फीयर रिजर्व जो कि है Gulf of Mannar biosphere reserve, वहां के लोकल हैबिटेट को नुकसान पहुंचा रहा है। इसको चिलियन मॉस्किटो भी, मैस्किटो भी कहते हैं, पर ये मॉस्किटो नहीं है, प्लांट है, ठीक है, इसका नाम है मैस्किट। इसके अलावा ये एरिड इलाके जो है, साउथ अमेरिका का जो बंजर इलाका है वहां पे उगता है, पर अब ये इंडिया के गल्फ ऑफ मन्नार में पाया जा रहा है। इसके अलावा बात करेंगे मॉस्किटो फिश की, तो देखिए मॉस्किटो फिश की दो वेराइटीज, इसका नाम है गम्बोसिया एफिन और गम्बोसिया हॉलब्रुकी। ये दोनों ही इंडिया में पाई जा रही हैं और ये इंडिया की लोकल फिश को नुकसान पहुंचा रही हैं। दरअसल ये मॉस्किटो कंट्रोल करने वाली मछली होती है जो कि मॉस्किटो का जो लार्वा होता है, जिससे आगे चल के बच्चे होंगे जो उसको खा लेती हैं। ये यूएसए में पाई जाती है, पर अभी इंडिया में पाई जा रही है क्योंकि 1928 में ब्रिटिशर्स के शासन के दौरान इसको इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। अगली बात करेंगे कोनोकार्पस ट्री की। ये एक मैंग्रोव स्पीशीज है लेकिन इन्वेजिव है, मतलब मैंग्रोव की लोकल वेराइटी नहीं है। गवर्नमेंट ऑफ गुजरात ने इसको बैन किया, तेलंगाना गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया और इसमें फ्लावर्स भी आते हैं। ये दरअसल पब्लिक स्पेसेस में सुंदर दिखने के लिए लगाया जाता है, पर ये इन्वेजिव है, लोकल लेवल के मैंग्रोव को नुकसान पहुंचा रहा है। अगली बात करेंगे लुडविगिया पेरुविना की। ये इन्वेजिव वीड है, एक तरीके का वीड क्या होता है, कीड़ा, है ना। ये एलिफेंट हैबिटेट को नुकसान पहुंचा रहा है, जहां पे हाथी रहते हैं वहां पे ये बहुत नुकसान देता है। ये हिल स्टेशन के स्वैम्प एरिया में बहुत मिलते हैं। स्वैम्प मतलब जहाँ पे दलदली इलाका है जिसको वयाल कहा जाता है तमिलनाडु के अंदर, वहां पे ये बहुत बड़ी मात्रा में मिलते हैं। इनको लोकल लेवल पे पॉपुलरली प्राइमरोज विलो भी कहा जाता है। ये साउथ अमेरिका का मतलब नेटिव स्पीशीज है, लेकिन अब इंडिया में भी है। इसके जो फ्लावर्स हैं वो येलो कलर के होते हैं और ये वाटर बॉडी के आसपास बहुत पाया जाता है। अगली बात करेंगे रेड फायर आंट की। दरअसल ये यूरोप में सबसे पहली बार लोकेट की गई है। बस दरअसल असल में ये साउथ अमेरिका की वेराइटी है। ये सुपर कॉलोनीज बना लेती हैं, मतलब ये जो चींटियां हैं ये बहुत सारी सुपर कॉलोनीज बना के बड़ी बड़ी रानियों के साथ एक साथ झुंड में मिलकर रहती हैं और ये लोकल लेवल के फौना को, चाहे वो इंसेक्ट है, स्पाइडर है, उनको नुकसान पहुंचाती हैं। और ये कम्युनिकेशन के लिए केमिकल सिक्रीट करती हैं या फिर स्ट्राइडोलेशन करती हैं, कुछ साउंड प्रोड्यूस करती हैं जिससे ये एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर पाए। अब बात करेंगे red list of threatened species की। देखिए जितने भी स्पीशीज नुकसान में हैं उनके लिए एक रेड लिस्ट आईयूसीएन के द्वारा तैयार की जाती है। इसमें पाया गया कि अराउंड ऐसे स्पीशीज हैं जिनका आगे चल के एक्सटिंक्शन हो सकता है, जो खत्म हो सकते हैं। और अगर बात की जाए तो बहुत सारे ऐसे स्पीशीज हैं जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड थे, अब वो नियर थ्रेटेड है, मतलब उनको हमने रिकवर कर लिया है। और इसके अलावा 25% ऑफ हमारे फ्रेश वाटर फिश जो है उनको एक्सटिंक्शन का रिस्क है। सबसे पहला global fresh water fresh water fish assessment भी इस रिपोर्ट में किया गया। फ्रेश वाटर में जितनी फिश पाई जाती हैं उनको क्या थ्रेट है उसको भी आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इस बार क्या किया गया, इन्वॉल्व किया गया। चार fresh water subterranean fish fresh water की जो फिश स्पीशीज हैं केरला से वो इस लिस्ट में शामिल की गई हैं, जो कि इंडेंजर्ड भी हैं और वल्नरेबल भी। वल्नरेबल का नाम ध्यान रखिए गोलम स्नेक हेड। इसके अलावा endangered fish, Shaji catfish, Abdul Kalam blind cave catfish और आपकी पेंगियो भुजिया। रेड लिस्ट की बात करें तो ये क्रिटिकल इंडिकेटर होता है जो पूरे वर्ल्ड की बायोडाइवर्सिटी, फ्लोरा और फौना में क्या दिक्कतें चल रही हैं उसको इंडिकेट करता है। इंडेंजर्ड है, क्रिटिकल इंडेंजर्ड है, वो सब बताता है, आपने स्टैटिक में पढ़ा होगा। सो इसमें पॉपुलेशन क्या है, साइज क्या है, हैबिटेट क्या है, वो सब देखा जाता है। थ्रेट कितना है उस स्पीशीज को, वो सब चेक किया जाता है और ये आईयूसीएन के द्वारा निकाली जाती है। यहाँ देखिए कैटेगरीज हैं अलग अलग, not evaluated, data deficient, least concern, near threatened, vulnerable, endangered, critically endangered, फिर आपकी एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड और एक्सटिंक्ट। अब ध्यान से समझिए, अगर थ्रेटेंड कैटेगरी है तो मतलब तीन चीजें हैं, या तो वल्नरेबल है या इंडेंजर्ड है या क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। इसके अलावा या तो एक्सटिंक्ट है या फिर वाइल्ड में एक्सटिंक्ट है, जंगल में खत्म हो चुका है स्पीशीज पर कैप्टिविटी में जू वगैरह में रखा गया है। अब यहाँ पे यही चीजें बताई गई हैं इनका फुल फॉर्म में, ये स्टैटिक का पार्ट है, यहाँ पे इतना डिटेल नहीं दिया गया। ENVIRONMENT के स्टैटिक पोर्शन से अच्छे से पढ़िएगा कितने परसेंटेज पे माना जाएगा कि वो स्पीशीज क्रिटिकली इंडेंजर्ड है या फिर इंडेंजर्ड है। अदरवाइज बता दीजिएगा कमेंट में, we will make the video. IUCN की बात करते हैं, आईयूसीएन को 1948 में सेटअप किया गया था। इसका हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्जरलैंड के अंदर है। इसका मेन पर्पस है नेचर को कंजर्व करना। इसकी मेंबरशिप गवर्नमेंट के पास भी होती है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के पास भी होती है। इसकी कुछ और रिपोर्ट है जैसे कि state of world amphibian, amphibian का असेसमेंट करता है। एम्फीबियन तो पता है ना, जो कि पानी में भी रहते हैं और लैंड पे भी रहते हैं। प्रोटेक्टेड एरियाज की बात करें तो कुछ एरियाज न्यूज में थे, यहाँ पे उनका चार्ट दिया गया है। सबसे पहले गंगोत्री नेशनल पार्क है जो कि आपका उत्तराखंड के अंदर है, दुधवा टाइगर रिजर्व यूपी के अंदर, कामलांग टाइगर रिजर्व आपका अरुणाचल प्रदेश में, बुरा चपोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी असम के अंदर, डांपा टाइगर रिजर्व मिजोरम के अंदर, पालामऊ टाइगर रिजर्व झारखंड के अंदर, सिमलीपाल ओडिशा के अंदर, देवरीगढ़ आपका आ, एक सेकंड, देवरी देवरीगढ़ ओडिशा के अंदर, लेमरू छत्तीसगढ़ के अंदर, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व आपका केरला में, कलका टाइगर रिजर्व आपका तमिलनाडु के अंदर, मुकुर्थी नेशनल पार्क तमिलनाडु के अंदर और आपका काड़ालुंडी जो है ये कम्युनिटी रिजर्व केरला के अंदर। यहाँ पे अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के बारे में एक चीज ध्यान रखिएगा, इसका कुछ एरिया आपका केरला में भी आता है, कुछ एरिया तमिलनाडु में भी आता है, अभी आगे पढ़ेंगे। कामलांग टाइगर रिजर्व की बात करेंगे। सो कामलांग टाइगर रिजर्व जो है उन्होंने एक बटरफ्लाई वॉक कंडक्ट किया है, एनजीओज वालों ने मिलकर वहां पे नेचर का एक ट्रैक बनाया है जहां पे आप घूम फिर सकते हैं। इसका लोकेशन अरुणाचल प्रदेश में है। यहाँ पे सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट पाया जाता है। ये सब ज्योग्राफी से कनेक्टेड पॉइंट है। अरुणाचल प्रदेश का लोकेशन क्या है, पहाड़ी एरिया है, हिमालयन है, है ना, तो सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट ही मिलेगा। ग्लो लेक जो है वो यहाँ पे इस रिजर्व में पाई जाती है। यहाँ पे कामलांग, तवालांग ये सारी नदियां जो है वो गुजरती है। स्नो लेपर्ड ये सब यहाँ पे पाए जाते हैं। असम में बुरा चपोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पाई जाती है जहाँ पे राइनोसेरस जो है वो काफी समय बाद लौट के आए हैं। ये लकोहा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट है। इसके अलावा ब्रह्मपुत्रा नदी के साउथ में लोकेटेड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। काजीरंगा टाइगर रिजर्व जो है उसका ये नोटिफाइड बफर एरिया है। इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है ये। Important bird area bird life international के द्वारा रिकॉग्नाइज किए जाते हैं।
यहाँ पे वेट एलुवियल ग्रासलैंड ये सब मिलता है। इसके अलावा टाइगर लेपर्ड सब मिलते हैं। छत्तीसगढ़ में लेमरू एलिफेंट रिजर्व है और लेमरू एलिफेंट रिजर्व क्यों न्यूज में रहा? क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य ने कोल माइंस जो थी, जहाँ पे कोयला मतलब माइन किया गया था, उन सारे एरियाज को, कोल माइंस के एरिया को जो कि लेमूर लेमरू एलिफेंट रिजर्व में आती थी, उनको डी नोटिफाई कर दिया है। मिनिस्ट्री ऑफ कोल को रिक्वेस्ट किया कि यहाँ से अब कोयले की माइनिंग को हटा दिया जाए, तो वो चीज डी नोटिफाई कर दी गई है ताकि ह्यूमन एनिमल का कंफ्लिक्ट ना हो पाए, क्योंकि वहां पे जब कोयला निकालने जाते थे तो दरअसल नुकसान होता था वहां के लोकल एनिमल्स को, खास करके एलिफेंट्स को। इसके अलावा ज्योग्राफिकल लोकेशन की बात करें तो यह हसदेव अरण्य फॉरेस्ट का ही पार्ट है जो कि कोल डिपॉजिट में रिच इलाका है और लेमरू एलिफेंट रिजर्व को छत्तीसगढ़ का लंग्स कहा जाता है। अगली बात करेंगे पलमाऊ टाइगर रिजर्व की और ये आपका कहाँ पे है? छोटा नागपुर प्लेटू का पार्ट है और बेतला नेशनल पार्क और पलमाऊ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसी का हिस्सा है। ये आपका झारखंड के अंदर आता है। इसमें नॉर्थ कोयल, औरंगा और भुरा नाम की नदियां गुजरती हैं। अगली बात करेंगे डंपा टाइगर रिजर्व की जो कि मिजोरम के अंदर है। यहाँ पे एक नई वेरायटी मिली है फॉग की। इसके अलावा इस फॉग की वेरायटी का जो नाम है वो हर्पेटोलॉजिस्ट के नाम पे रखा गया है। हर्पेटोलॉजिस्ट कौन होते हैं? जो इंसेक्ट की स्टडी करते हैं। ज्योग्राफिकल लोकेशन की बात करें तो लुशाई हिल जो है मिजोरम के अंदर, वहां पे टाइगर रिजर्व पाया जाता है। इसके अलावा चित्तागोंग हिल जो है बांग्लादेश की, उसके साथ भी इसका हिस्सा लगता है। अब ये लोकेशंस वगैरह भी पढ़नी चाहिए आपको, क्योंकि मैप में इसको हाईलाइट कीजिएगा, क्योंकि कहीं से भी ज्योग्राफी से रिलेट करके क्वेश्चन बन जाएगा। रिवर्स की बात करें तो यहाँ पर लोकल लेवल पे क्वांथलांग पुई नाम की रिवर और तेरई नाम की रिवर जो है वो निकलती है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट यहाँ पाए जाते हैं। केरला की बात करें तो कादालुंदी वलिकनु कम्युनिटी रिजर्व, ये यहाँ पे पाया जा रहा है कि कालंदी रिवर के पास ही कम्युनिटी रिजर्व है, जहाँ पे बहुत सारे बर्ड्स पहले आया करते थे लेकिन अब वो कम हो गए हैं। तो ये एक मड फ्लड इकोसिस्टम है, मतलब एक मान के चलिए ऐसा होता है ना नदी के पास की गीली मिट्टी का एरिया ऊंचा ऊंचा उठा हुआ, तो वहां पे अब ज्यादा पक्षी नहीं आते हैं। इसका लोकेशन है केरला के अंदर। ये इंडिया का सबसे पहला रिवर फ्रंट कम्युनिटी रिजर्व है। कम्युनिटी रिजर्व क्या होते हैं? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का अमेंड करके दो हज़ार दो के तहत इनको इंट्रोड्यूस किया गया था। ये प्रोटेक्टेड एरिया होते हैं जिनको कम्युनिटी जो है वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश करती है। ये दरअसल नेशनल पार्क के आसपास ही बनाए जाते हैं, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास ही होते हैं। इनको कई बार कंजर्वेशन एरिया भी डिक्लेयर कर दिया जाता है अगर यहाँ पे कोई नहीं रहता, और कंजर्वेशन एरिया कंप्लीटली फिर सरकार के अंडर होता है। इसकी जो अथॉरिटी है वो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होते हैं। यहाँ पे केरला के चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होंगे। यहाँ से नदी गुजरती है कादालुंदी, यहाँ पे मैंग्रोव फॉरेस्ट पाए जाते हैं। इसके अलावा उड़ीसा की बात करें तो देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पाई जाती है। इसका लोकेशन हीराकुद डैम महानदी नदी पे जो बना हुआ है, महानदी नदी पे, ये हीराकुद डैम के पास ही इसकी लोकेशन है। यहाँ पे ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट मिलता है। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व की अगर बात करें तो यहाँ पे मेलानिस्टिक टाइगर जो है उसको रिकॉर्ड किया गया। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व ओडिशा के अंदर है। देखिए मेलानिस्टिक टाइगर क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर मेलानिन नाम का एक प्रोडक्ट होता है जिससे हम सफेद और काले नजर आते हैं ना। तो यहाँ पे वो टाइगर है जहाँ पे उसके अंदर मेलानिन बहुत सारा पाया गया तो उसका रंग बदल गया है, आप ये समझिए। तो ये म्यूटेटेड हुआ, जेनेटिकली म्यूटेट हुआ एक तरीके से टाइगर आप बोल सकते हैं। अगर बात की जाए आपकी सिमलीपाल की तो यूनेस्को मैन बायोस्फीयर प्रोग्राम का भी हिस्सा है, इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है और यहाँ पे मेलानिस्टिक टाइगर पूरे विश्व में यहीं पे देखने को मिला है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। इसको फंडिंग भी दी जाती है integrated development of wild life habitat project के अंदर और बहुत सारी नदियां गुजरती है जैसे सालंदी होगी, बैतरानी नदी की ट्रिब्यूटरीज होगी और आपकी बहुत बलंगा होगी। नॉर्थर्न ट्रॉपिकल मॉइस्ट फॉरेस्ट यहाँ पे पाए जाते हैं।
इसके अलावा मुकुर्ती नेशनल पार्क आपका तमिलनाडु के अंदर है। तमिलनाडु पुलिस पुलिस जो है उसने यहाँ पे बहुत सारी निगरानी बढ़ा दी है ताकि शिकार वगैरह ना हो पाए, हंटिंग ना हो पाए। नीलगिरी हिल्स में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का ये हिस्सा है। ये साइलेंट वैली नेशनल पार्क के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है और मुदुमलाई नेशनल पार्क के साथ भी इसका बॉर्डर लगता है। यहाँ पे माउंटेन ग्रासलैंड फॉरेस्ट और शोला फॉरेस्ट पाए जाते हैं। अगली बात करेंगे कलकत्ता टाइगर रिजर्व की। सो कलकत्ता टाइगर रिजर्व आपका तमिलनाडु के अंदर ही है। कलकत्ता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मुंदुथुराई टाइगर सेंचुरी ये दोनों इसका भाग है। ये वेस्टर्न घाट में आती है। ये वीरापुरी और कल्लामला रिजर्व फॉरेस्ट का भी हिस्सा है। इसके अलावा केरला और तमिलनाडु में अगस्त मलाई बायोस्फीयर रिजर्व जो आता है उसके साथ इसका बॉर्डर भी शेयर होता है। यहाँ पे लॉयन टेल्ड मैकैक पाई जाती है। रिवर की बात करें तो रिवर थामरी बनी जो है वो यहाँ से गुजरती है। इसके अलावा जंगल की बात करें तो ड्राई थॉरन फॉरेस्ट यहाँ पे और ड्राई डेसिडस फॉरेस्ट मिलता है। अन्नामलाई टाइगर रिजर्व की बात करें तमिलनाडु में ही मेनली पड़ता है, लेकिन थोड़ा सा पोर्शन केरला के साथ टच होता है। इसके अलावा इसकी लोकेशन जैसे मैंने आपको बोला सदर्न वेस्टर्न घाट है और बहुत सारी नदियां यहाँ से गुजरती हैं, बहुत सारे लोग यहाँ रहते हैं, जैसे मलाई ट्राइब हो गई, कदार, मलासर, मुदुगुन, पुलियर और इरावल। ये कैट्स रिकॉग्नाइज्ड है। अब ये कैट्स क्या है? कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड, दरअसल इंटरनेशनल लेवल का एक क्वालिटी या स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट है। अगर आप अच्छे से कैट्स को प्रिजर्व कर रहे हैं तो ये सर्टिफिकेट जो है वो अलग अलग टाइगर रिजर्व या लोकेशन को दे दिया जाता है। तो ये कैट्स प्रोटेक्टेड या कैट्स अप्रूव्ड आप बोल सकते हैं टाइगर रिजर्व का एरिया है। उत्तराखंड की बात करें तो वहां पे गंगोत्री नेशनल पार्क है। इसमें बहुत सारा 50 हेक्टेयर के लैंड के आसपास का एरिया आर्मी को दे दिया गया है, इसलिए ये न्यूज में था। इंडिया और चाइना के बॉर्डर के एरिया में ये आपका पड़ता है। गोविंद नेशनल पार्क और केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी ये प्रिजर्व करता है क्योंकि उसी के साथ ही कॉन्टिन्यूटी में बॉर्डर लगा के बना हुआ है। गोमो ग्लेशियर जहां से आपकी गंगा निकलती है वो इसी पार्क के अंदर लोकेटेड है, वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ से नदी गुजरती है आपकी भागीरथी और बहुत सारे अल्पाइन फॉरेस्ट श्रब यहाँ पे पाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें वहां पे दुधवा टाइगर रिजर्व है जहाँ पे फीमेल रॉयल बंगाल टाइगर जो है वो पाई गई है हाल फिलहाल में, और ये भी कैट्स अप्रूव्ड एरिया है। इंडो नेपाल बॉर्डर पे पड़ता है। यहाँ पे दुधवा नेशनल पार्क, उसके अलावा किशनपुर और कतनिया घाट के जंगल जो है वो देखने को मिलते हैं। ये इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया है जहां से नदी सुहेली, मोहाना, जोराहा ये सब गुजरती हैं। मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पाए जाते हैं। अगली बात करेंगे स्पीशीज इन न्यूज के बारे में। सो सबसे पहला स्पीशीज जो न्यूज में है, पहले हम टेरेस्ट्रियल यानी कि जमीन पर रहने वालों को देखेंगे और सबसे पहला है हंगुल जिसको कश्मीरी स्टैग कहते हैं। सो इसकी जो पॉपुलेशन है वो अब इंक्रीज हुई है। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, स्पीशीज रिकवरी प्रोग्राम का ये हिस्सा है जिसमें बाईस स्पीशीज आते हैं। इसके अलावा पीछे कौन सा देखा था? इंडियन राइनो, वो भी इसका हिस्सा है। सो बात की जाए इसकी तो दरअसल एक लाल रंग का डियर होता है जो कि कश्मीर में एंडेमिक तरीके से पाया जाता है और ये दचीगाम नेशनल पार्क जो है कश्मीर का और वहां की तरल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वहां पे देखने को मिलता है। इसके अलावा ये हिमाचल प्रदेश में भी आइडेंटिफाई किए जाते हैं। इनको बचाने के लिए प्रोजेक्ट हंगुल जो है वो जम्मू एंड कश्मीर में चलाया गया है। नीलगिरी टहर की बात करी जाए तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए तमिलनाडु सरकार प्रोजेक्ट लेके आई, प्रोजेक्ट नीलगिरी टहर। ये एंडेंजर्ड है आईयूसीएन के अंदर, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में है और स्पीशीज रिकवरी प्रोग्राम का हिस्सा है। ये माउंटेन अंगलेट है यानी कि पहाड़ में पाई जाने वाली बकरी आप बोल सकते हैं। इसको लोकली वरायदू कहा जाता है। दो एपिक्स जो है हिस्ट्री के आपने देखे होंगे आर्ट एंड कल्चर में, शिल्पाधिकरम और शिवा स्कंदमणि, ये इन दोनों में उसका जिक्र किया गया है नीलगिरी टहर का।
वेस्टर्न घाट की ये एंडेमिक है। इराविकुलम नेशनल पार्क जो अन्नामलाई हिल केरला के अंदर है, वहां पे इनकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है। देखिए पॉपुलेशन सबसे ज्यादा केरला के अंदर है, लेकिन तमिलनाडु के अंदर इसका प्रोजेक्ट चलाया गया है, ठीक है। ये स्टेट एनिमल है आपका तमिलनाडु का। अक्टूबर सात को तमिलनाडु नीलगिरी टहर का दिवस भी मनाता है। संगाई डियर यानी कि डांसिंग डियर की बात करेंगे, दरअसल ये मणिपुर की गवर्नमेंट के मणिपुर में पाया जाता है और लोकतक लेक में जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट लग रहा था उससे बोला जा रहा है कि इनकी पॉपुलेशन को इफेक्ट पड़ेगा, ये नुकसान में चले जाएंगे। इनका स्टेटस है इंडेंजर्ड, डब्ल्यूपीए के शेड्यूल वन में है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, स्पीशीज रिकवरी प्रोग्राम का हिस्सा है। इसको डांसिंग डियर कहा जाता है। ये लोकतक लेक में पाया जाता है। लोकतक लेयर मनी लोकतक लेक जो है ये मणिपुर के केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में मिलती है। ये वो लेक है जहां पे आपको फ्लोटिंग वेजिटेशन मिलेगा, मतलब ऐसे तैरता हुआ वेजिटेशन का चंक मिलेगा, बायोमास मिलेगा, जिसको फुमदी कहा जाता है। लोकतक लेक जो है ये वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का भी हिस्सा है, जो कि रामसर कन्वेंशन के तहत रिकॉग्नाइज की गई थी। अब ये स्टेट एनिमल भी है मणिपुर का। अगली बात करेंगे पेंगोलिन की। तो पेंगोलिन को बहुत ज्यादा मतलब पोच किया जाता है या मारा जाता है, क्योंकि चाइना में इनके जो आप बोल सकते हैं ये स्केल है ना, ये बेचे जाते हैं। इसका प्रोटेक्शन स्टेटस देखा जाए तो इंडियन पेंगोलिन आपका आईयूसीएन के तहत इंडेंजर्ड है, डब्ल्यूपीओ के तहत शेड्यूल वन में आता है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, लेकिन बाईस स्पीशीज का हिस्सा नहीं है। इसकी बात करें तो ये एक मैमल है जो कि आपको स्केलिंग के तहत मिलता है, मतलब इसके स्केल बने हुए हैं। अगर इसके आसपास कोई भी चीज थ्रेट तौर पे आती है ना, मतलब इसको लगता है मुझे नुकसान हो जाएगा, तो ये खुद को फोल्ड करके ना बॉल बन जाता है। इसके अलावा ये अफ्रीका में और एशिया में भी पाए जाते हैं। जैसे एशिया में आपका इंडियन पेंगोलिन मिलता है, चाइनीज पेंगोलिन मिलता है। हुलोक गिबॉन की बात करेंगे, ये इंडिया का इकलौता एप है जिसको कंजर्वेशन स्टेटस देने के लिए इंटरनेशनल लेवल पे भी कंसर्न पैदा हुआ है, क्योंकि ये खत्म होते जा रहे हैं। आईयूसीएन के तहत इनको इंडेंजर्ड का दर्जा दिया गया है। ईस्टर्न हुलोक गिबॉन वेलनरेबल है, वेस्टर्न वाला इंडेंजर्ड है। डब्ल्यूपीएम में शेड्यूल वन में आएंगे, साइट्स में अपेंडिक्स वन में आएंगे। कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो नदियों के किनारे पे ज्यादा रहते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, इंसेक्ट खाते हैं, पत्ते खाते हैं। इसके अलावा ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के इलाके में एशिया में ये मिलते हैं। और अगली बात करेंगे नामदफा फ्लाइंग स्क्विरल की। देखिए बयालीस साल से ये मिस हो चुकी थी, लेकिन अभी अरुणाचल प्रदेश में दोबारा वापस आई है। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। डब्ल्यूपीए के शेड्यूल वन में आती है। ये नॉक्टर्नल है, रात को जागती है, एंडेमिक है, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में मिलती है मैमल के तौर पे। और ये दरअसल सिंगल स्पेसिमेन जो है इसका वो केवल नामदफा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में ही अभी तक देखने को मिला है। पोचिंग के कारण इसकी ज्यादातर डेथ हो जाती है। अगली बात करेंगे ढोल की। <coughs> देखिए रेयर साइटिंग जो है ढोल की वो कर्नाटका में देखने को मिली, मतलब ये काफी टाइम बाद देखने को मिला। इसका आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड है, डब्ल्यूपीए में शेड्यूल वन और साइट्स में अपेंडिक्स टू के अंदर आता है। दरअसल ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एज अ प्रीडेटर, मतलब बहुत सारे छोटे जानवरों को ये खाते हैं। डॉग की फैमिली से बिलोंग करते हैं, south east Asia, south Asia सब जगह मिलते हैं, इंडिया, नेपाल, भूटान, थाईलैंड में मिलते हैं। इसके अलावा इनका हैबिटेट लॉस्ट और इनके लिए जो शिकार है वो खत्म होता जा रहा है, ये सबसे बड़ा थ्रेट है। कंजर्वेशन की बात करें तो ढोल कंजर्वेशन ब्रीडिंग प्रोग्राम इनके लिए चलाया गया है। अगली बात करेंगे एटनबोरो एकाइडना की। तो देखिए ये इंडोनेशिया में रीडिस्कवर की गई है, इनका नाम एक ब्रिटिश नेचुरलिस्ट के नाम पे रखा गया। इसका स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड। ये इकाइडना का स्पीशीज है, इकाइडनोडर्म्स आपने पढ़े होंगे।
बायोलॉजी के अंदर, तो उस स्पीशीज से ही बिलोंग करती है। ये नॉक्टर्नल और शाई होते हैं और इसके अलावा ये एग लेइंग मैमल है, मतलब ये है मैमल पर अंडे देते हैं। इसके अलावा टूथलेस बीक होते हैं इनके, मतलब चोंच भी होती है लेकिन दांत नहीं होते। एम्परर पेंगुइन की बात करेंगे, एक स्टडी बताई गई है जिसमें बोला गया कि एम्परर पेंगुइन जो है ये क्वाजी एक्सटिंक्शन फेस कर सकते हैं जब ये साल, जब ये सदी एंड होगी, मतलब इनको खत्म होने, ये खत्म होने की कगार पे पहुंच जाएंगे, पूरे तरीके से खत्म नहीं होंगे लेकिन लगभग हो जाएंगे। अभी इनका स्टेटस नियर थ्रेटेंड है और ध्यान रखेंगे ये फ्लाइटलेस बर्ड है, यानी कि उड़ नहीं सकते पर पक्षी की कैटेगरी में आते हैं। ये कार्निवर होते हैं, ग्रुप में रहते हैं जिनको कॉलोनी कहते हैं। इसमें जो मेल्स होते हैं वो पैंसठ से पचहत्तर दिन तक अंडा जो है अपनी पाउच में लेकर घूमते हैं। Male, this is very important, ठीक है। इसके अलावा अंटार्कटिक आइलैंड में भी ये मिलते हैं और food safety standard authority of India ने इनके लिए जो मिथुन जिसको ये खाते हैं उसको फूड एनिमल के तौर पर रिकॉग्नाइज किया है। अगली बात मिथुन की करेंगे। आपने मूवी देखी है, वो कौन सी मूवी है वरुण धवन की, भेड़िया। भेड़िया मूवी में वो मिथुन दिखाते हैं ना, ये वही मिथुन है। फूड एनिमल्स के द्वारा दरअसल मिथुन जो है इनको रिकॉग्नाइज किया गया है फूड अथॉरिटी के द्वारा कि ये ह्यूमंस के द्वारा कंज्यूम किए जा सकते हैं और इनका एक्सपोर्ट भी करना है। साइट्स में ये अपेंडिक्स वन में आते हैं, तो ये एक तरीके से रूमिनेंट स्पीशीज है, या हम कह सकते हैं इंडियन बिसन जो बैल होता है उसकी कैटेगरी में आते हैं। इनको गौर भी कहा जाता है, पर ये छोटे साइज के होते हैं और इनका हैबिटेट इंडिया में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर में मिलता है। भेड़िया मूवी में वो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में ही शूटिंग के लिए गए थे, है ना। तो एक्चुअल में ये बांग्लादेश, म्यांमार और भूटान में भी मिलते हैं। ये स्टेट एनिमल है अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के। Indian council of agriculture research के द्वारा नेशनल रिसर्च सेंटर जो है मिथुन के ऊपर, वो नागालैंड के ऊपर सेटअप किया गया है। कुछ एवियन स्पीशीज की बात करेंगे, यानी कि उड़ने वाले पक्षी। सबसे पहले great Indian bustard. Supreme court ने यह कहा है कि यूनियन गवर्नमेंट को कि आपको इन स्पीशीज को जल्दी से जल्दी कंजर्व, कंजर्व करना होगा क्योंकि ये थ्रेट में है। इनका आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये बाईस स्पीशीज में आते हैं, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, डब्ल्यूपीओ में शेड्यूल वन में आते हैं। ये ग्रासलैंड पे निर्भर करते हैं। इसके अलावा ये ऑमनीवोरस बर्ड होते हैं। ऑमनीवोरस क्या होता है कमेंट सेक्शन में बताइए जरा। इसमें मेल्स जो हैं उनका कोई रोल नहीं होता इंक्यूबेशन के टाइम पे। बस्टर्ड स्पीशीज जो इंडिया में पाए जाते हैं, great Indian bustard, lesser florican और बंगाल फ्लोरिकन। इनको सोन चिड़िया कहते हैं मध्य प्रदेश के अंदर, गोदावन कहते हैं राजस्थान में और मालधो कहते हैं महाराष्ट्र में। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि इनका जहाँ पे ये रहते थे हैबिटेट लॉस हो रहा है, जिसके कारण इनको नुकसान हो रहा है। और इसके अलावा राजस्थान में इनकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है। कंजर्वेशन की बात करें तो बहुत बड़े बड़े ब्रीडिंग सेंटर इनके लिए लगाए गए हैं जहाँ इनको कंजर्व किया जाता है। अगली बात करेंगे वेस्टर्न त्रागोपन की। इनका जो ये बर्ड स्पीशीज है, पक्षियों की वैरायटी जो कि हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है, इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है। इसका आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है, डब्ल्यूपीओ शेड्यूल वन में आते हैं, साइट्स के अपेंडिक्स वन में आते हैं। अगर कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो ये टेम्परेट कॉनिफरस और डेसिडुअस फॉरेस्ट में मिलते हैं। ऑब्वियसली हिमाचल प्रदेश में वैसा ही जंगल मिलता है ना। और ये पत्तियों वगैरह पे, बीज वगैरह पे निर्भर करते हैं। इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है। ये नॉर्थ वेस्ट हिमालय में एंडेमिक है। एंडेमिक का मतलब होता है सिर्फ वही उसी एरिया में मिलना नेचुरली, है ना। इसके अलावा ये नॉर्थ पाकिस्तान और जम्मू कश्मीर में भी धीरे धीरे करके फैले हुए हैं। ये हिमाचल प्रदेश का स्टेट बर्ड है। इसके अलावा दो दो की बात करेंगे। देखिए दो दो जो है ये एक तरीके का बर्ड था जो कि खत्म हो गया था सेवनटीन सेंचुरी के आसपास। अब इसको दोबारा से रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा। अभी ये एक्सटिंक्ट है। ये एक फ्लाइटलेस बर्ड है जो उड़ नहीं सकता। ये पिजन जैसा ही होता है और ये निकोबार पिजन जो है उसी की एक वैरायटी के तौर पे माना जाता है। ये कैसे एक्सटिंक्ट हुआ था? डिफॉरेस्टेशन और हंटिंग के कारण एक्सटिंक्ट हो गया था। दरअसल ये मॉरिशस के आइलैंड में एंडेमिक है।
अगली बात करेंगे मैंग्रोव पित्ता बर्ड की। इनके ऊपर सेंसस कंडक्ट किया गया कहाँ पे, ओडिशा के अंदर। ये नियर थ्रेटेंड है, डब्ल्यूपीओ के शेड्यूल टू में आते हैं। ये स्मॉल सिक्रेटिव बर्ड होते हैं, इनकी लेंथ इतनी ज्यादा नहीं होती है और ये ग्राउंड फॉरेजर होते हैं, मतलब वो एनिमल जो कि अपने फूड को ढूंढने के लिए जमीन पे उतरते हैं। इसके अलावा ये ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, ओडिशा, वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं। अगली बात करेंगे पेंटेड स्टॉक की, तो one of the largest flock है ये हमारे पूरे इंडिया में और ये आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। यहाँ देखिए ध्यान से, ये नियर थ्रेटेंड है, डब्ल्यूपीओ के शेड्यूल टू में है और ये ब्रीडिंग सीजन अगर इनका देखा जाए जुलाई से अक्टूबर में ब्रीड करते हैं, साउथ इंडिया में ब्रीड करते हैं नवंबर से मार्च के अंदर। और इनकी बहुत लंबी पीले रंग की बीक होती है, चोंच होती है। इसके अलावा हैबिटेट देखें तो फ्रेश वाटर वेटलैंड में पाए जाते हैं, एशिया में भी मिलते हैं, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, ये सब इलाकों में फैले हुए हैं। एक्वेटिक स्पीशीज की बात करें जो पानी में मिलते हैं, सबसे पहले घोल और ब्लैक स्पॉटेड क्रॉकर। गुजरात ने घोल नाम की मछली को अपनी स्टेट फिश डिक्लेयर किया और ये कब किया, ग्लोबल फिशरी का कॉन्फ्रेंस हुआ था दो हज़ार तेईस में, वहां पे। दरअसल ये वो फिश है जिसके जो स्केल होते हैं या ब्लैडर्स होते हैं उनको आप दवाइयों में यूज कर सकते हैं। इसको हांगकांग, सिंगापुर में एक्सपोर्ट किया जाता है। इसके अलावा इससे एक, इससे इसिन ग्लास बनाया जाता है जो एक कोलेजन है जिसको कि वाइन और बियर को साफ करने में यूज किया जाता है। ये ट्रेडिशनल मेडिसिन में भी यूज होते हैं, कॉस्मेटिक में भी इनके जो स्केल्स हैं वो यूज किए जाते हैं। अब बात करेंगे रेप्टाइल की, जिसमें सबसे पहले है घड़ियाल, जिसको गेवियल गैंजेटिक कहा जाता है। घड़ियाल एक क्रोकोडाइल की स्पीशीज है जो कि महानदी रिवर ऑफ ओडिशा में स्पॉट की गई है। ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में आता है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में आता है। तो देखिए इनका जो स्नाउट होता है, ये कह लीजिए इस तरीके से आगे बढ़ा हुआ जो हिस्सा होता है ये बहुत ही पतला सा होता है, बहुत लंबा होता है। बाकी क्रोकोडाइल के कंपैरिजन में ये जो घड़ियाल है ये वार्म ब्लडेड स्पीशीज होते हैं और सबसे ज्यादा घड़ियाल एडल्ट जो है ये मछलियां ही खाते हैं। ये दरअसल आपको धूप सेकते हुए काफी ज्यादा नजर आएंगे जब आप उड़ीसा में घूमने जाएंगे। इसके अलावा हैबिटेट की बात करें तो जहां पे रिवर नदी मिलती है वहां पे ही ये मिलते हैं, मतलब ये साफ सुथरे पानी के आसपास के इलाकों में ज्यादा रहते हैं। और इसके अलावा चंबल नदी जो है, जो कि यमुना नदी की ट्रिब्यूटरी है, वहां पे ये सबसे ज्यादा आपको सपोर्ट करने को मिलेंगे। रेड सैंड बोआ की बात करेंगे, एक तरीके का सांप है, इसको दो मुंहा सांप यानी कि टू हेडेड स्नेक भी कहते हैं, क्योंकि इसका जो मुंह है और इसकी जो पूंछ है वो सेम आकार की है। ये आईयूसीएन में नियर थ्रेटेंड है, डब्ल्यूपीएम में शेड्यूल वन में है, साइट्स में अपेंडिक्स टू में है। इसमें जहर नहीं होता है, सबसे बड़ी बात है। इसकी इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ज्यादा डिमांड है क्योंकि काला जादू और दवाइयों में इसका खूब यूज होता है। ये इंडिया, पाकिस्तान और ईरान में पाया जाता है। अगली बात करेंगे डांसिंग फ्रॉग की। वेस्टर्न घाट में इसको सपोर्ट किया गया। आईयूसीएन में अगर देखा जाए इसका स्टेटस वल्नरेबल है नीलगिरी डांसिंग फ्रॉग का, व्हाइट वाले डांसिंग फ्रॉग का इंडेंजर्ड है। इसका नाम इसलिए डांसिंग फ्रॉग रखा गया क्योंकि इनके जो फुट होते हैं, इनके जो पैर होते हैं वो ऐसे कूदते कूदते से नजर आते हैं जब ये हवा में होते हैं, इस वजह से लगता है डांस कर रहे हैं। इनका थ्रेट अगर देखा जाए तो क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है इस वजह से खत्म हो रहे हैं। अगली बात करेंगे येलो बेलिड सी स्नेक की। बहुत ही जहरीला सा सांप होता है जो अरेबियन सी में अभी सपोर्ट किया गया, बे ऑफ बंगाल में भी पाया गया। ये दरअसल अरेबियन सी में पाया जाता है पर बे ऑफ बंगाल में अभी देखने को मिला। इसका स्टेटस लीस्ट कंसर्न है। दो रंग का होता है, पीला रंग और काला रंग। इसके अलावा कार्निवोरस है, मछलियों को ये खाता है। ये बहुत आसानी से पानी में तैर सकता है। पैसिफिक और इंडियन ओशन में पाया जाता है। प्लांट स्पीशीज की बात करें तो गुच्ची मशरूम सबसे पहले देखेंगे। गुच्ची मशरूम जो है ये दरअसल हिमाचल के एरिया में या पहाड़ी एरिया में पाई जाती है, लेकिन क्योंकि वेदर बदल रहा है तो बहुत सारा वेदर डिस्ट्रेस होने के कारण गुच्ची मशरूम अब इतनी ज्यादा नहीं हो रही है। इसको मॉरल मशरूम भी कहते हैं। ये सबसे कॉस्टलीस्ट फंगी है पूरे वर्ल्ड में, जितने भी आपके फंगाई के स्पीशीज पाए जाते हैं सबसे महंगी यही आती है। ये दरअसल कैसे बनती है, जैसे जो आपका जंगल होता है उसके अंदर जो लकड़ियां पाई जाती है पेड़ पौधों की, जब वो लकड़ी डिके होने लग जाती है उसी के डिकेइंग वुड से ही बनती है। और ये स्प्रिंग के सीजन में आती है। कल्टीवेट इसको कमर्शियली तो नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको एक्सपोर्ट डेफिनेटली किया जाता है। इसमें पोटेशियम, विटामिन, खास करके विटामिन डी होता है, कॉपर और एंटीऑक्सीडेंट बहुत होते हैं। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। अगर आपको याद हो तो गुच्ची मशरूम पे UPSC क्वेश्चन पूछ चुका है। अगली बात करेंगे बाओबाब्स की। देखिए सेंट्रल इंडिया में भील नाम की ट्राइब मिलती है। इन्होंने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का एक डिसीजन था कि वहां पे जो बाओबाब की ट्री है उनको कमर्शियल यूज के लिए हम उखाड़ देंगे, इन्होंने इसको अपोज किया है। इसका स्टेटस है लीस्ट कंसर्न। दरअसल ये एक पेड़ की प्रजाति है जो अफ्रीका, मेडागास्कर और ऑस्ट्रेलिया में मिलती है। इनका जो ट्रंक होता है, ये देखिए ट्रंक जो है ये बहुत चौड़ा होता है, बहुत लंबा और पुराना होता है। ये जो ट्रीज हैं इनमें बैट्स वगैरह खूब आके रहते हैं। अगली बात करेंगे जेंटियाना कुरु की। उत्तराखंड के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इस प्लांट को एक्सटिंक्ट होने से बचाया। ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड प्लांट है जो कि डीप ब्लू कलर का होता है। इसके अलावा पेरेनियल हर्ब है, इसमें फूल हमेशा ही रहते हैं। इसको हिमालयन का जेंटियन भी कहा जाता है और ट्रेमिन भी कहा जाता है। ये लीवर को ठीक करने के लिए और डाइजेस्टिव ऑर्डर, डायबिटीज को ठीक करने के लिए यूज होता है। कुछ नए स्पीशीज जो डिस्कवर किए गए हैं, सबसे पहले इम्पेशन कुरुपसामी, ये है क्या, ये एक प्लांट का स्पीशीज है, तमिलनाडु के कलकद मुदुथुराई टाइगर रिजर्व में इसको पाया गया। इसके अलावा लाइजोसन, इसके अलावा है आपका लीजियोनोटस नामचुमी, ये एक एपिफाइटिक प्लांट की ही वैरायटी है, हिमालय, जापान, इंडो चाइना में पाई जाती है। और ये अरुणाचल प्रदेश के खप्ती कम्युनिटी के द्वारा ही जो मतलब एक पर्सन थे सोशल रिफॉर्मर, उन्हीं के नाम पे इसका नाम रखा गया। अगली बात करेंगे सरकुमा कांगनिंगी, ये एक प्लांट का स्पीशीज है जो मणिपुर में पाया जाता है। नेक्स्ट है आपका क्राइटोडेक्टिलस, जो कि गैको की वैरायटी है। गैको एक तरीके की छिपकली होती है, ये मिजोरम में पाई गई है। नोहादींग म्यूजिक फ्रॉग, नाम से क्लियर है, एक फ्रॉग की वैरायटी है, ब्रह्मपुत्रा में मिली है। फिर बैटिलस कलामी, ये क्या है, ये एक तरीके का मैरीन ट्रेडिगेट है, यानी कि आप कह सकते हैं वाटर बियर है, जो कि माइक्रोस्कोपिक आठ टांगों वाला एनिमल होता है। इसका नाम जो है एपीजे अब्दुल कलाम जी के नाम पे रखा गया है, यह ध्यान रखेंगे। अगली बात करेंगे एर्मागेडॉन रेक्टल की, ये एक तरीके का स्पीशीज है, किसका, डेमसेल्फी का, और ये टर्म यूज की जाती है इंसेक्ट्स के लिए, तो इंसेक्ट की वैरायटी है वेस्टर्न घाट में मिली है। अगली बात करेंगे बैडिस लिमा बैडिस लिमा कुमी की, ये सबसे छोटी फ्रेश वाटर फिश है, नागालैंड में देखने को मिली है। पैट्रिगोट्रोका इंटरमेडिका, ये एक जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा आइडेंटिफाई की गई मैरीन फिश है। देखिए ये सब वैरायटी नई जो डिस्कवर की गई है, ये आपसे क्वेश्चन ऐसे ही आएगा कि हाल फिलहाल जो है ये किसकी वैरायटी है, आपको ध्यान रखना है कौन सी फिश की है, कौन सा प्लांट है।
नेक्स्ट बात करेंगे फॉरेस्ट की, जिसमें सबसे पहली न्यूज़ इको सेंसिटिव जोन के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट के द्वारा ड्राफ्ट नोटिफिकेशन निकाला गया है कि इको सेंसिटिव जोन जो है डचीगाम नेशनल पार्क का, थाजवास का और ओवर अरु वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, उसको जल्दी से नोटिफाई किया जाए। ये सब चीजें आपकी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है। इसके अलावा इको सेंसिटिव जोन की बात की जाए तो एक शॉक एब्जॉर्बर होता है, कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया, यानी कि मान के चलिए कोई नेशनल पार्क है, कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसके आसपास का जो एरिया होगा उसको इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर किया जाएगा। National wild life action plan 2002 से लेकर 2016 तक जो ऑपरेट करता था उसमें इको सेंसिटिव जोन को डिक्लेयर करने की बात की गई थी और एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत ये डिक्लेयर किए जाते हैं। National wild life action plan 2002 से 2016 तक के जो एक्ट था, जो प्लान था, वो ये बोलता था कि हर एक नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास के 10 किलोमीटर का जो एरिया है, बाउंड्री है, उसको इको सेंसिटिव जोन कहना चाहिए। 2022 तक सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेट कर दिया था कि लगभग 1 किलोमीटर का जो एरिया होगा नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास का, उसको तो इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करना ही पड़ेगा। इसके अलावा इको सेंसिटिव जोन उन जगह पे डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है जहां पे ऑलरेडी ड्राफ्ट या नोटिफिकेशन निकला हुआ है या फिर दो राज्यों के बीच में वो एरिया बॉर्डर शेयर करता है। और माइनिंग वगैरह इस जगह पे नहीं हो सकती है, ना ही नेशनल पार्क में, ना ही उस, उसके आसपास के 1 किलोमीटर के रेडियस के एरिया में। कौन कौन सी एक्टिविटीज हो सकती है? प्रोहिबिशन, यानी कि माइनिंग नहीं कर सकते, ये बिल्कुल बंद है। इंडस्ट्री नहीं खोल सकते, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट नहीं लगा सकते। रेगुलेशन कहाँ कहाँ पे होगा, मतलब कौन कौन सी एक्टिविटीज रेगुलेट तरीके से कर सकते हो, चाहे वो जंगल काटना हो, चाहे ट्रीज को फ-, मतलब यू नो, अ, काट के तोड़ना हो, वो भी वहाँ किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए कंडीशन या परमिशन चाहिए होगा, रेगुलेशन लगेगा। फिर नेचुरल वाटर रिसोर्सेज का कमर्शियल यूज किया जा सकता है, ग्राउंड वाटर हार्वेस्टिंग की जा सकती है, होटल्स और रिजॉर्ट खोले जा सकते हैं। परमिशन की बात करें तो एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर जैसी प्रैक्टिसेस करने के लिए लोकल कम्युनिटीज को वहाँ पे परमिशन लेना पड़ता है। डचीगाम नेशनल पार्क की अगर बात की जाए तो ये आपका जम्मू एंड कश्मीर के रीजन में आता है। वहाँ पे एक माउंटेन रेंजेस है हिमालय की, जिसका नाम है जाबरवन माउंटेन रेंज, ये उसी का हिस्सा है। यहाँ पे डल लेक जो है इसके कैचमेंट एरिया में आती है। इस जगह पे फौना यानी कि जानवर कौन कौन से पाए जाते हैं? हंगूल, कश्मीरी स्टैग पाया जाता है, इंडियन लेपर्ड पाया जाता है, हिमालयन ग्रे लंगूर पाया जाता है। फ्लोरा की बात करें तो यहाँ पे हिमालयन मॉइस्ट टेम्परेट फॉरेस्ट पाया जाता है क्योंकि हिमालय का इलाका है। अगली बात करेंगे सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के द्वारा सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी बनाई जाएगी जो कि एनवायरमेंटल इशू से डील करेगी। ये एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत बनाई जाएगी। ये एक परमानेंट स्टैट्यूटरी बॉडी होगी। इसका मेन पर्पस क्या रहेगा? 2002 में जो एक इसी तरीके की एडहॉक या टेम्परेरी बॉडी बनाई गई थी उसको रिप्लेस करना। 2002 में इस तरीके की टेम्परेरी बॉडी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के तहत बनाई गई थी। किस केस के तहत? Tamil Nadu Goda, sorry T N Godavarman versus Union of India का केस आया था, उसकी जजमेंट के बाद सीईसी नाम की बॉडी को बनाया गया था। इसमें चेयरमैन और 3 एक्सपर्ट मेंबर होंगे, 3 साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा, चीफ कोऑर्डिनेटिंग ऑफिसर भी इसके मेंबर रहेंगे। इन सबको एनवायरनमेंट का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इंप्लीमेंट करना जो कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड होंगे, ये इसका ड्यूटी होगा। फिर जो भी एग्रीड पर्सन है जो कि एनवायरनमेंट लॉस झेल रहे हैं उनकी एप्लीकेशन को ये डील करेंगे। इसका जुरिस्डिक्शन पूरे कंट्रीज में होगा और जो भी राज्य सीईसी की रिकमेंडेशन को नहीं मानेगा उसको फिर सेंटर के पास मतलब सीईसी अपनी रिकमेंडेशन भेजेगा और फिर सेंटर उन राज्यों को अपने तरीके से मनवाएगा। इसके बाद बात करेंगे United Nation Forum on Forest के बारे में। इंडिया ने कंट्री लेड इनिशिएटिव जो है, जिसको United Nation Forum on Forest का पार्ट माना जा रहा है, उसको होस्ट किया कहाँ पे? देहरादून उत्तराखंड के अंदर।
दरअसल सीएलआई कंट्री लेड इनिशिएटिव दो एरिया पे फोकस कर रहा था कि फॉरेस्ट फायर, जंगलों में जो आग लगती है उसको कैसे डील करना है, फॉरेस्ट को कंजर्व कैसे करना है। इसका मेन पर्पस यही था कि United Nation Forum on Forest के साथ मिलकर सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट को डेवलप करना। United Nation Sustainable Forest Plan जो है इसमें दो हज़ार सत्रह से लेकर तीस तक का टारगेट रखा गया है, जिसमें छह ग्लोबल फॉरेस्ट के गोल है और छब्बीस टारगेट हैं जिसमें जो कि वॉलेंट्री हैं, अडॉप्ट करने हैं तो करिए वरना मत करिए, कंट्री पे डिपेंड करेगा। ये एक स्ट्रेटेजिक प्लान है फॉरेस्ट के मैनेजमेंट को लेकर। सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट की बात करें तो इसमें होता क्या है, फॉरेस्ट हमें गुड्स और सर्विसेज देते हैं तो हम इस तरीके से उनको यूज करेंगे ताकि फ्यूचर जो हमारी जनरेशन है उसके लिए भी वो कंजर्व किए जा सके। इसके अलावा वॉलंटरी सर्टिफिकेशन का स्कीम रहेगा, मतलब बोली आप इस तरीके से समझिए कि जंगलों को सर्टिफिकेट दिया जाएगा क्वालिटी के हिसाब से और कैसे उनका वहां पे कंजर्वेशन हो रहा है उसके हिसाब से। यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन जो है फॉरेस्ट से रिलेटेड, इसको New York declaration of forest भी कहते हैं। ये सबसे पहली बार दो हज़ार चौदह में यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट समिट के दौरान अडॉप्ट की गई थी, जिसका मेन पर्पस है कंपनीज को, प्राइवेट सेक्टर को फॉरेस्ट के लॉस से रूबरू करवाना और फॉरेस्ट को कंजर्व करना। फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन का जो मैकेनिज्म है वो मदद करता है फॉरेस्ट को ट्रेस करने में, फॉरेस्ट की मॉनिटरिंग में और उसकी क्वालिटी को मैनेज करने में। दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक का एरिया था, उसमें पाया गया कि जो भी फॉरेस्ट लैंड सर्टिफिकेट पाए थे वो पैंतीस परसेंट तक इंक्रीज हुए हैं। सेवन एलिमेंट होते हैं सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट के। सबसे पहला एलिमेंट क्या है कि फॉरेस्ट रिसोर्सेज का एक्सटेंशन कितना है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी कितनी है, वहां की हेल्थ कैसी है जंगल की, फॉरेस्ट रिसोर्सेज कैसे हैं, इसके अलावा प्रोटेक्शन कैसी है वहां पे, सोशो इकोनॉमिक फंक्शन कैसा है उस जंगल का और लीगल फ्रेमवर्क कैसा है उसको मैनेज करने के लिए। United Nation Forum on Forest की बात करें तो दरअसल ये यूनाइटेड नेशन की इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल का पार्ट है जो कि दो हज़ार में स्टैब्लिश की गई थी और इसका मेन पर्पस है कंजर्वेशन ऑफ द फॉरेस्ट और ऑल टाइप ऑफ फॉरेस्ट के कंजर्वेशन से ये डील करते हैं। मेंबर्स की बात करें तो जितने भी मेंबर स्टेट यूनाइटेड नेशन के हैं इंक्लूडिंग इंडिया, वो सब इसका पार्ट है। अगली बात करेंगे Indian forest and wood certification scheme के बारे में। तो मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT ने इसको लॉन्च किया है। नाम से क्लियर है, जंगलों को सर्टिफिकेट दिया जाएगा। सो एक तरीके का नेशनल फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन स्कीम है स्कीम है जिसका मेन पर्पस है जो भी सस्टेनेबल मैनेज्ड फॉरेस्ट होंगे उन सबको सर्टिफिकेट देना क्वालिटी के लिए। इसमें जंगलों को भी कवर किया जाएगा, फॉरेस्ट को भी और उन पेड़ों को भी जो कि आउटसाइड द फॉरेस्ट आते हैं। तो ट्री आउटसाइड द फॉरेस्ट वाला एरिया भी इसमें काउंट किया जाएगा। ये थर्ड पार्टी सर्टिफिकेट होगा, वॉलंटरी है, मैंडेटरी नहीं है। मार्केट के हिसाब से इसमें इंसेंटिव भी दिए जाएंगे, जैसे वो जंगल उस एरिया में परफॉर्म करेगा उसको और एनरिच करने के लिए पैसा वगैरह भी दिया जाएगा। ये पूरे कंट्री में लागू होगा। सर्टिफिकेट जो है ये टिम्बर और नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस दोनों पे लागू होगा। तीन तरीके के सर्टिफिकेट होंगे कि जंगल को आप मैनेज कैसे कर रहे हैं, ट्री आउटसाइड द फॉरेस्ट कैसे मैनेज कर रहे हैं और कस्टडी सर्टिफिकेशन यानी कि किसको कस्टडी उसकी मिली है और उस, वो किस तरीके से कंपनी उसको ट्रीट कर रही है जंगल को। फॉरेस्ट मैनेजमेंट का certification Indian forest management standard को फॉलो करेगा जिसमें आठ क्राइटेरिया आते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो Indian forest and wood certification council जो है वो इसकी रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन होगी।
Indian Institute of Forest Management जो भोपाल के अंदर है वो इसकी ऑपरेटिंग एजेंसी होगा। फिर एक नेशनल बोर्ड भी बनाया जाएगा जो दरअसल एक क्रेडिट सर्टिफिकेट देगा, मतलब सर्टिफिकेट को जारी करेगा क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया की निगरानी के अंदर। नेशनल वर्किंग प्लान कोड की बात की जाए तो 2023 में ये प्लान लाया गया था, जिसका मेन पर्पस है साइंटिफिक तरीके से फॉरेस्ट को मैनेज करना। इसको साल 2004 में सबसे पहले अडॉप्ट किया गया था, उसके बाद 2014 में अमेंड कर दिया गया। इसमें इंडिया के फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्टैंडर्ड को शामिल किया गया है और हर एक राज्य में रूल्स को अप्लाई किया जाता है ताकि सॉइल और वाटर कंजर्वेशन के साथ साथ जो फॉरेस्ट है उसके कवर को भी हम इंक्रीज कर सके। इसके अलावा भोपाल इंडिया प्रोसेस 1998 में एक आप ये समझिए इनके द्वारा डेवलप किया गया था, जिसमें फॉरेस्ट मैनेजमेंट उस एरिया का अच्छे तरीके से इन्होंने किया था। फर्स्ट टाइम में आपका ये मतलब फर्स्ट टाइम इन्होंने 2023 के आसपास स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को इंस्ट्रक्शन जारी किए थे कि वो कॉन्टिन्यूस तरीके से जंगलों का डाटा कलेक्ट करेंगे, उसको अपडेट करेंगे सेंट्रलाइज डाटाबेस पे। कुछ और फॉरेस्ट रिलेटेड न्यूज देखी जाए तो इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर ऑर्गेनाइजेशन का फिफ्टी नाइन्थ काउंसिल अभी हेल्ड हुआ है। ये एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 1989 में सेटअप की गई थी, हेडक्वार्टर योकोहामा जापान के अंदर है। मेन पर्पस है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को अच्छे से मैनेज करना। इसमें 76 कंट्री है, इंडिया इसका मेंबर है और इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर काउंसिल जो है वो इसकी गवर्निंग बॉडी है। अगली बात करेंगे एक क्रेडिटेड कॉम्पेंसेटरी एफॉरेस्टेशन के बारे में। देखिए मैंने आपको बोला ना कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज तो ऐसे होते हैं जहाँ पे उनको कहीं ना कहीं अगर इंडस्ट्री लगानी है तो वहां पे जंगल को काटना पड़ता है। अब वो जब जंगल को काटेंगे तो उसकी भरपाई भी तो करेंगे ना सरकार को, तो कुछ पैसा देंगे सरकार को, वो पैसा चला जाएगा कैंपा फंड के अंदर। या फिर वो क्या करेंगे, अब मार्केट में ऐसा प्रोसीजर चल गया है कि सीधा सीधा वो कहीं और जहाँ के जंगल को परचेज कर लेंगे, किसी और प्राइवेट फर्म से वो उनके एरिया का जंगल खरीद लेंगे और फिर वो सरकार को वो जंगल जो है वो दे देंगे in return of that place जहाँ पे उन्होंने पेड़ काटे थे। तो दरअसल हुआ क्या, मिनिस्ट्री ऑफ कोल जो है उन्होंने हाल फिलहाल सेंट्रल गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट किया था कि हमें एक क्रेडिटेड कंपेंसेटरी एफॉरेस्टेशन के तहत पाँच सौ उनासी हेक्टेयर का आप लैंड प्रोवाइड कर दीजिए। फिर मिनिस्ट्री ऑफ कोल क्या करेगी, इस हेक्टेयर के लैंड में लगाएगी जंगल, पेड़ लगाएगी और इन पेड़ों को आगे चल के इस एरिया वाइज मतलब एरिया के हिसाब से इनको बेचेगी। कहाँ बेचेगी, उन प्राइवेट कंपनीज को जिनको कि ये खरीदना है, क्योंकि वो प्राइवेट कंपनी कहीं पे जहाँ फैक्ट्री लगा रही हैं वहां पे वो जंगल को काट रहे होंगे तो उसके कॉम्पेंसेशन के तौर पे वो इनसे ये वाला जंगल का हिस्सा खरीद लेंगे। तो एक क्रेडिटेड कॉम्पेंसेटरी एफॉरेस्टेशन जो है ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल 2022 के तहत आपका लागू किया गया था। दरअसल ये नॉन फॉरेस्ट्री यूज जो हम करते हैं किसी फॉरेस्ट वाले लैंड का, उसको उसके लिए अप्रूवल लेने के लिए काम आता है। इसमें जो गवर्नमेंट होती है या फिर जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वेजिटेशन को किसी भी खाली लैंड पे रेज करते हैं। जब वो पूरा खाली लैंड वेजिटेशन से भर जाता है तो उसको प्रोजेक्ट डेवलपर को बेच देते हैं या किसी प्राइवेट एंटिटी को बेच देते हैं जिसको उस टाइम पे जरूरत है उसकी। तो ये हो गया कॉम्पेंसेशन करना, किसी पर्टिकुलर लैंड के लैंड के बदले लैंड देना, जंगल के बदले जंगल का लैंड, है ना। प्राइवेट सेक्टर ने जंगल काटा, उसके बदले जंगल का ही लैंड खरीद के दे दिया, ये वो चीज है, ठीक है। सो द कॉम्पेंसेटरी एफॉरेस्टेशन, ये मतलब कॉम्पेंसेटरी एफॉरेस्टेशन का तरीका है। इसमें जो फॉरेस्ट लैंड को आप नॉन फॉरेस्ट्री यूज के लिए यूज करोगे, मतलब किसी और तरीके के लिए, कंपनी सेटअप करने के लिए या फिर इंडस्ट्री के लिए यूज करोगे, उसके लिए पहले आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा।
और कंपेंसेटरी एफॉरेस्टेशन अब मैंडेटरी है। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 के तहत आपको कॉम्पेंसेटरी एफॉरेस्टेशन देना ही पड़ेगा। आप सीधा इंडस्ट्री जो है वो जंगल काट के इंडस्ट्री लगा नहीं सकती, पहले उसको जंगल के बदले जंगल या फिर पैसा देना पड़ता है। ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच की बात करेंगे, वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड के द्वारा ग्लोबल फॉरेस्ट रिव्यू जो है उसको अपडेट किया गया है ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच प्लेटफॉर्म के अंदर। वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट जो है उनके द्वारा ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच को 1997 में फॉरेस्ट फ्रंटियर इनिशिएटिव के पार्ट के तौर पर सेटअप किया गया था, जिसमें बहुत सारे एनजीओ जो हैं वो दरअसल हर एक मतलब जगह पे जंगलों की क्या स्थिति है उसकी इंफॉर्मेशन को अपडेट करते हैं। साल 2019 के हिसाब से अगर देखा जाए तो 82 कंट्री इसका हिस्सा है, इंडिया भी इसका पार्ट है। वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मेन पर्पस है लोगों की नीड्स को भी ध्यान रखना, क्लाइमेट का भी ध्यान रखना और जंगल का भी ध्यान रखना, जंगल को और ज्यादा रिस्टोरेटिव बनाना। अगली बात करेंगे कोलैबोरेटिव पार्टनरशिप ऑन फॉरेस्ट के बारे में। इनके द्वारा joint call to action for the forest जो है इसको लॉन्च किया गया। 2030 तक हम फॉरेस्ट को और ज्यादा प्रोएक्टिव तरीके से कंजर्व करने की कोशिश करेंगे। ये जो आपकी पार्टनरशिप है इसको 2001 में सेटअप किया गया था। ये यूनाइटेड नेशन के इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल के द्वारा सेटअप की गई वॉलंटरी पार्टनरशिप है जंगल के मैनेजमेंट के लिए। इसका मेन पर्पज है हर टाइप के जंगल का कॉन्ट्रीब्यूशन जो है उसको इंक्रीज करना, उसमें एनरिचमेंट लेके आना और सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना। अब बात करेंगे वेटलैंड के सेक्टर की, जिसमें सबसे पहली न्यूज है first international treaty to protect the high seas. देखिए यूनाइटेड नेशन के द्वारा वर्ल्ड की सबसे पहली इंटरनेशनल ट्रीटी हाई सीज को प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार की गई है। अब हाई सीज क्या होता है इसको यहाँ से समझिए। देखिए ये तो हो गया कोस्ट का एरिया है ना, जहाँ पे आपका समुद्र तट लगता है। इस कोस्ट एरिया से 12 नॉटिकल माइल पे जब आप चले जाते हैं पानी के अंदर तो वो आता है टेरिटोरियल एरिया। इस जगह पे पूरे मान के चलिए हमें इंडिया का ही बॉर्डर है ना, 12 नॉटिकल माइल का जो एरिया होगा वहां पे इंडिया की पूरी सॉवरेंटी है, इंडिया जो चाहे यहाँ पे कर सकता है। उसके बाद इसके आगे का 200 नॉटिकल माइल का जो एरिया है वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, इंडिया किसी भी तरीके का इकोनॉमिक एक्टिविटी इस एरिया में कर सकता है, इंडिया के इसमें सोवरन राइट रहेगा। अब 200 नॉटिकल माइल से आगे का जो एरिया है ये होता है हाई सी का एरिया। इसी के आप बोल सकते हैं कंजर्वेशन के लिए आपका ये जो नया ट्रीटी है ये साइन किया गया है, इसको हाई सी कहते हैं। और एक चीज ध्यान रखिएगा कि कॉन्टिनेंटल शेल्फ जहां तक जाएगा, टेरिटोरियल सी से लेकर जहां तक कॉन्टिनेंटल शेल्फ जाएगा, एक्चुअल में हर एक कंट्री का वहां तक सोवरन राइट्स होता है समुद्र में पाए जाने वाले नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर। इस एरिया को जो आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से आगे का एरिया है इसको एक्सटेंडेड कॉन्टिनेंटल शेल्फ कहते हैं, और जहां तक कॉन्टिनेंटल शेल्फ खत्म नहीं होती वहां तक आता है। अब बात करेंगे इस ट्रीटी के बारे में। ये treaty intergovernmental conference on marine biodiversity of area beyond natural jurisdiction के द्वारा अडॉप्ट की गई है। इसका मेन पर्पस है कि ओशियन जो है उनके फ्यूचर, उनको फ्यूचर जनरेशन के लिए प्रोटेक्ट करके रखना। इसको United Nation convention on law of sea के अंडर अडॉप्ट किया गया है, जो एक कन्वेंशन है। ये लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है। ये दरअसल 60 कंट्री जब इसको रेटिफाई कर देंगे ये ट्रीटी आपकी इन्फोर्स हो जाएगी। इसमें वही बात की गई है कि जो सीज, हाई सी का एरिया है वहां पे पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। अगर कोई पॉल्यूशन करता है तो उसको पॉल्यूशन का पैसा देना पड़ेगा। पार्टी को जो एनवायरमेंटल इंपैक्ट है समुद्र के ऊपर क्लाइमेट चेंज के, उसको हाईलाइट करना पड़ेगा, उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। ओशन मैनेजमेंट, ओशन एसिडिफिकेशन को मैनेज करना, क्लाइमेट चेंज का उस पर इंपैक्ट स्टडी करना, ये सब चीजें कम्युनिटी के पार्टिसिपेशन से इस जगह पे की जाएंगी। इसके अलावा मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया जो होते हैं इंटरनेशनल वाटर्स में, उनको सेटअप करके हाई सीज के अंदर भी उन एरियाज को प्रिजर्व कर रखा जाएगा।
फिर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को सेटअप किया जाएगा ताकि ट्रीटी जो है वो और अच्छे से इंप्लीमेंट हो सके। कोरल रीफ ब्रेक थ्रू की बात करेंगे। इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव के द्वारा कोरल रीफ ब्रेक थ्रू जो है इसको लॉन्च किया गया। ये दरअसल global fund for coral reef और हाई लेवल क्लाइमेट चैंपियन दोनों ने मिलकर लॉन्च किया है। इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव की बात करें तो एक ग्लोबल पार्टनरशिप है जिसमें नेशंस, अलग अलग देश और ऑर्गेनाइजेशन शामिल है। 1994 में इसको सेटअप किया गया था। सेटअप के टाइम इंडिया इसका पार्ट नहीं था, लेकिन आज के टाइम पे इंडिया इसका पार्ट है। मेन पर्पस है कोरल रीफ को पूरे विश्व में प्रोटेक्ट करना, तो इसके लिए global fund for coral reef coalition भी सेटअप किया गया है जो पैसा रिलीज करता है कोरल रीफ के प्रोटेक्शन के लिए। कोरल रीफ ब्रेक थ्रू की बात करें तो इसका मेन पर्पस यही है कि जो आपके शैलो वाटर ट्रॉपिकल एरिया में कोरल रीफ पाए जाते हैं उनके एक्सटिंक्शन को रोकना। एक टारगेट है कि एटलीस्ट एक सौ पच्चीस हजार किलोमीटर स्क्वायर का जो एरिया है वहां पे कोरल रीफ का एक्सटिंक्शन नहीं होना चाहिए ट्रॉपिकल एरियाज के अंदर। कुछ और एक्शन प्लान है जैसे कि जो लोकल ड्राइवर है जिनकी वजह से कोरल रीफ को लॉस होता है उसको कंट्रोल करना। फिर इसके अलावा कोरल रीफ कंजर्वेशन के लिए थर्टी बाय थर्टी के टारगेट को और ज्यादा एनहांस किया जाएगा। थर्टी बाय थर्टी का टारगेट याद कीजिए, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के अंदर जो आपका Kunming Montreal global biodiversity framework था उसका टारगेट थ्री क्या बोलता है कि थर्टी परसेंट तक का टेरेस्ट्रियल और इनलैंड वाटर का जो एरिया है और मैरीन एरिया है उसको दो हज़ार तीस तक हम कंजर्व करेंगे। तो इसका पार्ट बन गया ये कोरल रीफ इनिशिएटिव। इसके अलावा हम लोग इनोवेटिव सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे ताकि जो भी रीफ अभी खत्म हो चुकी हैं, डिग्रेड हो चुकी हैं, उनको दोबारा से रिस्टोर किया जा सके। इसके लिए बारह बिलियन डॉलर जो है वो दो हज़ार तीस तक रेज किए जाएंगे पब्लिक और प्राइवेट सोर्सेज से। कोरल रीफ की बात करते हैं। दरअसल देखिए मैरीन यानी कि समुद्र के अंदर इनवर्टिब्रेट इनवर्टिब्रेट एनिमल्स पाए जाते हैं। इनका जो स्केल्टन होता है वो बहुत ज्यादा हार्ड होता है, तो जब इनकी डेथ होती है तो इनके स्केल्टन से सिक्रीट होता है कैल्शियम कार्बोनेट। तो जब ये मरते हैं तो एक जगह पे कैल्शियम कार्बोनेट सिक्रीट करते हैं, दूसरे वाले दूसरे वाले जो कोरल है वो इन्हीं के ऊपर आके फिर से रहने लग जाते हैं। इस तरीके से वो भी मरते हैं, फिर से कैल्शियम कार्बोनेट जमा हो गया, तो ये कॉलोनी टाइप बन जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट डिपॉजिट होता रहता है, अगली जनरेशन उसके ऊपर रहती रहती है। तो ये कॉलोनी बना लेते हैं जिसमें हंड्रेड और thousand of tiny individual corals रहते हैं। इन कोरल्स को पॉलिप कहा जाता है और सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ वर्ल्ड का जो कोरल रीफ है वो पैंतालीस कंट्रीज में आता है, जिसमें आपका Australia, Indonesia, Philippine, Maldives, Fiji ये सब आते हैं। इंडिया में gulf of Kutch, gulf of Mannar, Andaman Nicobar और लक्षद्वीप ये एरिया है जहां पे कोरल्स पाए जाते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज के द्वारा आर्टिफिशियल रीफ को प्रमोट किया जा रहा है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंडर। अभी आर्टिफिशियल रीफ क्या है, देखिए मैंने बोला ना कैल्शियम कार्बोनेट पे ही उनकी कॉलोनी बनती है, तो हम लोग क्या करेंगे, समुद्र के अंदर कैल्शियम कार्बोनेट का कॉलोनी बना के छोड़ देंगे ताकि वो वहां पे आके रहना शुरू कर दे। तो हमने आर्टिफिशियल तरीके से रीफ बना दिया। ये रीफ आपका प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत बनाया जाएगा इंडिया के अंदर। अब बात करेंगे स्टैगहॉर्न कोरल की। देखिए ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है आईयूसीएन के अंदर। एक सर्वे किया गया जिसमें पाया गया कि ये जो आपके स्टैगहॉर्न कोरल हैं जो कि कैरेबियन के अंदर पाए जाते हैं, इनमें बहुत सारा जेनेटिक वेरिएशन आया है जिसके कारण ये व्हाइट बैंड नाम की बीमारी से अब जूझने की कैपेसिटी रखते हैं। ये one of the most important coral है जो कैरेबियन के अंदर पाए जाते हैं। इसके अलावा पांच हजार साल से इन्होंने अपने अंदर एक कैपेसिटी डेवलप करी है कि ये बीमारी से जूझ सकते हैं और ये डेंस ग्रुप में रहते हैं जिनको थिकेट कहा जाता है। ये अपना जो खाना है वो एल्गे से बनाते हैं। अब देखिए कोई भी जो कोरल होता है उसके अंदर एल्गे रहता है जिसको बोलते हैं जूजैंथले एल्गी। अब देखिए कोरल अपना खाना खुद नहीं बनाते, एल्गे खाना बनाता है और एल्गे को सपोर्ट देता है कोरल, कोरल एल्गे को प्रोटेक्ट करता है।
तो दोनों मिल बांट के रहते हैं। ये कौन सा रिलेशनशिप हुआ? म्यूचुअल रिलेशनशिप हुआ, है ना। सो फोटोसिंथेटिक एल्गे जो है ये कोरल के सेल के अंदर यहाँ पे भी रहते हैं और उनको खाना प्रोवाइड करते हैं। अगली बात करेंगे कौन कौन से वेटलैंड आपके न्यूज के अंदर है। सीधा चलते हैं टॉपिक पे, नाम देखते रहेंगे। चिलिका लेक आपके उड़ीसा के अंदर है, ये भी न्यूज में थी। चिलिका लेक एशिया की सबसे बड़ी ब्रैकिश वाटर लेक है, विश्व की सेकंड लार्जेस्ट कोस्टल लेगून है। लेगून क्या होता है? अच्छा, मुझे कमेंट सेक्शन में लेगून और लेक के अंदर ना डिफरेंस बताइए जरा, अगर नहीं पता तो इस पे आपको मैं सेपरेट वीडियो बना के दूंगी। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहला Indian wetland of international importance जो है वो रामसर साइट, रामसर कन्वेंशन के तहत जो हुआ था ये convention, wetland of international importance जब डिक्लेयर किया गया था रामसर कन्वेंशन के अंदर, उसके टाइम, उस टाइम पे सबसे पहली इंडियन साइट यही बनी थी जो उसमें डिक्लेयर की गई थी 1981 में। इसके अलावा ये एशिया की सबसे पहली साइट है जो कि मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड से 2002 से बाहर निकाली गई। देखिए, रामसर कन्वेंशन के तहत जो वेटलैंड है उनको कंजर्व करने की साइट्स की लिस्ट बनाई जाती है। वो साइट्स जो सबसे ज्यादा डेंजरस हैं उनको फिर रखा जाता है मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में। तो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में चिलिका लेक को भी रखा गया था, लेकिन 2002 में इसको बाहर निकाल दिया गया, विच मीन्स कि चिलिका लेक ने अपने आप को रिस्टोर कर दिया, उसका जो थ्रेट था वो धीरे धीरे करके खत्म हो गया। अभी भी इंडिया की कुछ दो साइट्स हैं जो कि इस मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड का हिस्सा है। एक का नाम मैं आपको बताती हूँ लोकतक लेक मणिपुर, दूसरी का नाम आप कमेंट सेक्शन में बताइए जो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में आती है। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड रजिस्टर होता है जो वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस या रामसर कन्वेंशन के अंदर बनाया जाता है, और ये उनके लिए होता है जो वेटलैंड साइट बहुत ज्यादा थ्रेट में होती है। इसके अलावा चिलिका लेक की बात की जाए तो यहाँ पे कलीजाई टेम्पल है जो इसके बिल्कुल पास में स्थित है। इसमें इरावती डॉल्फिन पाई जाती है जो कि इरावती नदी में भी मिलती है और ये इंडेंजर्ड है आईयूसीएन के अंदर। पुलिकत लेक की बात करें तो यहाँ पे लेसर फ्लेमिंगो जो है वो लगभग छह साल बाद देखने को मिले हैं। Lesser flamingo near threatened species है, ये रेयर माइग्रेटरी बर्ड है जो कि सब सहारा इलाका जो है, सब सहारा वाला इलाका अफ्रीका का, वहां से इंडिया की तरफ आते हैं। ये कहाँ है आपकी लेक? ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे है। ये सेकंड सबसे बड़ा ब्रैकिश वाटर का लेगून है। देखिए सबसे बड़ा तो हो गया चिलिका, सेकंड कौन सा हो गया आपका पुलिकत। ये एक रामसर साइट है। इसके अलावा यहाँ पे अरानी, कलंगी, स्वर्णमुखी नदियां जो है वो इसमें जाके मिलती हैं। इसके आसपास बैरियर आइलैंड भी है, barrier island of Sriharikota. Sriharikota का आइलैंड वही है जहां से आपका जो इसरो के साइट्स हैं, इसरो के मतलब सैटेलाइट हैं, वो छोड़े जाते हैं। अब बात करेंगे डल लेक की। डल लेक जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है। इसको श्रीनगर का ज्वेल भी कहा जाता है, जहां पे बहुत सारी डेड फिशेज देखने को मिली हैं हाल फिलहाल। और ये जेहलम नदी का ही एक मतलब हो सकते हैं टूटा हुआ अंग है ये जो आपकी डल लेक है। इसमें जो फ्लोटिंग गार्डन्स हैं उनको राड कहा जाता है कश्मीरी में, और इसमें आपको शिकारा बोट जो है चलती फिरती मिलेंगी। अगली बात करेंगे भोज वेटलैंड मध्य प्रदेश की। एनजीटी ने यहाँ पे किसी भी तरीके की बोटिंग को बंद कर दिया है। तो भोज वेटलैंड मध्य प्रदेश के अंदर जो बनाया गया है ये मैन मेड रिजर्वायर है। इसमें एक अपर लेक है जिसको भोजताल कहते हैं, लोअर लेक है सिंपली, और इसके अलावा 2002 में इसको रामसर साइट भी डिक्लेयर किया गया था। अब बात करेंगे वेमनाड और कोल वेटलैंड की जो कि केरला के अंदर है। यहाँ पे कोम्बोडा फुरकुटा यानी कि पिंक ब्लूम जो कि एक बहुत मैसिव फ्लावर्स होते हैं वो देखने को मिले हैं। अब देखिए देखने को तो बहुत सुंदर लगता है कि ऐसा पिंक कलर का फ्लावर पूरी लेक में बिछा हुआ है, लेकिन दरअसल जितने ये फ्लावर ऊपर होंगे उतना ज्यादा नीचे फिशेस वगैरह को सांस लेने में दिक्कत होगी। तो ये एक नया थ्रेट है जो कि वहां के लोकल स्पीशीज को देखने को मिल रहा है, खास करके पानी के अंदर। और ये लार्जेस्ट ब्रैकिश लेक है केरला की जो आपकी कोल वेटलैंड या वेम्बलैंड है। और ध्यान रखिएगा ये हमारी लॉन्गेस्ट लेक भी है इंडिया की। अब बात करेंगे कि दस नदियां इसमें दरअसल बहती हैं और इस दस नदियों के बहने के साथ साथ यहाँ पे वेम्बनाड जो है इसका एक पार्ट है कुट्टनाड। अब ध्यान रखिएगा कुट्टनाड जो पार्ट है ये दरअसल यहाँ पे एग्जॉटिक फिश वेराइटी वाला पार्ट है। ये वो एरिया है कुट्टनाड का जहाँ पे जो आपका समुद्र का स्तर है उस समुद्र के स्तर से नीचे है आपका लैंड। जितना समुद्र का लेवल होगा उससे लेवल से नीचे आपका लैंड है। तो इसीलिए कहा जाता है कि ये पैडी फील्ड है जहाँ पे राइस को उगाया जाता है और ये बिलो सी लेवल है। ये सेंट्रल एशियन फ्लाईवे का हिस्सा भी है और यहाँ पे स्पॉट बिल्ड पेलिकन भी असम के बारे में असम गवर्नमेंट ने यहाँ पे वाटर स्पोर्ट की एक्टिविटी को यहाँ पे अलाउ कर दिया है। ये एक तरीके की फ्रेश वाटर लेक है और सबसे बड़ी लेक या फिर बील है जो Brahmaputra valley of lower Assam में पाई जाती है। ये रामसर साइट भी है, इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। यहाँ पे बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा कंवर ताल की बात की जाए तो ये बिहार के अंदर है जो कि ड्राई हो रही है, सूख रही है। ये फ्रेश वाटर नेचुरल वेटलैंड है। यहाँ पे गंडक, बिया और करे नाम की नदियां बहती हैं। ये सेंट्रल एशियन फ्लाईवे का पार्ट भी है। सेंट्रल एशियन फ्लाईवे दरअसल है क्या, सेंट्रल एशिया के एरिया से बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड जो रास्ता फॉलो करते हुए आते हैं उसी को बोलते हैं central Asian flyway. Oxbow lake है ये, यहाँ पे ऑक्सबो लेक क्या होती है ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा, तो ध्यान रखिएगा ये रामसर वेटलैंड साइट भी है, 2020 में डिक्लेयर की गई है। कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश के अंदर है। कोलेरू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करने की बात की जा रही है। ये सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है हमारे इंडिया की। कृष्णा और गोदावरी सिस्टम नदियां जो है वो यहीं पे गिरती हैं। इसके अलावा ये रामसर साइट भी है, यहाँ पे बहुत सारा फ्लोरा फोना पाया जाता है। सुंदरबन वेस्ट बंगाल की अगर बात की जाए तो सुंदरबन जो है वो मतलब काफी ज्यादा डैमेज हो रहा है क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। इंडिया और बांग्लादेश दोनों में ही आता है, तो इंडिया बांग्लादेश के अंदर ये ग्लोबल कॉमन है, मतलब कॉमन है एक तरीके से। इसका लोकेशन अगर देखा जाए तो इंडिया में 40% आता है, बांग्लादेश में 60% आता है। यहाँ पे गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना की जो नदियां हैं वही इसका डेल्टा बनाती है सुंदरबन का। वर्ल्ड का सबसे बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट है आपका सुंदरबन। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी हिस्सा है, रामसर साइट भी है। यहाँ पे बहुत सारे फौना पाए जाते हैं। इसमें थ्रेट क्या है, फ्लड्स के कारण, अर्थक्वेक के कारण, साइक्लोन के कारण ये मैंग्रोव का एरिया डिस्टर्ब हो रहा है। अगली बात करेंगे कुछ बायोडाइवर्सिटी रिलेटेड न्यूज की। सबसे पहले ऑपरेशन कच्छाप। देखिए कछुओं के लिए चलाया जाने वाला ये ऑपरेशन है, ये चीज ध्यान रखिएगा। डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस के द्वारा ये कछुआ छाप नाम का जो ऑपरेशन चलाया गया, इसके तहत बहुत सारा इलीगल ट्रेड जो होता है आपका कछुओं का, टर्टल्स का, उसको रोकने की कोशिश की गई है। इंडिया में बहुत सारे टर्टल्स की डाइवर्सिटी पाई जाती है, खास करके टर्टोइज और फ्रेश वाटर टर्टल बहुत मिलते हैं गंगा की नदी के सिस्टम के अंदर। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस के अंदर आपका ये ऑपरेशन कच्छाप चलाया गया था। ध्यान रखिएगा ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का ही ऑपरेशन है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट का नहीं है। अगली बात करेंगे क्रिप्टोबायोसिस की। साइंटिस्ट जो है उन्होंने एक माइक्रोस्कोपिक वॉर्म जो है उसको दोबारा से जीवन दान दे दिया। अब ध्यान रखिएगा साइबेरिया के अंदर परमाफ्रॉस्ट रीजन जहाँ पे बर्फ जमी रहती है वहां पे छियालीस हजार साल तक एक माइक्रोस्कोपिक वॉर्म था जो कि पूरी एक ऐसी स्टेट में चला गया था जिसको कहते हैं क्रिप्टोबायोसिस। ये वो स्टेट होती है जहाँ पे किसी भी तरीके का साइन ऑफ लाइफ उस जीव के अंदर हमें देखने को नहीं मिलता है और ऐसा लगता है कि उसकी मेटाबॉलिज्म एक्टिविटीज जो है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है क्योंकि वो स्टैंड स्टिल हो चुका है, उसके ऊपर बर्फ जम चुकी है। लेकिन साइंटिस्ट ने दोबारा से इसको जीवन दान दे दिया है, इसीलिए आपका क्रिप्टोबायोसिस टर्म जो है वो न्यूज के अंदर है। अगली बात करेंगे फैकल्टेटिव पार्थेनोजेनेसिस के बारे में। देखिए एक तरीके का इंसिडेंट है जो कि मतलब क्रोकोडाइल में देखने को मिला है। सबसे पहला इंसिडेंट ये क्रोकोडाइल में देखने को मिला और ये वर्जिन बर्थ का इंसिडेंट है, मतलब कि एक फीमेल क्रोकोडाइल ने एक बच्चे को जन्म दिया लेकिन उसके लिए मेल क्रोकोडाइल के स्पर्म की जरूरत नहीं पड़ी। ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग स्पीशीज का टाइप नहीं है, इसको कहते हैं फैकल्टेटिव पार्थेनोजेनेसिस। एक तरीके का फीमेल का जो एग सेल है वो बेबी में अपने आप डेवलप हो जाता है without having the help of male sperm cell. ये प्रोसेस आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एनवायरमेंटल dna की बात की जाए साइंटिस्ट के द्वारा एनवायरमेंटल dna की मदद से डी विंटन गोल्डन मोल जो है उसको डिस्कवर किया गया है। दरअसल एक आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड ये स्पीशीज है, ये कंप्लीटली ब्लाइंड होता है। एनवायरमेंटल dna की टेक्निक से इसको कैसे पाया गया? एनवायरमेंटल dna की टेक्निक का मतलब ये है कि अगर आप कहीं पर लुप्त भी हो गए हैं तो एनवायरमेंट के अंदर आपके dna की मौजूदगी होना, उस dna को कलेक्ट करके कंपेरिजन करके फिर स्पीशीज का पता लगाया जाता है। तो इसमें एनवायरमेंटल dena जो है ये न्यूक्लियर होता है या फिर माइटोकॉन्ड्रियल dena भी हो सकता है जो किसी एनवायरमेंट के द्वारा, किसी ऑर्गेनिज्म के द्वारा एनवायरनमेंट में रिलीज के कारण ट्रॉपिकल एरिया में जो मैरीन स्पीशीज रहते हैं वो अब इक्वेटर से पोल्स की तरफ जा रहे हैं या फिर टेम्परेट एरिया की तरफ जा रहे हैं। इसी तरीके से टर्म है बोरेलाइजेशन, जिसमें टेम्परेट एरिया के जो स्पीशीज है क्लाइमेट चेंज की वजह से वो आर्कटिक और पोलर के इलाकों में जा रहे हैं। अगली बात करेंगे India National Centre for Ocean Information Service के बारे में। यहाँ पे आ, मतलब क्लाइमेट चेंज का स्टडी कंडक्ट किया गया है। ये जो सेंटर है इसको 1999 में सेटअप किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर, और इसका मेन पर्पस है ओशन के डाटा को ऑब्जर्व करना, उस पर क्लाइमेट चेंज को स्टडी करना और उसके लिए रिसर्च पेपर वगैरह निकालना। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के जो सेक्रेटरी हैं वो इसके हेड पर्सन रहते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के। इसके अलावा अर्ली वार्निंग सिस्टम जो होता है सुनामी का, उसके बारे में भी ये आप कह सकते हैं रिपोर्ट देता है ये इन्फॉर्मेशन सर्विस सिस्टम जो है। इसके अलावा ओशन की इन्फॉर्मेशन, उसके रिसर्च, उसके ओशनोग्राफी की स्टडी के थीसिस, ये सब में मदद करता है। First census of water body की बात करेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा ऑल इंडिया रिपोर्ट निकाली गई है, जिसको पहला सेंसस कहा जा रहा है वाटर बॉडीज का। जितनी भी वाटर बॉडी है हमारे यहाँ पे उन सब का स्टडी इसमें किया गया, सबका मतलब डाटाबेस जो है वो तैयार करके रखा गया। इसके अलावा sixth minor irrigation sensor census भी हाल फिलहाल में निकाला गया था, उसको भी इसके साथ मिलकर मतलब रिपोर्ट को कन्वर्ज कर दिया गया। इसमें पाया गया कि हमारे यहाँ पे जितने भी मतलब वाटर बॉडीज पाई जाती हैं उसमें 97% के आसपास रूरल एरिया में मिलती हैं। सबसे ज्यादा वाटर बॉडी वेस्ट बंगाल के अंदर है, सेकंड उत्तर प्रदेश के अंदर है, कहाँ पे सबसे कम है सिक्किम के अंदर। इसके अलावा मैन मेड वाटर बॉडी सबसे ज्यादा है, नेचुरली सबसे कम है। अब बात करेंगे मिष्टी नाम की स्कीम की। मिष्टी जो है ये mangrove initiative for shoreline habitat and tangible income नाम का इनिशिएटिव है, जो कि वर्ल्ड ENVIRONMENT डे के मौके पर 2023 में लॉन्च किया गया। देखिए नाम से क्लियर है, इसका मेन पर्पस है मैंग्रोव फॉरेस्ट को रिस्टोर करना, ताकि मैंग्रोव के इलाके से हम लोग कोस्टल एरिया को प्रोटेक्ट कर सके। 100 करोड़ का इसका फंड है, 80% इसकी कॉस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रहेगी, 20% स्टेट गवर्नमेंट की रहेगी। अगली बात करेंगे रिवॉर्ड प्रोग्राम की। रिवॉर्ड प्रोग्राम का फुल फॉर्म है rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development. मतलब हम लोग वाटरशेड को जो एरिया है उसको भी प्रिजर्व करेंगे, उससे एग्रीकल्चर को रिवाइव करेंगे इनोवेटिव तरीके से। ये रिवॉर्ड प्रोग्राम वर्ल्ड बैंक के द्वारा असिस्ट किया जाने वाला वाटरशेड डेवलपमेंट प्रोग्राम है और 2021 से लेकर 26 तक चलाया, चलाया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति इसको इंप्लीमेंट करेगी, डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज की नोडल मतलब डिपार्टमेंट है। इसका मेन पर्पस यही है कि वाटरशेड मैनेजमेंट को सिलेक्टिव एरिया में अच्छे तरीके से मजबूत करना और इसमें कर्नाटका और ओडिशा जो है वहां पे प्रेजेंटली इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो wild life institute of India news में था, 1982 में सेटअप किया गया था, मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT के अंदर काम करता है, जिसका मेन पर्पस क्या है वाइल्ड लाइफ रिसर्च को कंडक्ट करना, बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना, इंडेंजर्ड स्पीशीज के बारे में प्रोटेक्शन देना। इसका हेडक्वार्टर देहरादून के अंदर है। इसकी रिपोर्ट्स की बात करें तो स्टेट ऑफ इंडियाज बर्ड्स 2023 की रिपोर्ट रिलीज की गई है इनके द्वारा। इसमें जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है उसने wild life institute of India को साथ में ज्वाइन किया है रिपोर्ट के लिए। इसमें बताया गया कि कैसे बर्ड स्पीशीज रिचनेस जो है वो हमारे देश के अंदर रिड्यूस हुई है, बर्ड्स की संख्या आर्कटिक में भी कम हुई है और कहाँ कहाँ पे कौन कौन से बर्ड्स इंडिया के अंदर इंडेंजर्ड हैं, जैसे इंडियन स्किमर हो गया, ब्लैक बिली टर्न हो गया। क्रिटिकली इंडेंजर्ड में बात किया गया है बंगाल फ्लोरिकन और आपका बे पॉर्कट, ये सब आपके इंडेंजर्ड और क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आते हैं। अगली बात करेंगे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की। इसको 1916 में सेटअप किया गया था। दरअसल इसका जो मेन आप कह सकते हैं बैकग्राउंड है एस्टेब्लिशमेंट का, वो चलता है इंडियन म्यूजियम के बाद, इंडियन म्यूजियम के साथ। इंडियन म्यूजियम को कोलकाता के अंदर 1875 में जब सेटअप किया गया तो वहीं पे जूलॉजिकल सेक्शन बनाया गया। उसके बाद 1916 में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को अलग से सेटअप कर दिया गया। मेन पर्पस यही है इसका, जितने भी एनिमल्स हैं उनकी डॉक्यूमेंट्री तैयार करना, उनका क्लासिफिकेशन करना, उनके बारे में नेमिंग करना। इसका हेडक्वार्टर कोलकाता के अंदर है। ये दरअसल एक डेजिग्नेटेड, डेजिग्नेटेड रिपोजिटरी है जो नेशनल जूलॉजिकल कलेक्शन के तौर पर काम करती है। इसमें नेशनल बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 को इंप्लीमेंट करने की जिम्मेदारी भी दी गई है। इसकी रिपोर्ट्स की बात करें तो फ्लोरा एंड फोना डाटाबेस नाम की इसने रिपोर्ट निकाली थी, जिसमें और ये लिस्ट जो है ये दरअसल मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट को इनके द्वारा सबमिट की गई और जिसमें ये पाया गया कि किस तरीके से यहाँ फ्लोरा और फोना इंडिया में चेंज हो रहा है। देखिए फ्लोरा यानी कि आपके पेड़ पौधे, उनके बारे में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी वो बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया को दी गई थी कलेक्ट करने की डाटा, और एनिमल की information zoological survey of India ने कलेक्ट की है। मैक्सिमम फ्लोरा और फोना हमारे यहाँ पे केरला के अंदर पाया जाता है। अब कौन कौन सा फोना यानी कि कौन कौन से जानवर आपके डिस्कवर किए गए हैं। मेघालय के अंदर आपका एक बैट डिस्कवर हुआ है जिसका नाम है मोनियोपेट्रस फिलिपिस। इसके अलावा बैम्बू ड्वेलिंग बैट जिसका नाम है ग्लिच पोरस, वो भी डिस्कवर हुआ है। अरुणाचल प्रदेश में सेला मकैक जो है वो डिस्कवर की गई है। सेला पास है अरुणाचल प्रदेश के अंदर, जहाँ पे सेला टनल भी बनाई गई है, तो ये ध्यान रखिएगा सेला मकैक पूछा जा सकता है ना। इसके अलावा मैकाका लुकगनिस जो कि एक मैकैक है वो भी वहां पाई गई है। नारकोंडम आइलैंड ऑफ अंडमान के अंदर आपका फिसेडिया जेंथुबिया नाम का फ्लाई कैचर देखने को मिला है। इसके अलावा कुछ फ्लोरा यानी कि पेड़ पौधे डिस्कवर किए गए, जैसे कि क्लेंथ लैमलॉस जो कि एक जाफू माउंटेन रेंज कोहिमा नागालैंड के अंदर पाया जाने वाला पेड़ है। इसके अलावा नांदेवी पुष्कर नाम का आप बोल सकते हैं फौना उत्तराखंड में मिला है। फिर आपका नीलगिरिया जो है वो वेस्टर्न घाट में पाया गया है, ये भी एक तरीके का फ्लोरा है, सॉरी ये सब फ्लोरा ही है, मतलब पेड़ पौधे हैं। अगली बात करेंगे 75 एंडेमिक बर्ड्स ऑफ इंडिया नाम की रिपोर्ट जो भी जो कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा ही निकाली गई है। एंडेमिक स्पीशीज वो होते हैं किसी भी प्लांट और एनिमल को कहा जाता है तब एंडेमिक जब वो किसी एक्सक्लूसिव पर्टिकुलर एरिया में ही मिलते हैं, मतलब एक्सक्लूसिव तौर पर केवल उसी पर्टिकुलर एरिया में पाए जाएंगे। तीन एंडेमिक स्पीशीज हैं जो कि पिछले कुछ दशकों में यहाँ देखने को नहीं मिले हैं। एक है मणिपुर बुश क्वेल, एक है हिमालयन क्वेल, एक है जर्डन कर्सर। तीन ऐसे स्पीशीज हैं जिनको क्रिटिकली इंडेंजर्ड बोला है आईयूसीएन ने, हिमालयन क्वेल, जर्डन कर्सर और आपका गोइन लोचिलिया। ये ध्यान रखने आपको नाम, ठीक है। अब बात करेंगे कुछ और स्पीशीज जो कि अंडमान निकोबार आइलैंड में एंडेमिक है, जैसे कि आपका Nicobar megapode, Nicobar serpent eagle, Andaman crake और अंडमान बार्न आउल। अगली बात करेंगे world wide fund for nature के बारे में। ये एक इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, 100 साल से लगभग काम कर रही है। इसका मेन पर्पस है कि कम्युनिटीज के साथ मिलकर इनोवेटिव सॉल्यूशन देना ताकि वाइल्ड लाइफ को और प्लेसेस को प्रोटेक्ट किया जा सके। 1961 में इसको स्टेब्लिश किया गया था वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के तौर पर, और आईयूसीएन का जो हेडक्वार्टर है वो तब मॉर्गिस स्विट्जरलैंड में सेटअप किया गया था। बाद में इसका नाम बदल दिया गया, world wide fund for nature कर दिया गया 1985 के अंदर। तब इसका हेडक्वार्टर अब ग्लैंड स्विट्जरलैंड के अंदर है। ये दरअसल अर्थ आवर नाम का मूवमेंट भी कंडक्ट करवाते हैं। 2007 में इन्होंने सबसे पहले कंडक्ट करवाया था। इसमें सिडनी के अंदर लाइट्स को एक दिन के लिए ऑफ करवाया जाता है, कुछ टाइम पीरियड के लिए, कुछ घंटों के लिए, ठीक है। और अब ये मार्च में हर जगह पे लोकल टाइम पे बंद कर दी जाती है लाइट्स, ताकि हम लोग एनर्जी को कंजर्व कर सके। इसी को अर्थ आवर कहा जाता है। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है world wide fund for nature की, जैसे सबसे पहले लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट 2022 की, ये लिविंग प्लेनेट इंडेक्स भी निकालते हैं। इसमें जो भी वर्ल्ड की बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसके पॉपुलेशन ट्रेंड को स्टडी किया जाता है, उसके बारे में रिपोर्ट निकाली जाती है। इसके अलावा कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के जो टारगेट है वो भी रिपोर्ट में अचीव करने के लिए अडॉप्ट किए जाते हैं। इसके अलावा उसके बारे में भी सेटअप करते हुए रिपोर्ट को तैयार किया जाता है। Highest cost of cheap water report भी इनके द्वारा निकाली जाती है, ये ध्यान रखेंगे। अगली बात करेंगे हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट टॉपिक की, जिसमें सबसे पहली न्यूज़ है framework for acceptance of green deposit. देखिए आरबीआई के द्वारा ये निकाला गया है। ग्रीन डिपॉजिट क्या होता है? ये किसी भी तरीके का आपने बैंक में डिपॉजिट दिया, ठीक है, वो ग्रीन डिपॉजिट तब बनेगा जब उस पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा और उसका जो आपका पैसा है वो कहाँ पे यूज होगा, वो पैसा यूज होगा ग्रीन फाइनेंस में, मतलब उस एक्टिविटीज में या उन इंडस्ट्रीज में जहाँ पे कि ग्रीन प्रोजेक्ट लगाए जा रहे हैं जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें कुछ हाईलाइट दिए गए हैं कि ये फ्रेमवर्क जो है ये कैसे काम करेगा, मतलब कौन कौन सी एंटिटी है जो ग्रीन डिपॉजिट ले सकती हैं। जैसे आपका शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक हो गया जिसमें स्मॉल फाइनेंस बैंक आते हैं, local area bank, small finance bank आते हैं, लेकिन इसमें regional rural bank, local area bank और पेमेंट बैंक ये ग्रीन फाइनेंस को एक्सेप्ट नहीं कर सकते, सॉरी ग्रीन डिपॉजिट को एक्सेप्ट नहीं कर सकते। डिपॉजिट कौन देता है? हमारे जैसी पब्लिक देती है ना बैंक के अंदर। इसके अलावा जो भी deposit taking non banking financial company है जो आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड है वो भी ये ग्रीन डिपॉजिट ले सकती हैं। इंडियन रुपीज में ही ये लिया जाएगा। ग्रीन डिपॉजिट जो है उसको लेना कंपल्सरी नहीं है। इसके अलावा किसी भी कंपनी, मान के चलो कोई बैंक है ना, उसके पास ग्रीन डिपॉजिट आया नहीं, लेकिन उसने फाइनेंस पहले ही कर दिया ग्रीन प्रोजेक्ट को, ये गलत माना जाएगा। ये कहा गया है कि ये जो आपका फंड आएगा इसमें आप लोग प्रोजेक्ट को पहले स्पॉन्सर नहीं कर सकते, पहले आपको ग्रीन डिपॉजिट जो है उसको लेना पड़ेगा। इसके अलावा डिपॉजिट जो है ये आपका क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन का भी हिस्सा रहेगा, जिसमें आपको इंश्योरेंस भी मिलेगा आपके डिपॉजिट के ऊपर। बैंक्स जो हैं उनको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी की जिम्मेदारी भी दी गई है ग्रीन डिपॉजिट के लिए, मतलब चाहे तो कुछ एक्स्ट्रा लोन भी प्रोवाइड कर सकते हैं ग्रीन डिपॉजिट अगर उनके पास रखा हुआ है तो। कौन कौन से सेक्टर में वो पैसा लगाया जा सकता है? रिन्यूएबल एनर्जी में, एनर्जी एफिशिएंसी में, क्लाइमेट चेंज में, एडेप्टेशन में, सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट में और ग्रीन बिल्डिंग में। कहाँ नहीं लगाया जा सकता यहाँ देख लीजिए, जो भी आपके फॉसिल फ्यूल का मैनेजमेंट है वहाँ पर पैसा नहीं लगेगा, न्यूक्लियर पावर जनरेशन में पैसा नहीं लगेगा, डायरेक्ट वे डायरेक्ट वेस्ट इंसिनरेशन में पैसा नहीं लगेगा, अल्कोहल वेपन जैसी चीज़ों में पैसा नहीं लगेगा, वो रिन्यूएबल एनर्जी जो कि किसी प्रोटेक्टेड एरिया में प्रोड्यूस हो रही है वहाँ पर पैसा नहीं लगेगा प्रोजेक्ट का, लैंडफिल प्रोजेक्ट में नहीं लगेगा, हाइड्रो पावर प्लांट जो पच्चीस मेगावाट से ज़्यादा के हैं वहाँ पर भी इसका पैसा नहीं लगेगा। सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड की बात करेंगे, देखिए इसका पहला जो ट्रेंचे है वो 2022-23 बजट में अनाउंस किया गया और 2024 में इशू कर दिया गया। ये वो ग्रीन बॉन्ड है। बॉन्ड क्या होता है जिसमें मार्केट से पैसा रेज करके फिर कंपनी सेटअप करती है अपना इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ग्रीन बॉन्ड का मतलब कि कंपनी जो पैसा उठाएगी मार्केट से उसको ENVIRONMENT बेनिफिट वाले प्रोजेक्ट में यूज करेगी। इंडिया ने सबसे पहला ग्रीन बॉन्ड 2015 में निकाला था और बजट में भी अनाउंस किया गया हाल फिलहाल। इंडिया का final sovereign green bond framework जो है वो ये बोलता है कि नौ ऐसी कैटेगरी है जहाँ पे आप इस पैसे को यूज कर सकते हो। ये वो सारी कैटेगरी हैं जो यहाँ पे लिखी गई हैं, इनको आप चाहिए तो चाहे चाहे तो पढ़ सकते हैं, पढ़ना जरूरी है, ठीक है। इसके अलावा दो टीयर गवर्नेंस प्रोसेस है जिसमें मिनिस्ट्री या फिर डिपार्टमेंट जो रहेगा, जो कि इंचार्ज रहेगा प्रोग्राम का, उसको प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना पड़ेगा। फिर उसके बाद ग्रीन फाइनेंस वर्किंग नाम की कमेटी जो है वो दरअसल डिसीजन जो है उसको ओवरसी करेगी, देखेगी कि डिपार्टमेंट ने डिसीजन सही लिया कि नहीं लिया, उसके बाद ही पैसा जो है वो रिलीज होगा। मैनेजमेंट की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का पब्लिक डेट मैनेजमेंट सेल जो है वो इस फंड को मैनेज करेगा। इसका ऑडिटिंग जो है वो कंट्रोलर जनरल इंडिया के द्वारा किया जाएगा, कैग के द्वारा किया जाएगा। अब बात करेंगे इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट की। सबसे पहले है सस्टेनेबिलिटी बॉन्ड। इंडिया का जो एग्जिम बैंक है उन्होंने दस साल मतलब उन्होंने वन बिलियन डॉलर का डॉलर के लगभग का सस्टेनेबिलिटी जो बॉन्ड है उसको रिलीज किया है, ठीक है। सस्टेनेबिलिटी बॉन्ड सस्टेनेबिलिटी बॉन्ड जो है इसमें जो पैसा रेज किया जाएगा उसको ENVIRONMENT एक्टिविटीज के लिए ही यूज किया जाएगा। इसके अलावा इसमें ग्रीन और सोशल बॉन्ड दोनों के कैरेक्टरिस्टिक को शामिल किया गया है। राइनो बॉन्ड की बात करें तो साउथ अफ्रीका में इसको जारी किया गया ब्लैक राइनो को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो इसका मेन पर्पस क्या हुआ कि जो भी पैसा इससे उठाया जाएगा मार्केट से उसको ब्लैक राइनो के कंजर्वेशन के लिए यूज किया जाएगा। अब बात करेंगे resource efficiency circular economy industry coalition के बारे में। देखिए ये हाल फिलहाल में लॉन्च किया गया है। इसको जी ट्वेंटी के fourth environment and climate sustainability working group की मीटिंग के दौरान मुंबई में लॉन्च किया गया। इसका नाम क्या कहता है? रिसोर्स को एफिशिएंट तरीके से यूज करना ताकि सर्कुलर इकोनॉमी जो है वो प्रमोट हो सके। तो दरअसल ये इंडस्ट्री ड्रिवन इनिशिएटिव है जिसमें कंपनीज को प्रमोट किया जाएगा कि वो सर्कुलर जो इकोनॉमी है उसकी ग्रोथ पे ज्यादा ध्यान दें। इसमें ट्वेंटी थर्टी का जो हमारा एजेंडा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने का, फिर पेरिस एग्रीमेंट के क्लाइमेट गोल को अचीव करने का, Kunming Montreal global biodiversity framework के गोल को अचीव करने का, वो सब किया जाएगा लेकिन by the help of circular economy, ठीक है। यहाँ लिखा गया है डाटा बैंक के बारे में कि रिसोर्सेज का जो कंजम्पशन है वो 1970 से अभी तक ट्रिपल हो चुका है, तीन गुना हो चुका है। ग्लोबल इकोनॉमी केवल 7.2% ही है जो सर्कुलर है, 20% ही गुड्स है इंडिया के जो रिसाइकल किए जाते हैं। ग्रीन हाउस के मामले में इंडिया थर्ड सबसे बड़ा एमिटर है वर्ल्ड के अंदर। अब देखिए सर्कुलर इकोनॉमी क्या होती है? वो इकोनॉमिक सिस्टम जिसमें अगर आपने प्रोडक्ट को यूज किया तो उसका वेस्ट जो है उसको दोबारा से रीयूज किया जाएगा, रिसाइकल किया जाएगा, तो इससे प्रोडक्ट की जो लाइफ है वो बढ़ जाएगी। तो इसमें डिफरेंट इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं मतलब सर्कुलर इकोनॉमी को प्रमोट करने के लिए, जैसे नेशनल रिसोर्स एफिशिएंसी पॉलिसी निकाली गई थी, लाइफ मूवमेंट निकाला गया था जिसमें हम लोग ट्रिपल पी थ्री पी यानी कि प्रो प्लैनेट पीपल डिक्लेयर करेंगे, जो कि क्लाइमेट फ्रेंडली एक्टिविटीज को करके लाइफस्टाइल फॉर ENVIRONMENT को अडॉप्ट करेंगे, ENVIRONMENT फ्रेंडली एक्टिविटीज को प्रमोट करेंगे, तो मतलब वेस्ट को कम यूज, वेस्ट को रीयूज करने की कोशिश करेंगे। फिर स्वच्छ भारत मिशन जो है उसमें जीरो वेस्ट कंट्री को प्रमोट किया गया है, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी निकाली गई है प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के लिए। फिर उसके बाद मोटर मैटर रिसाइकलिंग पॉलिसी निकाली गई है। तो डिफरेंट काइंड ऑफ पॉलिसीज के थ्रू हम रिसाइकलिंग पे जोर दे रहे हैं। कुछ रिलेटेड न्यूज की बात करें तो सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप जो है ये दरअसल इनका मीटिंग, चौथा मीटिंग इंडिया में कंक्लूड हुआ 2016 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। ये ग्रीन फाइनेंस स्टडी ग्रुप है। इसका मेन पर्पस क्या है कि ग्रीन ग्लोबल ग्रोथ के लिए, मतलब ग्रीन प्रोजेक्ट्स के लिए जो फाइनेंस है उसको मार्केट में ग्रो करना और फाइनेंस को मोबिलाइज करना।
और ये जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी के तहत दिल्ली के अंदर ही इसकी मीटिंग जो है वो कंडक्ट की गई थी। ग्रीन बिल्डिंग की बात करेंगे, हाल फिलहाल इंडियन ग्रीन बिल्डिंग कांग्रेस ने अपनी मीटिंग को चेन्नई तमिलनाडु में होस्ट किया और ये इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा कंडक्ट की गई मीटिंग थी। ग्रीन बिल्डिंग का मतलब कि हम लोग जो भी बिल्डिंग या कंस्ट्रक्शन करेंगे वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली कंस्ट्रक्शन होगा, जिसमें हम जो मटेरियल यूज करेंगे, ऑपरेशन यूज करेंगे, वो सब इन्वायरमेंट फ्रेंडली होंगे। यानी कि आप ये समझिए कि हम लोग वेंटिलेशन वगैरह का ज़्यादा सुविधा देंगे ताकि एसी की जरूरत ना पड़े, ऐसी कुछ चीज़ें करके बिल्डिंग को बनाना। इसमें एनर्जी एफिशिएंट बिल्डिंग बनाई जाएगी, नेट जीरो कार्बन बिल्डिंग बनाई जाएगी जिससे कार्बन डाइऑक्साइड एमिट नहीं होगा, वेस्ट को प्रॉपरली उसमें मैनेज किया जाएगा। कुछ इनोवेटिव सोल्यूशन निकाले गए हैं ग्रीन कंस्ट्रक्शन के लिए, जैसे कि एग्रोक्रीट नाम का सोल्यूशन, जिसमें कार्बन नेगेटिव बिल्डिंग जो है वो मटेरियल यूज किया जाता है। वो मटेरियल जो कार्बन डाइऑक्साइड ना तो एमिट करे बल्कि उसको एब्जॉर्ब करे, जैसे पैडी स्ट्रॉ को यूज कर लिया, वीट स्ट्रॉ को यूज कर लिया, अदरवाइज तो पैडी का स्ट्रॉ जला दिया जाता है ना और फिर सीओ टू ही निकलता उसमें से, पर हम कार्बन नेगेटिव बिल्डिंग बना रहे हैं। फिर कार्बन क्राफ्ट टाइल यूज की जाती है, जिसमें कार अपसाइकल्ड कार्बन जो है, ये कार्बन वेस्ट, उससे टाइल्स बनाई जाती हैं। उसके अलावा जियोथर्मल हीटिंग का यूज किया जाता है, जिसमें हम लोग जो छत होती है उस पर वेजिटेशन लगाते हैं, ग्रीनरी लगाते हैं ताकि हीटिंग जो है वो ना हो पाए बिल्डिंग की। अब बात करेंगे आईजीबीसी के बारे में, तो ग्रीन बिल्डिंग के सर्टिफिकेट प्रोवाइड करने वाली एक प्रीमियर सर्टिफिकेशन बॉडी है और ये वर्ल्ड ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के फ्रेमवर्क को फॉलो करती है। इसमें नेशनल लेवल पे बहुत सारी ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल्स को ये मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं रिकॉग्नाइज करती है। दो हज़ार दो में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और हेडक्वार्टर जो है वो इसका हैदराबाद के अंदर है। अब बात करेंगे लीड रेटिंग सिस्टम की। इंडिया ने यूएस और चाइना को सरपास कर दिया है या क्रॉस कर दिया है in the LEED rating system. LEED क्या है? Leadership in energy and environmental design. तो ये एक सर्टिफिकेट होता है जिसमें एनर्जी और एनवायरमेंटल डिजाइन को एक तरीके से प्रमोट किया जाता है, इस मतलब इस तरीके से बनाया जाता है जिसमें कि एमिशन नहीं होगा, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन को कंट्रोल किया जाएगा। ये ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड सर्टिफिकेशन सिस्टम है जिसे जिसमें एफिशिएंट, हेल्दी और कार्बन और कॉस्ट सेविंग ग्रीन बिल्डिंग को प्रमोट करके सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। यूएस ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा इसको बनाया गया था। ये जो आपका लीड का मैकेनिज्म है, इसमें चार सर्टिफिकेशन के लेवल होते हैं, सर्टिफाइड, सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम। लीड इंडिया का जो प्रोग्राम है वो इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा ही चलाया जा रहा है। लीड जीरो की बात करें तो लीड सर्टिफिकेशन का ही एक कॉम्प्लीमेंट है। इसमें उन प्रोजेक्ट को रिकॉग्नाइज किया जाता है जो कि नेट जीरो होते हैं, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को बिल्कुल एमिट नहीं करते, या फिर पॉजिटिव स्टेटस पे होते हैं, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को रीयूटिलाइज कर लेते हैं। इंडिया में 73 लीड जीरो सर्टिफाइड प्रोजेक्ट जो है वो अभी तक चलाए जा रहे हैं। नियरली वन थर्ड जो कार्बन एमिशन इंडिया के अंदर होता है वो बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन सेक्टर से होता है, लेकिन अगर हर एक बिल्डिंग को लीड सर्टिफिकेट लेना है तो उनको अपना ये कार्बन एमिशन रोकना पड़ेगा। हरियाणा और तमिलनाडु जो है वो इनमें लीडिंग स्टेट है जिनको सबसे ज्यादा यहाँ पे सर्टिफिकेट मिले हैं। अगली बात करेंगे ग्रीहा के बारे में, green rating for integrated habitat system. ये इंडिया का खुद का बनाया गया ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग सिस्टम है। जो भी मतलब बिल्डिंग ग्रीन होगी, ऐसा नहीं हरी, जैसा मैंने बोला कार्बन डाइऑक्साइड को एमिट ना करने वाली बिल्डिंग, उनको ये सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसको तेरी नाम का इंस्टीट्यूट जो है, the energy and resource institute और मिनिस्ट्री ऑफ new and renewable energy मिलकर इसको रेटिंग देते हैं, ये डेवलप करते हैं इस सिस्टम को। ये फाइव स्टार रेटिंग सिस्टम है और पाँच साल के लिए इसमें रेटिंग वैलिड रहती है। अगली बात करेंगे ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स के बारे में। सबसे पहला है mission on advance and high impact research, MAHIR. MAHIR नाम का प्रोग्राम मिनिस्ट्री ऑफ पावर और ministry of new and renewable energy ने मिलकर लॉन्च किया है। देखिए इसका मेन पर्पस क्या है कि ऐसी टेक्नोलॉजीज को डेवलप करना जिससे हम लोग और भी ज्यादा एफिशिएंट पावर को डेवलप कर सकें। इसमें हम लोग जो भी प्रोडक्ट रिलीज करेंगे या फिर जो भी प्रोडक्ट से पावर को डेवलप करेंगे उसमें हम लोग रिसाइकलिंग का अप्रोच भी अपनाएंगे, ठीक है। और पाँच साल के लिए इसका स्कीम का पीरियड रहेगा दो हज़ार तेईस से लेकर अट्ठाईस तक का। इसमें टेक्निकल जो आप बोल सकते हैं सपोर्ट दिया जाएगा वो सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी के द्वारा दिया जाएगा। रोल क्या रहेगा कि ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करना जो कि ENVIRONMENT फ्रेंडली हो। आठ एरियाज पर रिसर्च करके हम लोग एनर्जी का प्रोडक्शन करेंगे जो कि एनवायरमेंटली वायबल होगा, जैसे कि indigenous cold roll grain oriented technology को डेवलप किया, नैनो टेक्नोलॉजी से ईवी बैटरी, इलेक्ट्रिकल व्हीकल की बैटरी बनाना, उस पर रिसर्च किया जाएगा, जियोथर्मल एनर्जी पर रिसर्च किया जाएगा, लिथियम आयन स्टोरेज की बैटरीज पर रिसर्च किया जाएगा, कार्बन कैप्चर पर रिसर्च कर लिया, ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन पर रिसर्च कर लिया, ये सब चीज़ें। इसमें यूनियन मिनिस्टर ऑफ पावर और न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी वाले जो मिनिस्टर हैं वो एपेक्स कमेटी के चेयरपर्सन भी रहेंगे। इंटरनेशनल लेवल पर भी कोलेबोरेशन किया जाएगा, क्वालिटी कम कॉस्ट बेस्ड सिलेक्शन किया जाएगा, यानी कि जो भी रिसर्च किया जाएगा उसके बाद जो भी प्रोडक्ट बनेगा उसका क्वालिटी चेक भी किया जाएगा, उस पर कॉस्ट भी एफिशिएंट होनी चाहिए। अगली बात करेंगे US India renewable energy technology action platform के बारे में। तो देखिए ये यूएस और इंडिया के द्वारा तैयार किया गया स्ट्रेटेजिक क्लीन एनर्जी पार्टनरशिप है, जिसमें किया किया जाएगा एनर्जी की सिक्योरिटी पे फोकस किया जाएगा, इलेक्ट्रिफिकेशन बढ़ाई जाएगी, डीकार्बनाइजेशन किया जाएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा क्लीन एनर्जी आ सके। स्ट्रेटेजिक क्लीन एनर्जी के कुछ पिलर्स हैं, रिन्यूएबल एनर्जी को डेवलप करना, सस्टेनेबल ग्रोथ लेके आना, एनर्जी एफिशिएंट होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी से ऑयल और गैस को डेवलप करना और फ्यूल्स जो है इमर्जिंग वाले उन पर फोकस करना। तो दरअसल कुछ और एंगेजमेंट है जिसमें यूएस और इंडिया मिले हुए हैं, जैसे क्लाइमेट एक्शन के लिए काम करना, फाइनेंस मोबिलाइजेशन करना, उसके लिए इसमें पांच पिलर्स हैं। कुछ और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है पावर सेक्टर की जिस पर रिसर्च किया जाएगा इंडिया और यूएसए के द्वारा मिलकर। रीटैप के बारे में बात किया जाए तो इसमें इमर्जिंग रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी पे खास करके फोकस किया जाएगा, उसको डेवलप करने में मदद की जाएगी। ग्रीन हाइड्रोजन हो गया, विंड एनर्जी हो गया, जियोथर्मल, टाइडल एनर्जी, इन सब पे काम करना है। यूनाइटेड स्टेट का डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी और हमारे यहाँ का ministry of new and renewable energy इसको इंप्लीमेंट करेगा। रिसर्च डेवलपमेंट हो गया, टेस्टिंग हो गया नई नई टेक्नोलॉजी का, ट्रेनिंग और स्किल डेवलपमेंट, ये सब इसका पार्ट है। इसके अलावा कौन सी टेक्नोलॉजी को पावर सेक्टर पे फोकस में रखा जाएगा, जैसे आपका एयर जनरेशन हो गया, इसमें क्या किया जाता है, वाटर वेपर जो होते हैं हवा में उसी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है एटमॉस्फेयर के अंदर। फिर माइक्रोग्रिड, मतलब बड़े ग्रिड लगाने से अच्छा छोटे छोटे ग्रिड लगाए जाएंगे लोकल लेवल पे जो एनर्जी को स्टोर कर पाएंगे। पावर वॉल, पावर वॉल क्या होंगे, आपका जो भी क्लीन एनर्जी आप प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको आप पावर वॉल के अंदर स्टोर कर सकते हैं और फिर कभी भी यूज कर सकते हैं। Vertical wind turbine, wind turbine, vertical wind turbine क्या करेंगी, जो भी वेव आपकी समुद्र के अंदर आती है, सॉरी जो भी वेव्स आपकी पासिंग व्हीकल से निकलती हैं, उन वेव्स को कैप्चर करके क्या किया जाएगा, एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाएगा। अगली बात करेंगे इंटरनेशनल सोलर अलायंस की। इनके द्वारा ग्लोबल सोलर फैसिलिटी को अनाउंस किया गया है, जिसके तहत थर्टी मिलियन डॉलर के लगभग का पैसा जो है उसको मोबिलाइज किया जाएगा। ये सिक्स्थ सेशन है इसका जो रिसेंटली हेल्ड हुआ, जहां पे ये डिसीजन लिया गया। Global social global solar facility की अगर बात की जाए तो दरअसल आईएसए की असेंबली ने इसको अप्रूव किया है, जिसमें प्राइवेट सेक्टर जो है वो इसमें पैसा लगाएगा ताकि सोलर प्रोजेक्ट को, सोलर एनर्जी को और भी ज्यादा हम लोग इंप्रूव कर सकें। ग्लोबल सोलर फैसिलिटी ये पेमेंट गारंटी फंड रहेगा, इंश्योरेंस फंड भी रहेगा, इन्वेस्टमेंट फंड भी रहेगा। इसमें सोलर इन्वेस्टमेंट पे फोकस किया जाएगा और ये इन्वेस्टमेंट सबसे पहले अफ्रीका कॉन्टिनेंट में की जाएगी, उसके बाद एशिया, लैटिन अमेरिका नाम के कॉन्टिनेंट को भी कवर किया जाएगा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात की जाए तो एक ट्रीटी है इंटरनेशनल लेवल पे इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा की गई है। इंडिया और फ्रांस ने इसको स्टार्ट किया था 2015 में पेरिस के अंदर यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन की जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुई थी उसी टाइम पे side by side international solar alliance को लाया गया था। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम इंडिया के अंदर है, 97 कंट्रीज के मेंबर है। इंडिया ने भी इसको रेटिफाई किया है। मेन पर्पस यही है कि हम ऐसी एनर्जी प्रोडक्शन करेंगे जो कि सोलर एनर्जी को जो कि सोलर एनर्जी बेस्ड होगी। तो इसके कुछ और इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है, जैसे कि इसके तहत one sun one world one grid नाम का इनिशिएटिव चलाया जा रहा है। ये वो इनिशिएटिव है जिसके तहत हम क्या करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी को हर एक कंट्री में प्रोड्यूस करेंगे, वहां पे जहां पे सोलर एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है, फिर आपस में उनको कनेक्ट करेंगे ग्रिड के थ्रू, ताकि एक जगह से सोलर एनर्जी जो प्रोड्यूस हुई है वो दूसरी जगह पे ट्रांसफर की जा सके। ऐसा मतलब मिलकर किया जाएगा। इंडिया और यूके के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था one sun one world one grid को, और इसमें वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी अब शामिल है। इसमें तीन फेजेस में चीजें की जाएंगी, जैसे पहले इंडिया अपनी ग्रिड को मिडल ईस्ट और साउथ एशिया के साथ कनेक्ट करेगा। फेज टू के अंदर जो आपका अफ्रीका है उसके साथ ग्रिड जोड़ी जाएगी। फेज थ्री के अंदर पूरे ग्लोब में आपस में ग्रिड कनेक्ट करके सोलर एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाएगा। इंडिया ने ऑलरेडी क्रॉस बॉर्डर इंटरकनेक्शन जो है सोलर ग्रिड के वो सेटअप कर लिए हैं, जैसे कि नेपाल के साथ, बांग्लादेश के साथ, म्यांमार के साथ। फिर बिम्स्टेक ग्रिड इंटरकनेक्शन जो है उसमें मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन किया गया है 2018 के अंदर। अगली बात करेंगे स्टार सी के बारे में, solar technology application resource centre initiative. ये United Nation Industrial Development Organisation का इनिशिएटिव है, जिसका मेन पर्पस क्या है, आईएसए के जो भी मेंबर स्टेट है उनका क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो इंप्रूव करना, ताकि सोलर एनर्जी के प्रोडक्ट अच्छे से डेवलप किए जा सकें। नेक्स्ट बात करेंगे नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में। Ministry of new and renewable energy के द्वारा इंडियन ग्रीन हाइड्रोजन स्टैंडर्ड जो है वो इस मिशन के तहत निकाले गए हैं। ये वो स्टैंडर्ड है जिसमें बताया गया है कि कैसे हाइड्रोजन को ग्रीन क्लासीफाई किया जा सकता है। ग्रीन हाइड्रोजन रिन्यूएबल एनर्जी के साथ ही प्रोड्यूस की जाती है। इसमें हम लोग बायोमास कन्वर्जन या इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस यूज करते हैं और ये एमिशन का थ्रेशोल्ड होता है, वेल टू गेट एमिशन इसे कहा जाता है। मतलब बोला जाता है कि इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ज़्यादा एमिट नहीं होना चाहिए during the making of green hydrogen. ठीक है, ये होता है emission threshold. Bureau of energy efficiency इसकी नोडल अथॉरिटी है जो कि देखती है, वेरीफाई करती है कि ग्रीन हाइड्रोजन है कि नहीं है। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की अगर बात की जाए तो हम इंडिया को ग्लोबल हब बनाएंगे ग्रीन हाइड्रोजन का। हम लोग 2030 तक मिशन के आउटकम को प्रोडिक्ट कर रहे हैं, जैसे कि ग्रीन हाइड्रोजन का production capacity at least 5 MMT per annum होना चाहिए। 125 गीगावाट तक हमारी जो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है उसको हम लेके जाएंगे with the help of green hydrogen.
इसके अलावा हम लोग 50 एमएमटी का annual green house gas emission जो है उसे फाइट आउट करेंगे with the help of green hydrogen. एक लाख करोड़ तक का हम जो फॉसिल फ्यूल इंपोर्ट करते हैं वो इससे रिड्यूस किया जा सकता है। इसके कुछ सब कंपोनेंट है जैसे कि strategic intervention for green hydrogen transition programme, जिसमें हम लोग फाइनेंशियल इंसेंटिव देंगे और ये solar energy corporation of India के द्वारा दिया जाएगा। ये इंसेंटिव किस चीज के लिए होगा? ताकि आप लोग इलेक्ट्रोलाइजर लगा सको, ग्रीन हाइड्रोजन का प्रोडक्शन कर सको। स्ट्रेटेजिक हाइड्रोजन इनोवेशन पार्टनरशिप भी इसमें डेवलप किया जाएगा, जिसमें पब्लिक और प्राइवेट पार्टनरशिप मिलकर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे ग्रीन ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर। और फर्टिलाइजर्स, ऑयल और स्टील का जो सेक्टर है, जो इंडस्ट्रीज है, वहां पे भी ग्रीन हाइड्रोजन के यूज को प्रमोट किया जाएगा। हाइड्रोजन की बात करें तो ये एक फ्यूल के तौर पर यूज होता है और सबसे साफ सुथरा फ्यूल है और इसमें जो बाय प्रोडक्ट निकलता है वो वाटर ही निकलता है, मतलब वेस्ट जो निकलेगा वो वाटर ही निकलेगा। इसको इलेक्ट्रोलाइजर की मदद से प्रोसेस किया जाता है। इसमें इलेक्ट्रिसिटी जो है वो वाटर की मदद से ही निकल, मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हैं बनती है, जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का यूज करके एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस, सॉरी इसमें जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की मदद से बनती है और वाटर जो है वो बाय प्रोडक्ट के तौर पे निकल जाता है। और ध्यान रखेंगे आप, पेट्रोलियम और फर्टिलाइजर की जो इंडस्ट्री है, जिसमें जिसको रिफाइनरी इंडस्ट्री भी कहते हैं पेट्रोलियम वाले को, वहाँ पे हाइड्रोजन की डिमांड जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है और इसको एनर्जी कैरियर के तौर पे यूज़ किया जा सकता है। इसमें अलग अलग कलर कोड्स होते हैं, यानी कि green hydrogen, black hydrogen, brown hydrogen, ये अलग अलग तरीके के रंग होते हैं, डिपेंड करता है कि सोर्स कौन सा है जनरेट करने का। जैसे अगर पानी को यूज़ कर रहे हैं तो बोलेंगे ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइसिस के प्रोसेस से। जैसे अगर नेचुरल गैस को यूज़ कर रहे हैं और स्टीम रिफॉर्मेशन के प्रोसेस से हम लोग हाइड्रोजन बना रहे हैं, इसमें जो कार्बन निकल रहा है उसको कैप्चर भी कर रहे हैं तो होगा ब्लू, ब्लू आपका हाइड्रोजन। इसके अलावा सिर्फ स्टीम रिफॉर्मेशन का प्रोसेस है तो होगा ग्रे हाइड्रोजन। अगर पायरोलाइसिस की टेक्निक से यूज कर रहे हैं नेचुरल गैस को तो होगा टर्क्वेज हाइड्रोजन। ब्राउन कोल से जो आपका हम हाइड्रोजन बनाएंगे गैसिफिकेशन के प्रोसेस से वो ब्राउन हाइड्रोजन होगा। ब्लैक कोल से जो बनाया जाएगा वो ब्लैक हाइड्रोजन होगा। न्यूक्लियर से जो बनाया जाएगा इलेक्ट्रोलाइसिस के प्रोसेस से वो पिंक हाइड्रोजन होगा। फिर जो आपका नेचुरली अंडरग्राउंड हमें धरती की क्रस्ट पे मिलता है उसको व्हाइट हाइड्रोजन कहते हैं। इसके एडवांटेज क्या है? हार्मफुल एमिशन नहीं करती, एनर्जी एफिशिएंसी ज्यादा होती है। डिसएडवांटेज एडवांटेज क्या है कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है इसको बनाना, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत हाई है। ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल की बात करेंगे, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के द्वारा इंडिया की सबसे पहली ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल की बस जो है वो लॉन्च कर दी गई है। देखिए हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो है ये इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जी कन्वर्जन का प्रोसेस होता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी और जनरेट इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पानी का यूज करते हैं। इसमें हाइड्रोजन, एयर और पानी तीन चीजें यूज की यूज की जाती हैं। फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी में हाइड्रोजन को as a power component use किया जाता है। इसमें दो इलेक्ट्रोड होती हैं, एनोड और कैथोड। दोनों पे क्या है, इलेक्ट्रोलाइट और कैटालिस्ट डाल दिया जाता है। फिर हाइड्रोजन सेल के अंदर एंटर करती है, ये स्प्लिट हो जाती है। इसमें जो नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो सर्किट से इलेक्ट्रिसिटी पैदा करते हैं। जो पॉजिटिव चार्ज होते हैं वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होकर वाटर बनाते हैं और वेस्ट के तौर पे बाहर निकल जाते हैं। इसके बाद बेनिफिट की बात करें तो इसका ऑपरेशनल कॉस्ट बहुत ही कम है, हाई एफिशिएंसी है, डेंसिटी बहुत ज़्यादा है एनर्जी के मामले में। डीकार्बनाइजेशन कर सकते हैं ट्रांसपोर्ट का, ट्रांसपोर्ट जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड एमिट नहीं करेगा। इश्यूज की बात करें तो दिक्कत ये है टेक्नोलॉजिकल चैलेंज बहुत है, हीट और वाटर जो है वो आसानी से नहीं मिलता, हाई कॉस्ट इसको बनाने की। अगली बात करेंगे कुछ और इनिशिएटिव जिससे हाइड्रोजन फ्यूल को प्रमोट किया जा सकता है। देखिए हम लोगों ने एक ग्रीन हाइड्रोजन इकोसिस्टम इंडिया में डेवलप करने के लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट का रोड मैप निकाला है। ये ministry of new and renewable energy का रोड मैप है जिसमें हम लोग अलग अलग तरीके का research and development green hydrogen के मामले में करेंगे।
ब्लू स्काई प्रोजेक्ट को प्रमोट किया जाएगा, इलेक्ट्रोलाइजर जो है उनको मिशन मोड के तौर पर प्रमोट किया जाएगा और स्टार्टअप को इनकरेज किया जाएगा हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए। फिर हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज स्कीम जो है ये निकाली जा रही है, जिसमें हाइड्रोजन ट्रेन जो है वो बनाई जाएंगी और ये सारी ट्रेन जो है हेरिटेज साइट्स पे विजिट करेंगी। इसको इंडियन रेलवेज के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाएगा। 35 हाइड्रोजन ट्रेन इसमें बनाई जाएंगी। अगली बात करेंगे इंसेंटिव स्कीम के बारे में, जो ग्रीन अमोनिया और ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन को लेकर चलाई जा रही है। इसमें ministry of new and renewable energy incentive provide करेंगे ग्रीन अमोनिया के प्रोडक्शन के लिए, जिसको मोड टू ए कहेंगे, और ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए जो कि आपका मोड टू बी होगा। इसका मेन पर्पस वही है, उन चीजों को प्रमोट करना, ग्रीन अमोनिया और ग्रीन हाइड्रोजन को। ग्रीन अमोनिया की, की जो स्कीम है इसमें solar energy corporation of India जो है वो इंप्लीमेंट करेंगे इसको, और फिर ग्रीन हाइड्रोजन जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम के अंदर इंप्लीमेंट होगा। ग्रीन अमोनिया क्या होता है, इसमें हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल और कार्बन फ्री सोर्स के तौर पर अमोनिया को डेवलप किया जाता है। ब्लू अमोनिया का मतलब कि वो अमोनिया जिससे जो बायो प्रोडक्ट निकला कार्बन डाइऑक्साइड, उसको आपने कैप्चर कर लिया, स्टोर कर लिया ताकि वो ENVIRONMENT में रिलीज ना हो पाए। ग्रे और ब्राउन अमोनिया क्या होता है, इसमें अमोनिया के प्रोडक्शन के लिए फॉसिल फ्यूल को यूज किया जाता है। अमोनिया दरअसल एक पंजेंट गैस है जो फर्टिलाइजर के लिए यूज की जाती है और इसको हैबर बीच प्रोसेस से बनाया जाता है, जिसमें हाइड्रोजन और नाइट्रोजन को आपस में रिएक्ट करवाया जाता है हाई टेम्परेचर और प्रेशर पे, जिससे अमोनिया आपका बनता है। मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है उसने ग्रीन अमोनिया नाम की पॉलिसी भी दो हज़ार बाईस में निकाली है। अगली बात करेंगे इथेनॉल ब्लेंडिंग की। शुगर मिल्स जो है इन्होंने एक जो टारगेट है बारह परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग का, उसको पूरा करने का आप बोल सकते हैं पूरा करने का वो जाहिर किया है, अपनी इच्छा जाहिर करी है। इथेनॉल ब्लेंडिंग क्या होती है, देखिए इथेनॉल ब्लेंडिंग का मतलब गैसोलीन यानी पेट्रोल जो हम यूज कर रहे हैं उसमें हम इथेनॉल को ब्लेंड करके एज अ फ्यूल यूज करेंगे। सो सेकंड जनरेशन का बायोफ्यूल है जिसमें मोटर फ्यूल में ब्लेंडिंग कर दी जाती है इथाइल अल्कोहल की, किसके साथ, गैसोलीन के साथ। और इसके इसमें एग्रीकल्चर प्रोडक्ट से ही हम इथेनॉल बनाने की कोशिश करते हैं और इसको ब्लेंड किससे किससे किया जाता है, गैसोलीन के साथ ही सिर्फ ब्लेंड किया जाता है एक्सक्लूसिवली, ठीक है। शुगर केन को हम रॉ मटीरियल के तौर पर यूज कर सकते हैं या फिर हमारा जो बचा खुचा राइस है उसको यूज करते कर सकते हैं इथेनॉल बनाने के लिए, मकई को भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट ने इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल का प्रोग्राम जो है वो निकाला हुआ है, जिसमें इथेनॉल को आप बेच सकते हैं, मतलब मार्केट में जाके ओएमसी को बेच सकते हैं। इथेनॉल ब्लेंडेड फ्यूल का फायदा क्या होता है, देखिए इससे ग्रीन हाउस गैस एमिशन नहीं होता, एयर क्वालिटी इंप्रूव होती है, इसका ऑक्टेन नंबर बहुत हाई होता है। ऑक्टेन नंबर का मतलब क्या होता है कि जो जब भी आपका मतलब मान के चलिए इंजन जलता है, ठीक है, जब भी सॉरी आपका फ्यूल जो है वो कंबस्ट होता है, उस फ्यूल के कम्बशन के लिए अगर एकदम से कम्बशन हो जाएगा तो इंजन डैमेज हो सकता है। तो ऑक्टेन नंबर होता है कि रेजिस्टेंस देना किसको, आपके नॉकिंग को, इंजन की नॉकिंग को। तो जितना ज्यादा रेजिस्टेंस होगा इंजन को डैमेज करने की कैपेसिटी उतनी ज्यादा कम होगी। तो हाई ऑक्टेन नंबर का मतलब यही हुआ कि इंजन इजीली डैमेज नहीं हो पाएगा। इसमें डिसएडवांटेज की बात करें तो लेस एफिशिएंट है, इसमें इतना ज्यादा एनर्जी कंटेंट नहीं निकलता है। इंडिया के स्टेटस की अगर बात की जाए तो इंडिया दस परसेंट अपनी ब्लेंडिंग जो है इथेनॉल की दो हज़ार बाईस तक पूरा करने वाला था, बीस परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग हम दो हज़ार पच्चीस तक पूरा करेंगे और ई ट्वेंटी फ्यूल इसको प्रमोट किया जा रहा है, जिसमें ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल को ब्लेंड किया जाएगा एटी परसेंट पेट्रोल के साथ, और ये दो साल के लिए टारगेट रखा गया है। बायोफ्यूल्स की बात की जाए, क्योंकि इथेनॉल बायोफ्यूल है तो बायोफ्यूल आपके चार जनरेशन में होते हैं। सबसे पहली जनरेशन जो हम खाने वाला खाना है उसी से बायोफ्यूल बना रहे हैं, जैसे कि शुगर केन हो गया, फिर आपका बीट्स हो गया। सेकेंड जनरेशन हम उससे बायोफ्यूल बनाएंगे जो कि फूड वेस्ट है, यानी कि नॉन फूड क्रॉप या फिर फूड का वेस्ट, जैसे जट्रोफा के प्लांट हो गए, पेंगोमिया हो गया। थर्ड जनरेशन के बायोफ्यूल एल्गल की बायोमास से बनाए जाएंगे। फोर्थ जनरेशन के बायोफ्यूल जो है वो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से बनाए जाएंगे। अगली बात करेंगे कॉम्प्रेस्ड बायोगैस ब्लेंडिंग के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के द्वारा इसको फेज वाइज लॉन्च किया जाएगा और इसमें सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर के डिफरेंट सेगमेंट्स के अंदर हम लोग सीबीजी ब्लेंडिंग ऑब्लिगेशन जो है उनको इंप्लीमेंट करेंगे। सीबीडी सीबीजी ब्लेंडिंग ऑब्लिगेशन का मतलब क्या हुआ कि जो आपकी कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस है और फिर जो आपकी पेट्रोलियम नेचुरल गैस है, इनको आपस में कंबाइन करके हम लोग घरों में सप्लाई करेंगे, इंस्टेड ऑफ सिर्फ आपका पेट्रोलियम नेचुरल गैस सप्लाई करना, ताकि धीरे धीरे करके कार्बन डाइऑक्साइड का या फिर ग्रीन हाउस गैसेस का जो एमिशन होता है घरों के चूल्हों से भी उसको भी कम किया जा सके। सीबीओ के तहत हम लोग ऑब्लिगेशन रख रहे हैं कि ट्रेडिशनल और जो हमारा अल्टरनेटिव नया वाला फ्यूल है उसको आपस में मिक्स करना, ताकि पेट्रोलियम धीरे धीरे खत्म कर सके। पेट्रोलियम अगर धीरे धीरे खत्म होगा तो हमारा जो इम्पोर्ट बिल है, क्योंकि पेट्रोलियम हम इम्पोर्ट करते हैं, वो बिल भी हमारा डाउन चला जाएगा। कॉम्प्रेस्ड बायोगैस की बात करें तो इसमें मीथेन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, कुछ और गैसेस भी होती हैं। इसको प्रोड्यूस करने के लिए बायोमास को यूज किया जाता है। बायोमास का एनारोबिक डिकम्पोजिशन होता है, मतलब ऑक्सीजन की एब्सेंस में बायोमास को डिकम्पोज करवाया जाता है। इस बायोमास में किसी भी तरीके का वेस्ट हो सकता है, चाहे म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट हो, चाहे शुगर केन का वेस्ट हो, चाहे एग्रीकल्चर रेसिड्यू हो। अब आपका सीबीजी का बेनिफिट क्या है, एक तो ये क्लीन फ्यूल है, फिर एनर्जी बास्केट डाइवर्सिफाई हो जाएगा, इंपोर्ट हम ज्यादा नहीं करेंगे, हमारे यहाँ पे ग्रामीण इलाकों में एंटरप्रेन्योरशिप आएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा बायोमास या बायोवेस्ट रूरल इकोनॉमी से निकलता है। पंच अमृत टारगेट जो है उनको भी हम अचीव कर पाएंगे। फिर सीबीजी की अगर बात की जाए तो ये एक मतलब इसको एक्चुअल में कॉम्प्रेशन जो होता है बायोगैस का उसको प्योरीफाई करके ऑब्टेन किया जाता है। इसमें बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, जैसे आपका सीओ टू, हाइड्रोजन सल्फाइड, फिर आपका नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, फिर मॉइस्चर। सबसे ज्यादा इसमें मीथेन कंटेंट होता है, उसकी कैलोरीफिक वैल्यू भी काफी हाई होती है। अगली बात करेंगे सतत के बारे में, sustainable alternative toward affordable transportation. देखिए पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो है पेट्रोलियम और नेचुरल गैस की, उन्होंने इसके बारे में रिपोर्ट रिलीज करी है कि कैसी ये स्कीम चल रही है। इसके कुछ टारगेट थे, इसमें बोला गया था कि पांच हजार तक कॉम्प्रेस्ड बायोगैस के प्लांट हम दो हज़ार तेईस तक सेटअप करेंगे, फिफ्टीन एम एम टी का सीबीजी जो है वो प्रोड्यूस करेंगे, फिर बायो मैन्योर जो है खाद जो होती है बायो तरीके की उसको भी फिफ्टी एम एम टी तक हम प्रोड्यूस करेंगे। ये कुछ इसके टारगेट थे। सतत की स्कीम को दो हज़ार अठारह में लॉन्च किया गया था, जिसका मेन पर्पस था कॉम्प्रेस्ड बायोगैस के प्लांट लगाना, उसकी मार्केटिंग करना, उससे फ्यूल को प्रोड्यूस करना। मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम इसकी नोडल मिनिस्ट्री है। कुछ और इनिशिएटिव हमने कॉम्प्रेस्ड बायोगैस को इंडिया में प्रमोट करने के लिए लिए हैं, जैसे कि बायो सीएनजी को हमने फ्यूल के तौर पर क्या किया है, इंटीग्रेट किया है ट्रांसपोर्टेशन में यूज करने के लिए। फिर हमने नेशनल पॉलिसी निकाली है बायोफ्यूल्स के ऊपर दो हज़ार अठारह में। गोबरधन नाम की हमने स्कीम निकाली थी जिसमें हम लोग कैटल्स का जो वेस्ट होता है उससे हम लोग बायोमास बनाएंगे। फिर हमने सीबीजी का प्रोजेक्ट जो है उसको प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग की स्कीम में रखा है ताकि आसानी से उसके लिए लोन मिल सके। फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर भी निकाले हैं ताकि फर्मेंटेड ऑर्गेनिक मैन्योर जो है उसको किसानों तक पहुंचाया जा सके, खाद को जो कि ऑर्गेनिक रहेगी। फिर नेशनल बायो एनर्जी प्रोग्राम जो है वो भी ministry of new and renewable energy के द्वारा निकाला गया था, जिसमें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट किया जाता है।
अगली बात करेंगे ऑफशोर विंड एनर्जी के बारे में। Ministry of new and renewable energy के द्वारा इंडिया का सबसे पहला ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट तमिलनाडु के अंदर लगाया जाएगा। इसका टेंडर निकाल दिया गया है। देखिए, एक होता है ऑनशोर, एक होता है ऑफशोर। ऑनशोर का मतलब बिल्कुल कोस्ट के पास, तट के पास आपने क्या कर दिया, प्लांट लगा दिया, विंड विंड एनर्जी का प्लांट लगा दिया। ये फार्मलैंड एरिया में, कोस्टल एरिया में लगाया जाता है। ऑफशोर का मतलब विंड टर्बाइन को आपने कहाँ पे लगाया, समुद्र के अंदर लगाया, वाटर्स के अंदर लगाया। ऑफशोर विंड टर्बाइन ज़्यादा एफिशिएंट होती है क्योंकि इसको लैंड की जरूरत नहीं पड़ती। अगर पोटेंशियल की बात करें तो हमारे यहाँ पे इंडिया में ऑफशोर विंड से अच्छा खासा विंड एनर्जी प्रोड्यूस किया जा सकता है। हमने टारगेट रखा है 2030 तक 30 गीगावाट तक का ऑफशोर विंड इंस्टॉलेशन कंप्लीट करेंगे। कुछ इनिशिएटिव लिए गए हैं जैसे national offshore wind energy policy 2015 में लॉन्च की गई थी। फिर आपका ऑफशोर विंड एनर्जी जो है इंडिया के अंदर यूरोपियन यूनियन के साथ मिलकर उसमें कोलैबोरेट किया जाएगा। हमारी विंड एनर्जी की बात करें तो इंडिया चौथा देश है पूरे विश्व में जिसकी विंड एनर्जी कैपेसिटी बहुत हाई है, चौथे नंबर पे। सबसे ज्यादा विंड एनर्जी का प्रोडक्शन की कैपेसिटी चाइना में है, सेकंड यूएसए में, फिर थर्ड आपकी जर्मनी के अंदर। विंड एनर्जी हमारे यहाँ पे टेन पॉइंट थ्री परसेंट तक इंडिया की एनर्जी बास्केट में कॉन्ट्रीब्यूट करती है। अगली बात करेंगे टाइडल एनर्जी की। पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो एनर्जी की, उन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज करी है tidal power development in India. इसमें बताया गया कि जो कमेटीज, इसमें बताया गया कि टाइडल एनर्जी का इंडिया में पोटेंशियल क्या क्या है, एरिया कौन कौन से हैं, Gulf of Khambhat, Gulf of Kutch, फिर गुजरात का सदर्न एरिया, पाल्क बे जो मन्नार का इलाका है तमिलनाडु का, वहां पे भी एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है, Hooghly river, south Haldia, Sundarban West Bengal, वहां पे भी ये एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है। अगर पोटेंशियल की बात की जाए तो ओशियन थर्मल एनर्जी का पोटेंशियल जो है अभी तक एस्टिमेट नहीं लगाया गया। मतलब ओशियन के ऊपर का टेम्परेचर अलग होता है, नीचे का अलग होता है, उसी से जो थर्मल, थर्मल डिफरेंस से एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसको कहते हैं ओशियन थर्मल एनर्जी। देखिए ओशियन एनर्जी अलग अलग तरीके से प्रोड्यूस हो सकती है। एक तो जो ओशियन में वेव्स चलती हैं उनकी एनर्जी, जो उसका अपर होता है लिमिट और नीचे वाला, उसके डिफरेंस से एनर्जी प्रोड्यूस होती है। ओशियन करंट मतलब जो करंट बहते हैं उनकी स्पीड से एनर्जी प्रोड्यूस करना। ओशियन थर्मल एनर्जी, ऊपर का टेम्परेचर नीचे का टेम्परेचर जो है सतह का और नीचे वाला डीप वाला, वो जब डिफरेंस में रहता है तो उसी से एनर्जी प्रोड्यूस होती है। टाइडल एनर्जी की बात करें तो जो भी टाइड्स आती हैं समुद्र के आसपास उनसे ये एनर्जी जो है प्रोड्यूस होती है। टाइड्स जो है ये सन, मून और अर्थ, इन तीनों के ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन से बनती है। यहाँ देखिए एक ऐसा गेट लगाया गया होगा, हाई टाइड जब आएगी तो गेट के पीछे पानी स्टोर हो जाएगा, जब हाई टाइड चली जाएगी तो गेट को खोल दिया जाएगा, जब ये पानी यहाँ से बह के निकलेगा तो टर्बाइन को घुमाएगा और एनर्जी प्रोड्यूस होगी। टाइडल एनर्जी साफ सुथरा सोर्स ऑफ एनर्जी है, इंडिया का बहुत बड़ा कोस्ट लाइन है तो अच्छी खासी इसकी प्रोडक्शन की जा सकती है। इसमें हमारा क्लाइमेट मिटिगेशन और एडेप्टेशन के टारगेट जो है वो अचीव कर सकते हैं क्योंकि हमें फॉसिल फ्यूल पे रिलाई नहीं करना पड़ेगा। पंच अमृत का जो हमारा प्लेज है उसको फॉलो कर सकते हैं। सीओपी ट्वेंटी सिक्स जो था यूएन एफ ट्रिपल सी का, उसमें हमने प्लेज निकाला था पंच अमृत प्लेज, पांच हमने ऐसे प्रॉमिस निकाले थे जिसको ये फुलफिल कर सकता है। अगली बात करेंगे इलेक्ट्रीफाइड फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल के बारे में। देखिए वर्ल्ड का सबसे पहला प्रोटोटाइप निकला है भारत स्टेज सिक्स नॉर्म के व्हीकल का। इस नॉर्म को फॉलो करते हुए इलेक्ट्रीफाइड फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल बनाया है। फ्लेक्स फ्यूल का मतलब फ्लेक्सिबल फ्यूल, कभी आप पेट्रोल यूज करो, कभी आप उसमें कोई और इथेनॉल यूज करो, कोई भी दूसरा दूसरा जो है फ्यूल यूज कर लो। ये होता है फ्लेक्सिबल फ्यूल को यूज करना। तो इलेक्ट्रीफाइड है मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी यूज हो सकती है। इसमें फ्लेक्स फ्यूल इंजन है जिसमें या तो आप इलेक्ट्रिसिटी पे चला लो इसको या फिर किसी दूसरे फ्यूल पे चला लो। इसमें हाई यूज किया गया है किसका, इथेनॉल का। फ्लेक्सिबल फ्यूल व्हीकल क्या होते हैं, इसमें इंजन आपका एक या उससे ज्यादा टाइप के फ्यूल पे चल सकता है या फिर मिक्सचर ऑफ फ्यूल पे भी चल सकता है, यानी कि पेट्रोल और इथेनॉल दोनों के दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ आपका व्हीकल जो है वो चल सकता है। इसके बेनिफिट यही है, इससे ज्यादा गैसेस जो हैं green house gases, carbon monoxide, sulphur, ये सब आपकी पॉल्यूटेंट जो है ये एमिट नहीं होंगे। इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा हमें ज़्यादा क्रूड ऑयल, क्योंकि हम कुछ ऑल्टरनेटिव फ्लेक्सिबल फ्यूल निकाल चुके हैं इसके लिए, है ना। पर इसका कुछ ना कुछ ड्रॉबैक है, जैसे कि इसको आसानी से प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता, माइलेज काफ़ी कम है इसका। अब भारत से भारत स्टेज सिक्स नॉर्म ये क्या है, देखिए ये एमिशन स्टैंडर्ड होते हैं, भारत स्टेज एमिशन स्टैंडर्ड होते हैं जो ये बताते हैं कि एक व्हीकल कितना एयर पॉल्यूटेंट जो है इंजन चलाने पे कर सकता है। गवर्नमेंट ने पहले भारत स्टेज फोर नाम के नॉर्म को इंप्लीमेंट किया, फिर फाइव को स्किप करके सीधा सिक्स पे आ गए। सिक्स में टारगेट सेट किए गए हैं कि जो भी व्हीकल मार्केट में बनेगा उसका एक स्टैंडर्ड रहेगा कि इतने से ज्यादा उसका इंजन जो है वो एमिशन नहीं करना चाहिए। टारगेट क्या सेट किए गए हैं यहाँ देखिए कि जो आपका सल्फर कंटेंट है वो एटी परसेंट तक रिड्यूस करना है आपको जो व्हीकल से निकलेगा। किसको रिड्यूस करना है, जो कंपनी आपका व्हीकल तैयार करती है उसको। इसके अलावा एडवांस एमिशन कंट्रोल की टेक्नोलॉजी को आप यूज करेंगे ताकि सल्फर एमिट ना हो पाए। डीजल पर्टिकुलेट फिल्टर लगना चाहिए आपके व्हीकल के अंदर। सेलेक्टिव कैटालिस्ट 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 रिडक्शन का सिस्टम आप लगाएंगे ताकि नाइट्रोजन ऑक्साइड का एमिशन भी व्हीकल से कम हो सके। अगली बात करेंगे green energy open access rule के बारे में। देखिए दो हज़ार बाईस के ये रूल है, गवर्नमेंट ने इसको नोटिफाई किया है। इसका मेन पर्पस क्या है, ग्रीन एनर्जी को परचेज करना, कंजम्पशन करना और उसका जनरेशन करना। ओपन एक्सेस का मतलब होता है कि हर इसी हर किसी को नॉन डिस्क्रिमिनेटरी तरीके से बिना किसी भेदभाव के इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन की जिम्मेदारी दी जाएगी। किस इलेक्ट्रिसिटी की, ग्रीन एनर्जी वाली इलेक्ट्रिसिटी की, क्योंकि ये ग्रीन एनर्जी के ओपन एक्सेस के रूल हैं। अब इनके फीचर्स हैं कि हम लोग ग्रीन एनर्जी का प्रमोशन करेंगे, वेस्ट से जो ग्रीन एनर्जी बनेगी वेस्ट से उसको भी प्रमोट करेंगे। फिर आपके कंज्यूमर्स जो हैं उनको ओपनली अलाउ किया जाएगा कि वो ग्रीन एनर्जी को यूज कर सकते हैं। कंज्यूमर अपनी डिमांड और सप्लाई को खुद से तय कर सकते हैं कि हमें ग्रीन पावर चाहिए डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी से अपने घरों तक, तो वो भी उनको दिया जाएगा। फिर कुछ यूनिफॉर्म रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन जो है वो अप्लाई की जाएंगी। कुछ एंटिटीज को कंपलसरी बोला जाएगा कि आप ग्रीन एनर्जी ही परचेज जो है वो परचेज करोगे कंपनी से। ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया जो है इसको भी आप परचेज कर सकते हो या बेच सकते हो। रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी की इंडिया में बात की जाए तो गवर्नमेंट ने टारगेट रखा है कि दो हज़ार अट्ठाईस तक हम लोग ढाई सौ गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी को हमारे यहाँ पे इंस्टॉल कर देंगे। पाँच सौ गीगावाट गीगावाट तक का रिन्यूएबल एनर्जी का जनरेशन करेंगे दो हज़ार तीस तक। दो हज़ार पाँच का जो लेवल था हमारे कार्बन एमिशन का, उसको पैंतालीस परसेंट तक हम रिड्यूस कर देंगे। कब तक, दो हज़ार तीस तक। इंडिया ने अभी तक टारगेट को इतना अचीव नहीं किया है। सोलर एनर्जी सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी में हमारे यहाँ पे अभी तक इंस्टॉल हो चुकी है।
अगली अगली बात करते हैं कुछ और ऑल्टरनेटिव फ्यूल जो आपके न्यूज़ में चल रहे थे। जैसे सबसे पहले आपका नेचुरल गैस। देखिए इंडिया का नेचुरल गैस कंजम्पशन धीरे धीरे करके कम हो रहा है। नेचुरल गैस एक ऑर्डरलेस गैस है जिसका कोई खराब सा बदबू नहीं होता बोल सकते हैं। इसमें light hydrocarbon, ethane, methane, propane, butane, pentane ये सब होते हैं। इसके अलावा C O two, helium, hydrogen sulphide, nitrogen सब इसमें आती हैं। इसका हाई इग्निशन टेम्परेचर होता है और ये कोरोसिव या टॉक्सिक नहीं होती। अब इसके टाइप्स क्या है? कन्वेंशनल यानी कि बड़े बड़े क्रैक या बड़े बड़े रॉक के अंदर ये पाई जाती है तो बहुत कन्वेंशनल है। अनकन्वेंशनल मतलब शेल के अंदर, सैंडस्टोन रॉक के अंदर, सेडिमेंट्री रॉक के अंदर मिलने वाली रॉक, मिलने वाली नेचुरल गैस। एसोसिएटेड मतलब कभी ये क्रूड ऑयल जहां मिलता है उसी के साथ पाई जाती है। कोल बेड मीथेन जो है ये भी नेचुरल गैस है जो कि कोयले के डिपॉजिट के पास मिलती है। अगली बात करेंगे डाईमिथाइल ईथर की। कंट्री का सबसे पहले डाईमिथाइल ईथर फ्यूल ट्रैक्टर जो है ये आईआईटी कानपुर में डेवलप किया गया। डाईमिथाइल ईथर एक कलरलेस, नॉन टॉक्सिक, बिना जहर वाली हाईली फ्लेमेबल गैस है, लेकिन ये मतलब लिक्विड फॉर्म में ही हैंडल की जाती है जब इसको बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया जाता है। और ये प्राइमरली आपकी नेचुरल गैस को कन्वर्ट करके यूज़ की जाती है और ये सिन गैस का ही एक टाइप है। सिन गैस में कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन दोनों ही आते हैं। इसकी प्रॉपर्टीज एलपीजी से मिलती जुलती हैं। इसको अल्टरनेटिव जो है डीजल का उसके तौर पर भी यूज़ किया जा सकता है। केमिकल इंडस्ट्री में भी इसका यूज़ होता है। इसके बेनिफिट यही है कि थर्मल एफिशिएंसी बहुत हाई है, ये रिन्यूएबल है और ये पर्टिकुलेट एमिशन को एलिमिनेट करती है। एम डी फिफ्टीन की बात करेंगे, इंडियन रेलवेज के इंडियन रेलवेज के रिसर्च डिजाइन और स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ मिलकर एक फ्यूल बनाया गया जिसका नाम रखा गया मीथानॉल डीजल फिफ्टीन, एम डी फिफ्टीन। ये एक फ्यूल है जिसमें कुछ मीथानॉल है, कुछ मिनरल डीजल है और कुछ आपके कपलर एडिटिव है। सबसे ज्यादा इसमें क्या है? मिनरल डीजल। अगली बात करेंगे एनर्जी एफिशिएंसी की। सबसे पहली न्यूज है स्टार लेबलिंग प्रोग्राम के बारे में। गवर्नमेंट ने स्टार लेबलिंग प्रोग्राम जो है सोलर फोटोवोल्टिक फोटोवोल्टिक मॉड्यूल के लिए वो निकाला है। मतलब जो आपके सोलर फोटोवोल्टिक मॉड्यूल होंगे जिनको पीवीएम कहा जाएगा उनके लिए भी अब लेबलिंग की जाएगी। ये जो आपका मॉड्यूल है ये दो हज़ार छह के तहत मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट का हिस्सा बनके निकाला गया है। इसमें जो कंज्यूमर है उनको स्टार लेबलिंग से पता रहेगा कि कौन सा फोटोवोल्टिक मॉड्यूल जो है वो कॉस्ट सेविंग है और एनर्जी एफिशिएंट है। इसकी star rating bureau of energy efficiency के द्वारा दी जाएगी। पंद्रह अप्लायंसेस के लिए कंपलसरी है, बीस के लिए आपकी वॉलेंट्री है, ठीक है, ये जो रेटिंग दी जाएगी। दो हज़ार पंद्रह में बीईई ने वॉलेंट्री लेबलिंग लेबलिंग का प्रोग्राम निकाला था। जो भी इन्वर्टर रूम एसी होते हैं इनको चाहे तो आप लेबलिंग दे सकते हैं, स्टार वगैरह दे सकते हैं, ठीक है। दो हज़ार अठारह में एक इंप्रूव्ड रेटिंग मेथोडोलॉजी जो है वो बीईई के द्वारा निकाली गई। इसके अलावा जो हाल फिलहाल वाली रेटिंग सिस्टम है आपके फोटोवोल्टिक मॉड्यूल के लिए, इससे सिटीजन जो है वो आसानी से ये डिसाइड कर पाएंगे कि उनके उनको कौन सा सोलर फोटोवोल्टिक मॉड्यूल या सोलर पैनल खरीद के अपनी छतों पर लगाना है, ठीक है। सोलर पैनल क्या करता है, लाइट एनर्जी जो है उसको मतलब सन की एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। और दो साल के लिए वॉलंटरी रहेगा जो आपका रेटिंग सिस्टम रहेगा, उसके बाद ये सबके लिए कंपलसरी हो जाएगा। हर एक सोलर पैनल वाले को ये कंपलसरी तरीके से अपने अपने सोलर पैनल की रेटिंग निकालनी पड़ेगी। ये यहाँ पे लिस्ट दी गई है कौन से अप्लायंसेस पे मैंडेटरी रेटिंग है, कौन से पे वॉलंटरी, चाहे तो आप देख सकते हैं।
अगली बात करेंगे एक्सपेक्टेड आउटकम की। इससे बहुत ज़्यादा फायदा रहेगा क्योंकि हम लोग जो सोलर पैनल मार्केट से खरीदेंगे उसका एक स्टार रेटिंग रहेगा जिससे हम लोग उसकी क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। फिर कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन भी इससे रिड्यूस होगा क्योंकि क्वालिटी का सोलर पैनल रहेगा। थर्टी मिलियन टन पर एनम हम कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन रिड्यूस करेंगे 2030 तक क्योंकि हम सोलर एनर्जी का प्रमोशन करेंगे। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी की बात की जाए तो 2001 में सेटअप की गई थी, स्टैट्यूटरी बॉडी है, एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 के तहत बनाई गई थी। इसकी nodal ministry ministry of power है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? इंडियन इकोनॉमी में एनर्जी इंटेंसिटी को रिड्यूस करना और एनर्जी और कंजर्वेशन के लिए काम करना। इसके कुछ और इनिशिएटिव हैं जैसे India energy conservation building code 2017 में ये कोड इसके द्वारा निकाला गया था और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा मिलकर डेवलपिंग कंट्रीज में इस कोड को इंप्लीमेंट किया जाता है। इंडिया में ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो है वो इसको इंप्लीमेंट करती है, जिसमें हर एक कमर्शियल बिल्डिंग के स्टैंडर्ड कोड है कि क्या उनको एनर्जी स्टैंडर्ड अपने यहाँ पे फॉलो करना है बिल्डिंग में, ये सब वो लागू किए जाते हैं, इसके तहत ही वो लागू होता है। स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा रिलीज किया जाता है। बीईए ने बीई ने इसको एक्चुअल में डेवलप किया है alliance for efficient energy economy के साथ मिलकर। इसमें हर एक स्टेट की कितनी एनर्जी एफिशिएंसी है उसको हिसाब में रखते हुए रेटिंग दी जाती है। उनकी बिल्डिंग, इंडस्ट्री, म्यूनिसिपैलिटी सबको देखा जाता है। स्टेट को front runner, achiever, contender, aspirant ये सब कैटेगरी में रखा जाता है। देखिए फ्रंट रनर कैटेगरी में आंध्र प्रदेश टॉप में है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश वो ऐसे राज्य हैं जहाँ पे इस इंडेक्स में सबसे ज्यादा रैंक इनको देखने को मिला है। अगली बात करेंगे उत्प्रेरक की, यानी कि उन्नत तकनीकी प्रदर्शन केंद्र। मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा ये सेंटर सेटअप किए गए हैं जो कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है, जिनका मेन पर्पस है एनर्जी एफिशिएंट टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना। इनको बीईए के द्वारा सेटअप किया गया है। इसमें बहुत स्मार्ट प्रोजेक्ट लगाए जाएंगे जिसमें हम लोग ट्रेनिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग जो है उस पर फोकस करेंगे, इंफॉर्मेशन सेंटर डेवलप करेंगे और एनर्जी एफिशिएंट टेक्नोलॉजी के तरीके से हम लोग इंडस्ट्रीज जो है उनको ग्रो करने की कोशिश करेंगे। अगली बात करेंगे नेशनल एफिशिएंट कुकिंग प्रोग्राम के बारे में। एनर्जी एफिशिएंट सर्विस लिमिटेड के द्वारा ये प्रोग्राम निकाला गया है। इसका मेन पर्पस है क्लीन कुकिंग स्कीम को प्रमोट करना, इंडिया की जो कुकिंग प्रैक्टिस है उसको रेवोल्यूशनाइज करना। हम लोग कुकिंग के स्टोव को प्रमोट करेंगे। ये जो स्टोव है ये आपके नॉन सोलर होने चाहिए या फिर इलेक्ट्रिसिटी बेस्ड होने चाहिए, ताकि हम लोग ज़्यादा लकड़ी वगैरह यूज़ करके घरों में मतलब आग ना लगाएं और उससे खाना ना बनाएं, ठीक है। ईईसीएल की बात की जाए तो चार पब्लिक अंडरटेकिंग का ये जॉइंट जॉइंट एक वेंचर है जिसमें NTPC limited, power finance corporation, REC limited और पावर ग्रिड मिलकर आते हैं। इसको 2009 में सेटअप किया गया था, हेडक्वार्टर दिल्ली में है। ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के तहत काम करता है। इसका मेन पर्पस है रिस्पॉन्सिबल तरीके से एनर्जी अडॉप्शन करवाना मार्केट में, इनोवेटिव टेक्निक लेके आना एनर्जी एफिशिएंसी से रिलेटेड। इसकी बहुत सारी स्कीम चल रही हैं, जैसे उजाला स्कीम होगी जिसमें हम लोग एलईडीज को प्रमोट कर रहे हैं, स्ट्रीट लाइटिंग नेशनल प्रोग्राम हो गया जिसमें स्ट्रीट लाइट्स भी एलईडी लगाई जा रही हैं, स्मार्ट मीटर लगाना, बिल्डिंग एनर्जी एफिशिएंसी प्रोग्राम। अगली बात करेंगे एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स की। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा एसेंचर के साथ मिलकर एक रिपोर्ट निकाली गई जिसका नाम है फॉस्टरिंग इफेक्टिव एनर्जी ट्रांजिशन 2023 और एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स भी इनके द्वारा निकाला गया। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स देखता है कि आपने कौन से सोर्स ऑफ एनर्जी से मूव करके नया सोर्स ऑफ एनर्जी अपनाया है, खास करके फॉसिल फ्यूल को छोड़कर रिन्यूएबल एनर्जी को कितना अडॉप्ट किया है। तो इसमें बताया जा रहा है कि कैसे इक्विटी, सिक्योरिटी और सस्टेनेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए एनर्जी को अडॉप्ट किया जाता है। स्वीडन ने इसमें टॉप रैंक हासिल किया है, इंडिया ने इसमें सिक्सटी प्लेस हासिल किया है। इंडिया और सिंगापुर ऐसे दो कंट्री हैं जहाँ पे एनर्जी सिस्टम की परफॉर्मेंस में एनरिचमेंट आई है या फिर कह लीजिए अचीवमेंट हासिल हुआ है। तो इसमें क्या क्या पैरामीटर्स देखे जाते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है नई एनर्जी का, रेगुलेशन कैसी है, पॉलिटिकल कमिटमेंट कैसी है, फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट कैसा है एनर्जी के फील्ड में, एजुकेशन और ह्यूमन कैपिटल कैसा है और इनोवेशन कैसा है। इसके अलावा एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब यही है कि ग्लोबल लेवल पे जो एनर्जी सेक्टर है वो शिफ्ट होना चाहिए, फॉसिल फ्यूल वाली एनर्जी से हमें शिफ्ट होना है कहाँ पे, रिन्यूएबल एनर्जी पे। अगली बात करेंगे सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की, जिसमें सबसे पहले न्यूज़ है certification of organic product in India के बारे में। यूरोपियन यूनियन के ऑडिट में ये पाया गया कि इंडिया का जो सर्टिफिकेशन प्रोडक्ट है जिसके तहत वो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को सर्टिफिकेट देते हैं और इंडिया में अपने प्रोडक्ट को, यूरोपियन यूनियन में अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करते हैं, उन सर्टिफिकेट के प्रोसेस में कुछ ना कुछ खामियां हैं। अब ऑर्गेनिक फार्मिंग के प्रिंसिपल क्या होते हैं? हेल्थ को प्रमोट करना, जिसमें हम लोग सॉइल, प्लांट, एनिमल सबकी हेल्थ का ध्यान रखते हैं। इकोलॉजी को प्रमोट करना, जिसमें हम लोग साइकिल जो है इकोलॉजी का उसको डिस्टर्ब नहीं करते। फेयरनेस को प्रमोट करना, मतलब कॉमन ENVIRONMENT और लाइफ अपॉर्चुनिटी को साथ में लेके चलना। केयर रखना, केयर किसकी, फ्यूचर जनरेशन की भी और ENVIRONMENT की। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है? हम लोग एग्रो इकोसिस्टम मतलब हेल्थ बेस्ड फार्मिंग करते हैं, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, मतलब आप बोल सकते हैं कि सॉइल का भी ध्यान रखते हैं, ENVIRONMENT का भी ध्यान रखते हैं और खेती बाड़ी भी करते हैं। इसमें हम लोग ऑन फार्म एग्रोनॉमिक, बायोलॉजिकल और मैकेनिकल जो मेथड होते हैं उनको यूज़ करते हैं। हम लोग सिंथेटिक या केमिकल फर्टिलाइजर को यूज़ नहीं करते। इसके बेनिफिट क्या है? ENVIRONMENT में एक तो हार्मफुल पेस्टिसाइड नहीं जाते, सॉइल जो है वो हेल्दी रहती है, हमारा बायोडाइवर्सिटी एनरिच रहता है। फार्मर्स के लिए क्या फ़ायदा है? फार्मर्स के लिए ये फ़ायदा है कि हमारा इनपुट कॉस्ट जो है वो रिड्यूस हो जाता है, हमारे हम ज़्यादा कस्टमर जो है उनको अट्रैक्ट कर सकते हैं। कंज्यूमर के लिए क्या फ़ायदा है? ये ज़्यादा हेल्दियर है। स्टेटस की बात की जाए तो इंडिया में highest number of organic farmer है। हमारे यहाँ पे सिक्किम जो है वो वर्ल्ड का सबसे पहला हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट भी बना है। देखिए ऑर्गेनिक और नेचुरल फार्मिंग को फार्मिंग में कुछ डिफरेंस होता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब ये हो गया कि आप लोग बायोलॉजिकल इनपुट यूज़ करेंगे, जैसे कि कंपोस्ट हो गया, वर्मी कंपोस्ट, लेकिन नेचुरल फार्मिंग में आप कुछ भी ऐसा यूज़ नहीं करेंगे, आप केवल फार्म बेस्ड जो इनपुट है उसको यूज़ करेंगे। वर्मी कंपोस्ट, कंपोस्ट बिल्कुल यूज़ नहीं करना। इसके अलावा ऑर्गेनिक फार्मिंग में हम लोग माइक्रो न्यूट्रिएंट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मिनरल बिल्कुल यूज़ नहीं करना नेचुरल वाले में। फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग में प्लोइंग करना, सॉइल को जोतना, ये सब किया जा सकता है, लेकिन नेचुरल फार्मिंग में आप मिट्टी को भी नहीं छेड़ेंगे, वीडिंग भी नहीं करेंगे, प्लोइंग भी नहीं करेंगे। अब आगे बात करेंगे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट के सर्टिफिकेशन की, कैसे यहाँ पे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को सर्टिफिकेट दिया जाता है इंडिया के अंदर। देखिए एक प्रोग्राम है national programme for organic production, इसके तहत आपका जो एग्रीकल्चर अपेडा नाम का एजेंसी है, agriculture and process food product export development authority, जो कि कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंदर, अंदर आता है, ये सर्टिफिकेट जारी करता है किसको, ऑर्गेनिक प्रोडक्शंस को। और ये सर्टिफिकेट के लिए देखता है कि वहाँ पे ऑर्गेनिक फार्मिंग और मार्केटिंग जो है उस प्रोडक्ट की कितनी ज़्यादा अच्छी चल रही है, और इसी के सर्टिफिकेट किए हुए प्रोडक्ट जो है वो यूरोपियन कमीशन और स्विट्जरलैंड के द्वारा एक्सपो इम्पोर्ट भी किए जाते हैं या वहाँ रिसीव किए जाते हैं। अगली बात करेंगे participatory guarantee system of India के बारे में। ये किसी एजेंसी के द्वारा सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के तहत ये स्कीम लॉन्च की गई थी। इसके अंदर थर्ड पार्टी जो है वो सर्टिफिकेट देती है दो पार्टी आपस में बैठी होंगी, थर्ड पार्टी आके सर्टिफिकेट दे देगी पैरामीटर को चेक करके। लोकल ग्रुप ही रिस्पॉन्सिबल होता है सर्टिफिकेट देने के लिए। अगली बात करेंगे जैविक भारत लोगों की। फसाई, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर आती है, ये इस सर्टिफिकेट को या लोगों को जारी करती है, जिससे पता लगता है कि हर एक प्रोडक्ट जिसको लोगो मिला हुआ है वो ऑर्गेनिक स्टैंडर्ड पे बना है या नहीं बना है। अगली बात करेंगे नेशनल कोऑपरेटिव ऑर्गेनिक लिमिटेड के बारे में। देखिए ऑर्गेनिक फूड प्रोडक्ट जो है नेशनल कोऑपरेटिव ऑर्गेनिक लिमिटेड के, इनको लॉन्च किया गया है मार्केट में। इसका ब्रांड नेम क्या रखा गया है? भारत ऑर्गेनिक। इसमें छह ऑर्गेनिक प्रोडक्ट लॉन्च किए गए हैं भारत ऑर्गेनिक ब्रांड के अंदर, तुर दाल, चना दाल, शुगर, राजमा, बासमती राइस और आपका सोना मसूरी राइस। कॉन्सेप्ट क्या है कि हम ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को एक ही छत के नीचे लेके आ रहे हैं। बहुत सारे फार्मर्स के द्वारा ऑर्गेनिक प्रोडक्ट अगर बनाया जाता है तो उसको एक कोऑपरेटिव लिमिटेड एजेंसी के तहत क्या किया जाएगा, मार्केटिंग में डाला जाएगा ब्रांड बना के, पर उसकी क्वालिटी पहले चेक की जाएगी। और इसके अलावा एनओसीएल की बात करें तो 2023 में ये कोऑपरेटिव एजेंसी बनाई गई थी multi state cooperative society act 2002 के तहत। और इसमें फार्मर्स को हम क्या दे रहे हैं, एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं जिससे वो मार्केटिंग कर सकते हैं अपने ऑर्गेनिक प्रोडक्ट का, अपने ऑथेंटिक प्रोडक्ट का, जिससे उनको अच्छा खासा पैसा भी मिल सकता है। और ध्यान रखेंगे इसकी मेंबरशिप क्या है, कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी इसका हिस्सा बन सकती है या फिर कोई भी इंडिविजुअल मेंबर इसका हिस्सा बन सकता है। अगली बात करेंगे जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने मिलकर कृषि सखी के ट्रेनिंग सेंटर जो है नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए खोले हैं। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग क्या होती है, देखिए इसके ये चार कंपोनेंट है। सबसे पहले है बीजामृत, जिसमें हम लोग बीज जो है सीड उसका ट्रीटमेंट करते हैं किससे, काउ डंग से। फिर होता है जीवामृत, इसका मतलब क्या हुआ कि लोकल लेवल का जो काउ डंग होता है उसी से हम लोग जीव यानी कि जो आपके एनिमल्स हैं उनका ट्रीटमेंट करते हैं जो कि आपके क्रॉप के लिए यूजफुल रहेंगे। फिर मल्चिंग की बात करें तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारा पैडी, जो हमारा स्ट्रॉ वगैरह होता है या फिर जो हमारा वेस्ट होता है उसको अच्छे से सॉइल पे फैलाना, सॉइल का केयर करना। फिर आपका लास्ट कंपोनेंट है वफासा, जिसमें हम लोग सॉइल एरेशन पे फोकस करते हैं, यानी कि मिट्टी को जीवित मानते हैं। कृषि सखी की बात की जाए तो ये एक ट्रेंड मतलब बोल सकते हैं प्रोफेशनल्स होंगे जो जीरो बजट फार्मिंग को प्रमोट करेंगे। इनका मेन पर्पस होगा एनवायरमेंट फ्रेंडली फार्मिंग जो है और जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग जो है उसके बारे में अवेयरनेस जनरेट करना। ये जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग एक नेचुरल फार्मिंग की टेक्निक है जिसमें केमिकल्स यूज नहीं होते, किसी तरीके का क्रेडिट या क्रेडिट यानी कि पैसा वैसा यूज नहीं होता और हम लोग कुछ इनपुट मार्केट से नहीं खरीदते। ये जो कॉन्सेप्ट है ये महाराष्ट्र के एग्रीकल्चर सुभाष पालेकर का कॉन्सेप्ट है। चार पिलर मैंने आपको समझा दिए जिसके बेस पे ये बनाया गया है। 2019-20 के बजट में इसको हाईलाइट किया गया था। अगली आपकी न्यूज है एग्रो फॉरेस्ट्री के बारे में। सेंटर के द्वारा एक फैक्ट शीट निकाली गई है जिसमें हम एग्रो फॉरेस्ट्री को प्रमोट करेंगे। ये आपकी sheet Indian Council of Forestry Research Education के द्वारा प्रिपेयर की गई है। इस पे दरअसल क्या बताया गया है, इसमें स्पीशीज की लिस्ट रखी गई है जिसमें बैम्बू भी आएगा जिसको कि एग्रो फॉरेस्ट्री के तहत उगाया जा सकता है। इन स्पीशीज में आपका सौ बबुल नाम का भी स्पीशीज है। सौ बबुल क्या है, ये एक इन्वेजिव स्पीशीज है जो कि हमारे यहाँ पे नुकसान कर रहा है नेटिव स्पीशीज को। यूक्लिप्टस भी इसके अंदर रखा गया है। अब इसमें वो स्पीशीज है जिनको आप उगा सकते हैं और वो भी है जिनको आपको नहीं उगाना है। एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब होता है कि आप एग्रीकल्चर भी कर रहे हो, खेती बाड़ी भी और फॉरेस्ट्री यानी कि पेड़ पौधे भी लगा रहे हो। तो इसमें कंपोनेंट क्या क्या हो गए? एक तो आपका फसलें होगी, क्रॉप्स, फिर आपके ट्रीज हो गए, फिर आपके लाइव स्टॉक हो गया। इसमें टर्म्स को अलग अलग तरीके से तोड़ के देखा जाता है। अगर तो बोला गया एग्री सिल्वीकल्चर, तो इसका मतलब आप क्रॉप्स उगा रहे हो और ट्रीज उगा रहे हो। सिल्वी का मतलब होता है ट्रीज, पेड़ पौधे। सिल्वी पेस्टोरल मतलब पेस्टोरल मतलब जानवरों का टेक केयर, लाइव स्टॉक, और सिल्वी मतलब पेड़ पौधे। एग्रो सिल्वी पेस्टोरल मतलब क्रॉप्स भी उगा रहे हो, पेस्चर जानवर भी देख रहे हो और ट्रीज भी उगा रहे हो। तो एग्रो फॉरेस्ट्री से क्या होता है? प्रोडक्टिविटी, सस्टेनेबिलिटी और एडॉप्टेबिलिटी, ये सब आती है। और इसके लिए Indian Council of Forestry Research Education establish की गई है, जो मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT के अंदर है, जो फॉरेस्ट रिसर्च को लेकर काम करती है। इसका हेडक्वार्टर आपका देहरादून के अंदर है। चैलेंजेस क्या है एग्रो फॉरेस्ट्री के? देखिए, एक तो सीड्स वेराइटी नहीं मिलती जो पेड़ उगाने की है, फिर ट्रीज जो उगाए जाते हैं वो इतना ज़्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं देते, और ट्री उगाने का पीरियड बहुत लंबा होता है। अलग अलग एग्रो क्लाइमेटिक रीजन है जिसकी वजह से हम लोग हर एग्रो क्लाइमेटिक रीजन में हर एक तरीके का पेड़ नहीं उगा सकते, मार्केट नहीं मिलती आसानी से जो पेड़ उगाए गए हैं उसके लिए। अगली बात करते हैं गवर्नमेंट के इनिशिएटिव के बारे में। गवर्नमेंट ने एग्रो फॉरेस्ट्री के लिए sub mission on agro forestry scheme निकाली है, जिसका नाम है हर मेड़ पे पेड़। ये दो हज़ार सोलह सत्रह में लॉन्च की गई थी, जिसका मेन पर्पज क्या था कि आप जहाँ फसल उगा रहे हो उसी के किनारे पे क्या उगाओ, पेड़ पौधे उगाओ। फिर एक है आपकी मिथ, यानी कि mission for integrated development of horticulture, ये 2014-15 में आई थी, जिसमें हम लोग फ्रूट वेजिटेबल सब कुछ उगा रहे हैं, साथ में लोग पेड़ पौधे भी उगाएंगे। नेशनल एग्रो फॉरेस्ट्री पॉलिसी 2014 में आई थी, जिसका मेन पर्पस था ट्री प्लांटेशन को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड करना। इसके अलावा और भी रूल्स निकाले गए हैं, जैसे कि बैम्बू जो है अब उसको फॉरेस्ट प्रोड्यूस की कैटेगरी से हटा दिया गया है। आप अपने लैंड पे बैम्बू उगा भी सकते हैं, उसे बेच भी सकते हैं, उसे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। कुछ और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस की बात करेंगे। सबसे पहले आपकी सेलुलर एग्रीकल्चर। सेलुलर एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जा रहा है। इसका मेन पर्पस क्या होता है? सेलुलर एग्रीकल्चर से आप किसी एनिमल से एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट नहीं ले रहे, यानी कि किसी एनिमल को यूज नहीं कर रहे मीट बनाने के लिए या फिर अंडा देने के लिए। आप सीधा उसके जो सेल हैं उसी से मीट अंडा बना रहे हो बना ले रहे हो। सेल कल्टीवेशन के तहत हम लोग मीट को डायरेक्टली सेल से बना लेते हैं। एक टाइप होती है प्रिसीजन फर्मेंटेशन, जिसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यूज करते हैं और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस सेल से हमें मीट, अंडा, मिल्क ये सब बना के देते हैं। अगली बात करेंगे डायरेक्ट सीडिंग राइस मेथड की। इसमें सीडिंग, या देखिए राइस को कैसे उगाया जाता है, पहले नर्सरी के अंदर राइस का सैपलिंग लगाया जाता है, उस सैपलिंग को बाद में उखाड़ कर खेत के अंदर जो पानी होता है उसके अंदर लगाया जाता है। ये तो हो गया इनडायरेक्ट मेथड। अब डायरेक्ट सीडिंग राइस का मेथड क्या है, सीधा ही राइस को जाके पानी में लगा देना, ठीक है, ट्रांसप्लांटिंग उसकी नहीं करनी है, सीधा ही जाकर उसको खेत में लगा दिया। अब इसके लिए उस पानी में क्या करना पड़ेगा, कुछ केमिकल हर्बिसाइड डालने पड़ेंगे ताकि उस पानी के अंदर जो वीड्स हैं, यानी कि जो खराब वीड्स हैं, वो आपकी फसल को खराब ना कर दे, ठीक है। इसका एक एडवांटेज क्या है, वाटर कंजर्वेशन होगा, मीथेन ज्यादा नहीं निकलेगा राइस के फील्ड से। डिसएडवांटेज क्या है कि इसका बीज आसानी से नहीं मिलेगा और इससे आप मतलब हर जगह पे इसको नहीं किया जा सकता डायरेक्ट सीडिंग को। अगली बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक सॉइल की। इलेक्ट्रॉनिक सॉइल का मतलब क्या हो गया कि एक बायो इलेक्ट्रॉनिक ग्रोथ सबस्ट्रेट है, या मान लीजिए कोई बैटरी है ना, मैंने आपको एक रॉ मतलब रॉ एग्जाम्पल दिया, कोई बैटरी है। अब ये जो बैटरी है ये मिट्टी की तरह काम करेगी, जिसमें रूट्स भी डेवलप हो सकती हैं किसी क्रॉप की और ये क्रॉप यहाँ पे उग भी सकती है। और इसमें हाइड्रोपोनिक कल्टीवेशन का मेथड यूज किया जाएगा। हाइड्रोपोनिक का मतलब होता है कि आप मिट्टी को यूज नहीं कर सकते, कोई मिट्टी को यूज नहीं कर रहे, किसके लिए, कल्टीवेशन के लिए। आप सिर्फ पानी को, न्यूट्रिएंट को यूज करते हुए ही क्रॉप्स को उगा रहे हो। ये एक प्रिसाइज मेथड है कल्टीवेशन का। इसमें वर्टिकल कल्टीवेशन बड़े बड़े टॉवर्स पे किया जाता है, जापान में खूब होता है ये। इसमें पेस्ट जो है वो बहुत कम यूज करने पड़ते हैं।
डिसएडवांटेज क्या है, इसका सेटअप कॉस्ट बहुत हाई है। मियावाकी प्लांटेशन मेथड की बात करेंगे, साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के द्वारा मियावाकी मेथड को छत्तीसगढ़ के इलाके में अप्लाई किया जाएगा। देखिए इसको बोटेनिस्ट अकीरा मियावाकी के द्वारा जापान में निकाला गया था। इस प्लांटेशन मेथड का मतलब क्या है कि एक लैंड पे आपने छोटे छोटे टुकड़े बना दिए, उन छोटे छोटे टुकड़े में आप क्या कर रहे हैं, श्रब लगा रहे हैं, प्लांट्स लगा रहे हैं, ट्रीज लगा रहे हैं। हर एक स्क्वायर मीटर के अंदर आपने छोटे छोटे प्लांट लगाए। छोटे छोटे लैंड पार्सल में अगर ज्यादा ज्यादा प्लांट लगेंगे तो ज्यादा ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी उनमें रहेगी। ठीक है, अगली बात करेंगे रिसर्कुलेटरी एक्वाकल्चर सिस्टम के बारे में। ये वो सिस्टम है जिसमें हम पानी को रिसाइकल करते हैं, जो वेस्ट पानी है उसको साफ पानी में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद उसी पानी में हम फिश का कल्टीवेशन करते हैं, यानी कि फिशेस को उगाते हैं। अब इसमें किया क्या जाता है, पानी को फिल्टर किया जाता है, उसमें से कुछ गंदगी निकाल दी जाती है, लेकिन कुछ मतलब आप बोल सकते हैं कुछ एनरिचमेंट जो है पानी में हमेशा रहता ही है, कुछ केमिकल रहते ही हैं जिससे फिश को फायदा रहता है। इसका ऑपरेशनल कॉस्ट बहुत कम है, ये क्लाइमेट फ्रेंडली मेथड है, लेकिन कैपिटल कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, स्टार्टिंग में इन्वेस्टमेंट लगेगा। अगली बात करेंगे मिसलेनियस न्यूज़ के बारे में। जी ट्वेंटी समिट इनिशिएटिव या डॉक्यूमेंट की बात करते हैं। देखिए जी ट्वेंटी के द्वारा बहुत सारे डॉक्यूमेंट अडॉप्ट किए गए, जिसमें सबसे पहला इनिशिएटिव है महर्षि, जिसका फुल फॉर्म है millet and other Asian grain international research initiative. इसमें क्या किया गया है, मिलेट के कल्टीवेशन पर जोर दिया गया है। इंटरनेशनल लेवल पे हम लोग मिलेट को प्रमोट कर रहे हैं। Indian Institute of Millet Research जो है वो इसका सेक्रेटेरिएट रहेगा महर्षि इनिशिएटिव का। और मिलेट एक न्यूट्री सीरियल या सुपर फूड होते हैं जिसको आप सूखे एरिया में, टेम्परेट इलाकों में, सब ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल इलाकों में उगा सकते हैं। और हमने 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स भी डिक्लेयर किया है। अगली बात करेंगे ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस की। इंडिया ने ये भी जी ट्वेंटी समिट के दौरान लॉन्च किया, जिसका मेन पर्पस क्या है, ग्लोब में, पूरे विश्व में कोलैबोरेशन करना ताकि हम बायोफ्यूल को ज्यादा प्रमोट कर सकें। इसके सेवन मेंबर्स हैं जी ट्वेंटी कंट्री में से, Argentina, Brazil, Canada, India, Italy, South Africa और यूएसए। इसके अलावा कुछ इन्वाइटी कंट्री हैं और कुछ वो कंट्री भी हैं जो जी ट्वेंटी का पार्ट नहीं है, वो भी इस स्कीम का हिस्सा है। बारह इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी इसका हिस्सा है, इनका नाम चाहे तो पढ़ सकते हैं, otherwise not important. Global biofuel alliance का मतलब यही है कि ग्लोबल मार्केट जो है बायोफ्यूल की वो डेवलप करना। अगली बात करेंगे high level principle on lifestyle के बारे में, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करेगी। इसमें हम लोग डेवलपमेंट, एनवायरनमेंट और क्लाइमेट तीनों को एक साथ लेके चल रहे हैं। एनवायरनमेंट फ्रेंडली इंडिविजुअल हम लोग एक तरीके से आप बोल सकते हैं बिहेवियर डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, लाइफस्टाइल डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मेन पर्पस है डाटा और डिजिटल टेक्नोलॉजी को भी इस तरीके से यूज करना ताकि सस्टेनेबल इकोसिस्टम प्रमोट हो सके। अगली बात करेंगे G twenty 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 three action plan on accelerating progress on sustainable development goal. Purpose क्या होगा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की प्रोग्रेस को एक्सेलरेट करना, एक स्टेप आगे चल के उसको बहुत तेजी से लेके जाना। इसमें हम लोग अच्छा फाइनेंस प्रोवाइड करेंगे इन गोल के अचीवमेंट के लिए। इसके अलावा हर एक डेवलपिंग कंट्रीज पे फोकस किया जाएगा ताकि वो अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है उनको अच्छे से अचीव कर सकें। अगली बात करेंगे चेन्नई हाई लेवल प्रिंसिपल्स के बारे में। सो देखिए ये प्रिंसिपल्स हैं जिसमें सस्टेनेबल और ब्लू इकोनॉमी कैसे डेवलप की जा सकती है उसके बारे में बात की गई है। तो ब्लू इकोनॉमी में होता क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी होती है, फिशरी सेक्टर होता है, टूरिज्म होता है, मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट और वेस्ट मैनेजमेंट। तो इसमें हम लोग एक ओशियन फाइनेंस सेटअप करेंगे, मैरीन स्पेशल प्लानिंग करेंगे, यानी कि ओशियन में किस तरीके से हम लोग कंजर्वेशन कर सकते हैं और ब्लू इकोनॉमी प्रमोट कर सकते हैं, उसके लिए प्लान डेवलप करेंगे। समुद्र के पॉल्यूशन को कंट्रोल करने की बात करेंगे। ब्लू इकोनॉमी इकोनॉमी का मतलब क्या होता है? ओशियन के रिसोर्सेज को हम इस तरीके से यूज करेंगे जो कि सस्टेनेबल मेथड होगा, इकोनॉमी का ग्रोथ भी होगा, ओशियन को नुकसान भी नहीं होगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 भी इससे अचीव हो जाएगा, जो कि बात करता है ओशियन के कंजर्वेशन की। नेक्स्ट बात करेंगे फोर्थ क्लीन एनर्जी मिनिस्टेरियल और एट्थ मिशन इनोवेशन मीटिंग के बारे में। देखिए इंडिया के द्वारा फोर्थ क्लीन एनर्जी मिनिस्टेरियल और एट्थ मिशन इनोवेशन की मीटिंग जो है इसको होस्ट किया गया और ये इसका थीम था advancing clean energy clean energy together. Clean energy ministerial की अगर बात की जाए तो ये एक हाई लेवल का ग्लोबल फोरम है जिसमें इंडिया भी मेंबर है। इसमें क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजी को प्रमोट करते हुए हम लोग ग्लोबल लेवल पे क्लीन एनर्जी बेस्ड इकोनॉमी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। पब्लिक प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलकर इसमें काम करेंगे। सात मिशन है मिशन इनोवेशन के अंदर। एक तो है नेट जीरो इंडस्ट्री, फिर अर्बन को ट्रांजिट करना, अर्बन एरिया को, उसके बाद mission integrated biorefinery, clean hydrogen produce करना, ग्रीन पावर्ड फ्यूचर लेके आना, zero emission shipping industry build करना, कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करना। इसमें मिशन इनोवेशन की बात की जाए तो ये ग्लोबल इनिशिएटिव है जिसमें क्लीन एनर्जी को अफोर्डेबल और एक्सेसिबल बनाया जाएगा। इसका पहला फेज पेरिस एग्रीमेंट 2015 के तहत लॉन्च हुआ था। सेकेंड फेज जो है वो इसका 2021 में लॉन्च हुआ। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। Environment कॉस्ट ऑफ वॉर की अगर बात करें तो एक्सपर्ट्स ने ये बोला है कि रशिया यूक्रेन और इसराइल पैलेस्टीन का जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है उस पर Environment में बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। देखिए हमारे पास कुछ कुछ ऐसे इनिशिएटिव हैं जिससे हम लोग वॉर का जो Environment पे इम्पैक्ट होता है उसको रोक सकते हैं। जैसे जिनेवा कन्वेंशन 1949 बात करती है कि किस तरीके से हम लोग नेचुरल Environment के डैमेज को वॉर से रोकेंगे। ब्रुंटलैंड रिपोर्ट 1987 की बात करती है, इसके रिपोर्ट का नाम था अवर कॉमन फ्यूचर, कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट क्या है। स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस 1972 की बात करती है कि हमें हर एक तरीके के मास डिस्ट्रक्शन के वेपन को प्रोहिबिट करना है। United Nation Conference on Environment and Development जो कि 1992 रियो में हुई थी, इसमें दो प्रिंसिपल हैं 24 और 25, जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट और वॉर से होने वाले Environment नुकसान को रोकने की बात की गई है। फिर आगे है रोम स्टेट्यूट, और ये स्टेट्यूट 1998 में सेटअप किया गया था जिसमें हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी रखते हैं उन स्टेट्स की जो कि आर्म्ड कंफ्लिक्ट से या वॉर से Environment को डैमेज कर रही हैं। फिर है International Day for Preventing the Exploitation of Environment in War and Armed Conflict, इसमें भी हम लोग यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को इन्वॉल्व करते हुए वॉर से होने वाले Environment के नुकसान को बचाएंगे। उसके बाद Draft Principle on Protection of Environment in Relation Armed Conflict और United Nation Convention on Prohibition of Military, ये तीन दोनों आपके जो प्रिंसिपल हैं ये भी बात करते हैं Environment को वॉर से मॉडिफाई नहीं करने की। अगली बात करेंगे केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट की। देखिए ये एक फाइनल फॉरेस्ट क्लियरेंस जो है इस प्रोजेक्ट को मिला है। ये प्रोजेक्ट आपका 2021 के तहत नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान के अंतर्गत सेटअप किया गया था। इसका लोकेशन है बुंदेलखंड। बुंदेलखंड एक ड्राउट प्रोन इलाका है जहाँ पे सूखा रहता है और ये तेरह डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश को कवर करने वाला प्रोजेक्ट है। इसमें हमारी जो केन नदी है उसका जो ज्यादा एक्सेसिव वाटर है उसको बेतवा नदी में, जो कि वाटर डेफिसिट नदी है, उस पर शिफ्ट कर दिया जाएगा। दोनों ही नदियां आपकी जमुना नदी की ट्रिब्यूटरी हैं। पहले फेज में हम लोग धौधन डैम बना रहे हैं।
केन बेतवा लिंक कैनाल बना रहे हैं और पावर हाउस बना रहे हैं। सेकंड फ़ेज़ के अंदर हम लोअर और डैम, बीना कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट और कोठा बैरेज दो, ये दोनों बना रहे हैं, ठीक है। इसमें मैंने आपको बता दिया किया क्या जाएगा, पावर जनरेशन भी होगा और फिर वाटर स्कैरसिटी की प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगी। कंसर्न क्या है, देखिए इसमें बहुत सारे पेड़ कटे, साथ में जो पन्ना टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश का, उसका कुछ एरिया भी इसके अंदर आ गया प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। फिर आपके जो यहाँ पे घड़ियाल पाए जाते हैं केन घड़ियाल सेंचुरी में, उनको भी नुकसान पहुंचा। एनपीपी की अगर बात की जाए तो ये मिनिस्ट्री ऑफ इरीगेशन के द्वारा बनाया गया था, लेकिन अब ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति का प्रोजेक्ट है, जिसमें हम लोग नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी के अंतर्गत अलग अलग नदियों को आपस में कनेक्ट करेंगे। किन नदियों को किनसे, जिनमें पानी ज्यादा है उनको कम सूखे वाली नदियों से कनेक्ट कर दिया जाएगा। इसमें ध्यान रखेंगे आपके सोलह नदियां पेनिनसुलर एरिया की आएंगी, चौदह नदियां हिमालय की आएंगी। अब बात करते हैं कुछ और रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट की। देखिए एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है कालसा बांदूरी प्रोजेक्ट, ये आपका न्यूज में है। ये जो प्रोजेक्ट है ये आपका गोवा के अंदर है। इसमें किया क्या जाएगा, महादई नाम की एक नदी है जिसको मांडवी भी कहते हैं, उसकी दो ट्रिब्यूटरी हैं कालसा और बंदूरी, इनके पानी को मालप्रभा नदी में शिफ्ट कर दिया जाएगा। महादई नाम की जो नदी है ये भीमगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से कर्नाटका से निकलती है और बाद में अरेबियन सी में जाके गिर, गिरती है, और गिरती कहाँ से है, गोवा से। इसके अलावा ध्यान रखेंगे कर्नाटका का जो एरिया है वहाँ पे बहुत सूखा रहता है, वहां पे ये पानी की समस्या को दूर करने के लिए प्रोजेक्ट लगाया जाएगा। सैंड माइनिंग की बात करेंगे, एनजीटी ने ये बोला है कि स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का कंसेंट या फिर उसकी परमिशन बहुत जरूरी होगी अगर नदी से आपको सैंड माइनिंग करनी है। देखिए सैंड माइनिंग का मतलब, सैंड माइनिंग दरअसल क्या है, जैसे हम वाटर का एक्सप्लॉयटेशन करते हैं ना पूरी दुनिया में, दूसरे नंबर का सबसे एक्सप्लॉयटेड नेचुरल रिसोर्स आपका सैंड है। सैंड कहाँ कहाँ से मिलती है, एक तो रिवर से मिलती है, नदी का जो बेड होता है, फिर लेक से मिलती है, एग्रीकल्चर फील्ड से मिलती है, मैरीन सैंड होती है, पैलियो चैनल से मिलती है। इंपैक्ट क्या है इसकी माइनिंग से, इससे बहुत सारा बायोडाइवर्सिटी जो है उसका डिस्ट्रक्शन होता है, कोस्टल एरिया में इरोजन हो जाता है क्योंकि नदी का बेड डीप हो जाता है, वाटर फ्लो में समस्या आती है, पानी की दिशा बदल जाती है, वाटर टेबल जो है वो डाउन चला जाता है। इसके अलावा बहुत एक्सट्रीम इवेंट जैसे कि सूखा बाढ़ देखने को मिलते हैं। सैंड माइनिंग की रेगुलेशन की बात की जाए तो सैंड एक माइनर मिनरल है। माइनर मिनरल जो है ये आपके स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा मैनेज किए जाते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ ENVIRONMENT के द्वारा सस्टेनेबल सैंड माइनिंग मैनेजमेंट की गाइडलाइन 2016 में निकाली गई थी, जिसका मेन पर्पस यही था कि हम लोग सैंड माइनिंग को किस तरीके से हम मतलब इम्प्लीमेंट करेंगे हमारे कंट्री के अंदर, ठीक है। बहुत सारे ऑब्जेक्टिव, बहुत सारे रूल्स जो थे उसके तहत निकाले गए। मिनिस्ट्री ऑफ माइंस जो है उसने सैंड माइनिंग का 2018 में भी फ्रेमवर्क फ्रेमवर्क निकाला, जिसमें बात किया गया कि किस तरीके से एम सैंड को, मैन्युफैक्चर्ड सैंड जो है उसको रॉक फाइन से प्रमोट किया जाएगा, बनाया जाएगा, कोल माइन से बनाया जाएगा। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की अगर बात की जाए तो 2010 में ये बनाया गया था, एक्ट के तहत, स्टैट्यूटरी बॉडी है। इसका जो प्रिंसिपल बेंच है वो न्यू दिल्ली है। इसके अलावा भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई में भी इसके बेंच लगे हुए हैं। इसका मेन पर्पस है ENVIRONMENT कंजर्वेशन से रिलेटेड जो भी आपके केसेस हैं उनकी डीलिंग करना, कॉम्पेंसेशन प्रोवाइड करना, और ये कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर को फॉलो नहीं करते हैं। नेचुरल जस्टिस का प्रिंसिपल फॉलो करते हुए ये अपने डिसीजन देता है। इसके खिलाफ जो अपील है वो छह महीने के अंदर की जा सकती है। कुछ और न्यूज़ की बात करें तो United Nation Sustainable Development Cooperation Framework 2023 से 27 तक डेवलप किया गया है। नीति आयोग ने भी यूनाइटेड नेशन के साथ मिलकर इस फ्रेमवर्क को बनाया है, जिसका मेन पर्पस है लोगों को खुशहाल रखना, साथ में प्लेनेट का ख्याल रखना और पार्टिसिपेशन करना आपस में। तो ओवरऑल हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में इसमें क्या करेंगे, एनहांसमेंट लेके आएंगे। अगली बात करेंगे राइस की, partnership for resilient and inclusive supply chain enhancement, इसको वर्ल्ड बैंक के द्वारा स्टार्ट किया गया। जी सेवन कंट्रीज ने इसमें कंट्रीब्यूट किया है। जापान की प्रेसिडेंसी में ये लॉन्च हुआ है। मेन पर्पस यही है कि विश्व में क्लीन एनर्जी के जो भी प्रोडक्ट हैं उनका सप्लाई बिल्कुल डिसरप्शन के बिना पूरे वर्ल्ड में चलते रहना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे अर्थ सिस्टम बाउंड्रीज की। एक रिसर्च है जिसमें ये पाया गया कि सात में से आठ में से सात आपकी जो अर्थ सिस्टम की बाउंड्रीज हैं वो अब क्रिटिकल स्टेज पे चली गई हैं। दरअसल अर्थ सिस्टम बाउंड्री का मतलब क्या होता है कि वो बाउंड्री जिसके बाद अगर आपने अर्थ को यूज किया या फिर उसके रिसोर्सेज को यूज किया तो वो नुकसान करेगा आपको, यानी कि वो हमारे ENVIRONMENT के लिए थ्रेट हो जाएगा। तो ये सेफ जो स्टेट है, जो बाउंड्री है, ये एक सेफ लिमिट है, इस लिमिट को क्रॉस कर लिया है हमने बहुत ज्यादा, ठीक है। सो इन लिमिट के अंदर रहने से हमारी स्टेबिलिटी जो है वो बनी रहेगी। कूल रूफ पॉलिसी की अगर बात की जाए तो गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना इसको लेके आई है। इसके तहत जितनी भी गवर्नमेंट और नॉन रेजिडेंशियल कमर्शियल बिल्डिंग है उनको एक कंपल्सरी ऑर्डर जारी किया गया है कि वो एनर्जी का कंजम्पशन अपने एरिया में या अपनी बिल्डिंग में रिड्यूस करेंगे। कैसे रिड्यूस करेंगे? या तो पेंट इस तरीके का करवाओ ताकि बिल्डिंग गर्म ना हो पाए, या फिर पीवीसी मेम्ब्रेन वगैरह की शीटिंग करवाओ। अगली बात करेंगे मिशन फिफ्टी के ईवी फॉर इको के बारे में। सिडबी के द्वारा ये पायलट स्कीम निकाली गई है। इसका मेन पर्पस क्या है? इलेक्ट्रिकल व्हीकल का इकोसिस्टम इंडिया के अंदर प्रमोट करना, जिसके तहत एमएसएमई सेक्टर और एनबीएफसी नेशनल जो आपके नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन है, इनके तहत पैसा दिया जाएगा ताकि आप इलेक्ट्रिकल व्हीकल को परचेज कर सको। अगली बात करेंगे पेरो पेरोव्स्काइट के बारे में। तो पेरोव्स्काइट क्या है? एक नैनो स्केल इंक है। इस इंक की कोटिंग अगर आप सोलर सेल के ऊपर कर देते हो तो सोलर सेल जो है वो ज्यादा एफिशिएंट हो जाता है और ये नेचुरली अकरिंग मिनरल है जो आपको कैल्शियम टाइटेनेट के फॉर्म में मिलता है। पर्पस यही है इसका, ज्यादा से ज्यादा सोलर की एनर्जी का एब्जॉर्प्शन हो पाएगा इससे और ज्यादा से ज्यादा सोलर सेल जो है वो आपके इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर पाएंगे। लेकिन ये डीकम्पोज बहुत जल्दी से हो जाते हैं अगर ये ऑक्सीजन या फिर मॉइस्चर में एक्सपोज हो जाएं। अगली बात करेंगे one C G I R global initiative के बारे में। इंटरनेशनल क्रॉप रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है सेमी एरिड क्रॉप का, उनके द्वारा ये इनिशिएटिव चलाया गया है। दरअसल memorandum of agreement government of India और सी जी आई ए आर के बीच में हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, जिसके तहत आपका I R I C S A T नाम का इंस्टीट्यूट सेटअप किया गया, जिसका मेन पर्पस क्या है, एक ऐसी पार्टनरशिप डेवलप करना जिसमें हम ये देख पाएंगे कि किस तरीके से ड्राई लैंड एरिया में एग्री फूड के सिस्टम को डेवलप किया जा सकता है। ये एक वो नेटवर्क है जो कि पब्लिकली फंडेड है, जिसमें बात किया जाता है कि क्लाइमेट चेंज से जो फूड पे असर होगा उसको हम कैसे रिवर्स बैक कर सकते हैं ताकि एग्रीकल्चर और फूड की सिक्योरिटी भी बनाई जा सके। नेक्स्ट बात करेंगे Norman Borlaug field award for field research और एप्लीकेशन के बारे में। सो देखिए डॉक्टर स्वाति नाइक जो है, जो कि एक इंडियन साइंटिस्ट है, इंटरनेशनल साइंस रिसर्च इंस्टीट्यूट में इनको दो हज़ार तेईस का ये अवार्ड मिला है। इन्होंने बहुत सारे छोटे छोटे फार्मर्स के साथ मिलकर एक डिमांड ड्रिवन राइस सीड का सिस्टम डेवलप किया है और ये राइस जो है ये क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर का फॉर्म है, मतलब क्लाइमेट में कितना भी चेंज हो जाए ये राइस की वैरायटी आप उगा ही सकते हो। इसके लिए अवार्ड दिया गया दस हजार डॉलर का, ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा ये जो आपका अवार्ड है रॉकफेलर फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे holistic development of Great Nicobar Island at Andaman Nicobar Island project. National Board for Wildlife के द्वारा गैलेथिया बे वाइल्ड लाइफ की जो सेंचुरी है निकोबार आइलैंड में, उसको डी नोटिफाई कर दिया गया। अब ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं है। क्यों किया गया डी नोटिफाई? क्योंकि यहाँ पे मेगा कंटेनर टर्मिनल नाम का प्रोजेक्ट बनाया जाएगा जिससे ग्रेट निकोबार आइलैंड का पूरे तरीके से विकास हो पाएगा और ये 2022 में आपका प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। 30 साल के अंदर ये प्रोजेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे पावर प्लांट लगाए जाएंगे, एयरपोर्ट बनाया जाएगा, स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया जाएगा। ग्रेट निकोबार आइलैंड जो है वो निकोबार आइलैंड आर्चिपेलागो का सबसे सदर्न मोस्ट आइलैंड है। यहाँ पे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। इसके अलावा यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम का भी हिस्सा है। नेक्स्ट बात करेंगे मुल्ला पेरियार डैम के बारे में। तो देखिए केरला के अंदर ये आपका डैम पाया जाता है। ये बोला जा रहा है कि ये जो डैम है इससे पेरियार लेक जो है उसका अग्रीमेंट डिस्टर्ब हो रहा है। सर्वे ऑफ इंडिया जो है ये national survey and mapping organisation के तहत सेटअप की गई थी 1767 में। ये department of science and technology के अंदर आती है। इसी सर्वे ऑफ इंडिया ने ये डिटरमिन किया कि मुल्ला पेरियार डैम जो है ये पेरियार लेक के अग्रीमेंट को डिस्टर्ब कर रहा है। मुल्ला पेरियार का जो डैम है दरअसल ये डैम 1887 से 1895 के बीच में कंस्ट्रक्ट किया गया था। इसका जो ऑनर है, ऑपरेशन है और मेंटेनेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो तमिलनाडु गवर्नमेंट की है। ये पेरियार टाइगर रिजर्व केरला के अंदर डैम आता है। देखिए ये पेरियार नदी के ऊपर बना हुआ है। ये नदी जो है ये आपकी तमिलनाडु से निकलती है फिर केरला में जाती है, तो इसलिए केरला के पास इसकी जिम्मेदारी है मुल्ला पेरियार डैम की। कुछ इंस्टीट्यूशन की बात करेंगे। सबसे पहले इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, ये एक ऑटोनॉमस इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ओईसीडी के फ्रेमवर्क के तहत सेटअप की गई थी। देखिए ओईसीडी क्या है, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज का ग्रुप है। इंडिया इसका मेंबर नहीं है, ध्यान रखेंगे। ये आपका ओईसीडी फ्रेमवर्क जो है उसके तहत आईईए को तब सेटअप किया गया था जब पूरे वर्ल्ड में 1973 में ऑयल क्राइसिस चल रहा था। इसमें 31 मेंबर हैं और 13 एसोसिएट मेंबर हैं। इंडिया फुल मेंबर नहीं है, इंडिया एसोसिएट मेंबर है, क्योंकि आईईए का मेंबर बनने के लिए आपको पहले ओईसीडी का मेंबर बनना पड़ेगा और इंडिया ओईसीडी का मेंबर नहीं है। आईईए की कुछ रिपोर्ट है जैसे वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक की रिपोर्ट 2023 की, ये बताती है कि फॉसिल फ्यूल का जो शेयर है वो 2030 तक पूरे वर्ल्ड में कम हो जाएगा। इंडिया के बारे में ये कहा गया है कि इंडिया क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजी को आगे चल के ज़्यादा प्रमोट करेगा और ज़्यादा इंपोर्ट भी करेगा। कुछ और रिपोर्ट है इसकी, जैसे आपको नाम ध्यान रखना है, ब्रेक थ्रू एजेंडा रिपोर्ट, फिर electricity grid report, emission from oil report, world energy balance, energy technology perspective, world energy statistic and net zero by 2050, imperative of cutting methane, a policy tool kit for implementing life. Next है आपकी आईरेना यानी कि इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी। ये एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मेन पर्पस क्या है, सस्टेनेबल यूज करना रिन्यूएबल एनर्जी का। 2009 में सेटअप की गई थी। इसका हेडक्वार्टर अबू धाबी मसदर सिटी के अंदर है। इंडिया इसका मेंबर है। इसकी रिपोर्ट्स के नाम आपको बस ध्यान रखने हैं, world energy transition outlook, tripling renewable energy and doubling energy efficiency, फिर आपका ट्रैकिंग एस डी जी सेवन यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सेवन, और कुछ और रिपोर्ट है इसकी, रिन्यूएबल पावर जनरेशन कॉस्ट और low cost finance for energy transition report. Food and agriculture organisation की बात करेंगे, 1945 में इसको सेटअप किया गया था। यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, रोम में इसका हेडक्वार्टर है। कुछ रिपोर्ट इसके द्वारा लॉन्च की गई है जैसे कि डिजास्टर का एग्रीकल्चर और फूड सिक्योरिटी पे क्या इंपैक्ट रहेगा, state of food and agriculture report 2023, Asia and Pacific regional area का फूड सिक्योरिटी और न्यूट्रिशन, और status of women in the agri food system. अब हम नेक्स्ट जो आपका है डिजास्टर और ज्योग्राफी, ये जो पार्ट बचा हुआ है डिजास्टर ज्योग्राफी का, इसको हम ज्योग्राफी वाले लेक्चर में कवर करेंगे, ठीक है। तो आपका ENVIRONMENT का pt365 जो है वो यहीं पे डन होता है। पढ़ते रहिए, all the best, thank you very much.